Hello everyone, welcome to GATE Wallah. Myself Sonlal Gupta, I am BTech from NIT Calicut, MTech from IIT Kanpur. आज आप लोग के लिए लेके आया हूं मैं antenna का सेकेंड एपिसोड, जिसमें हम लोग देखेंगे आज polarisation loss factor and second हम लोग देखेंगे फ्रिस फार्मूला एंड उसके साथ थोड़ा कनेक्टेड होगा हमारा रडार का कुछ इक्वेशन। उसके बाद से हम लोग देखेंगे, देन आफ्टर हम लोग देखेंगे antenna के टाइप्स ऑफ antenna. Antenna में भी बहुत तीन तरह का antenna होता है, dipole antenna, Hertzian dipole antenna, small dipole antenna and large dipole antenna. Then after हम लोग देखेंगे रेडिएशन रेजिस्टेंस। तो आज हम लोग इतने टॉपिक कवर करने वाले हैं और कल के डेट में हम लोग पढ़ेंगे रेडिएशन पैटर्न। तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए antenna में हम लोग सबसे पहले पोलराइजेशन लॉस फैक्टर जो हम लोग आगे देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं polarisation loss factor. Polarisation loss factor निकालने का मतलब होता है कि हमारा, एक बार सब लोग बता दीजिएगा ऑडियो वीडियो क्लियर है मेरा? तो पोलराइजेशन लॉस फैक्टर क्या होता है ये हम जानते हैं। पोलराइजेशन लॉस फैक्टर जब निकालते हैं तो इसमें हमें देखना होता है फर्स्ट ऑफ ऑल कि antenna का ओरिएंटेशन क्या है। antenna का ओरिएंटेशन मतलब हमें देखना होगा कि antenna किस डायरेक्शन में डायरेक्टेड है। antenna का डायरेक्शन डायरेक्शन देखने के लिए हमें देखना पड़ता है कि उसका पोलराइजेशन क्या है, और पोलराइजेशन हमें डायरेक्शन के थ्रू मिलता है। तो अगर antenna मेरा सर्कुलरली पोलराइज है तो एक सर्कुलरली पोलराइज antenna होगा और दूसरा भी होगा तो सर्कुलरली पोलराइज हो सकता है। तो ये हमारा ट्रांसमिटिंग antenna है, ये हमारा रिसीविंग antenna है। इन दोनों के बारे में हमें देखना है कि यहां से अगर वेव जा रहा है तो कितना परसेंट हमारा वेव यहां पे रिसीव होगा, वो हमारा पोलराइजेशन लॉस फैक्टर के थ्रू मिलता है। तो पोलराइजेशन लॉस फैक्टर हमें निकालने के पहले हमें क्या देखेंगे, डायरेक्शन ऑफ antenna देखेंगे। तो ट्रांसमिटिंग antenna और रिसीविंग antenna का डायरेक्शन को मैं यहां पर रिप्रेजेंट कर रहा हूं रोटी कैप और रोआर कैप से। रोटी कैप जो बताता है वो डायरेक्शन ऑफ ट्रांसमिटिंग antenna बताता है, रोआर कैप जो बताता है वो transmit direction of trans receiving antenna बताता है। और हमारा पोलराइजेशन लॉस फैक्टर जो होता है वो होता है rho T cap dot rho R cap का होल स्क्वायर, मैग्नीट्यूड का होल स्क्वायर होता है, और जिसे हम लोग निकालते हैं पोलराइजेशन लॉस फैक्टर के through. And polarisation loss factor हमारा जो डीबी में निकाला जाता है वो टेन लॉग लिया जाता है। क्यों? क्योंकि यह हमारा स्क्वायर हो गया तो एक तरह से ये पावर का रेशियो दिखाता है, और जब पावर का रेशियो है तो हमें क्या देखना होगा, टेन लॉग में देखना होगा। इसीलिए हम लोग यहाँ पे टेन लॉग लेते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या ले लिया, टेन लॉग ले लिया। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि टेन लॉग लेने के बाद से हम लोग कैसे इसको देखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा एक रिसीविंग antenna होगा और एक क्या होगा, ट्रांसमिटिंग antenna होगा। इसमें दो तरह का पोलराइजेशन देखा जाता है, एक क्रॉस पोलराइजेशन और एक ओ पोलराइजेशन। ओ मतलब ओरिएंटेड पोलराइजेशन होता है, क्रॉस मतलब क्रॉस पोलराइजेशन होता है। तो कभी-कभी ओरिएंटेड पोलराइजेशन यहाँ पे लिखा होता है और यहाँ पे हमारा क्रॉस पोलराइजेशन लिखा हुआ होता है। तो अब हम देखते हैं कि ओरिएंटेड पोलराइजेशन क्या होता है।
ओरिएंटेड पोलराइजेशन का मतलब हुआ कि हमारा ट्रांसमिटिंग antenna अगर हॉरिजॉन्टली पोलराइज है तो रिसीविंग antenna भी हॉरिजॉन्टली पोलराइज होगा। अगर ट्रांसमिटिंग antenna वर्टिकली पोलराइज है तो रिसीविंग antenna भी वर्टिकली पोलराइज होगा। अगर ट्रांसमिटिंग antenna हमारा थीटा पे है तो रिसीविंग antenna भी थीटा एंगल पे होगा। अगर हमारा ट्रांसमिटिंग antenna हमारा सर्कुलरली पोलराइज है तो रिसीविंग antenna भी सर्कुलरली पोलराइज होना चाहिए। अगर ट्रांसमिटिंग antenna इलिप्टिकली पोलराइज है तो रिसीविंग antenna भी इलिप्टिकली पोलराइज होना चाहिए। अब मैं आपसे सवाल पूछूंगा, आप लोग जवाब दे सकते हो तो दीजिएगा। पहला सवाल यह है कि हमारा अगर मान लीजिए कि हमारा ट्रांसमिटिंग antenna जो है वो हमारा लेफ्ट सर्कुलरली पोलराइज है। जैसे मैं अगर मैं पूछूं आपसे कि ये किस डायरेक्शन में आपका ये मूव कर रहा है, तो आप यहां पे जवाब दे पाओगे कि सर इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो ये बताइए किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है आपके तरफ से, तो आप बोलोगे सर मेरे तरफ से ये एंटी क्लॉकवाइज में मूव कर रहा है। और मैं अपने तरफ से पूछूं तो क्या किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, सर क्लॉकवाइज मूव कर रहा है। तो मेरे तरफ से आप देखोगे तो ये डायरेक्शन क्या मिलेगा आपको, क्लॉकवाइज मिलेगा। लेकिन आप अपने तरफ से देखोगे तो आपको क्या मिलेगा, एंटी क्लॉकवाइज मिलेगा। अगर मैं ट्रांसमिटिंग antenna हूं तो मैं क्लॉकवाइज इधर से ट्रांसमिट कर रहा हूं, तो आप रिसीविंग antenna है तो आपको एंटी क्लॉकवाइज होना पड़ेगा। दैट मींस अगर मैं ट्रांसमिटिंग antenna हूं तो मुझे एलसीपी हूं तो आपको सामने वाले antenna को क्या होना पड़ेगा, आरसीपी होना पड़ेगा। अगर मैं आरसीपी हूं तो सामने वाले को क्या होना पड़ेगा, एलसीपी होना पड़ेगा। अगर मैं आरईपी हूं तो सामने वाले को एलईपी होना पड़ेगा। अगर <coughs> अगर मैं एलईपी हूं तो सामने वाले को आरईपी होना पड़ेगा। तो यही बात यहां पे है। लेकिन हॉरिजॉन्टल है तो हॉरिजॉन्टल होगा, वर्टिकल है तो वर्टिकल होगा, एंगल थीटा पे है तो थीटा पे होगा। लेकिन पोलराइजेशन के केस में, हमारा सर्कुलर पोलराइजेशन के केस में आरसीपी की होगा तो सामने वाला एलसीपी होगा। अगर मैं एलसीपी हूं तो सामने वाला आरसीपी होगा। अगर एलईपी है ट्रांसमिटिंग antenna तो सामने वाला आरईपी होगा रिसीविंग antenna. ट्रांसमिटिंग antenna अगर एलईपी आरईपी है तो सामने वाला एलईपी होगा। तो यही बात मैंने यहां पे डिस्कस किया है। और क्या बताया यहां पे कि ट्रांसमिटिंग antenna है और एक मेरा रिसीविंग antenna है। ध्यान दीजिएगा, एक ट्रांसमिटिंग antenna है और एक रिसीविंग antenna है। तो ये देखिए हमारा ट्रांसमिटिंग antenna, ये देखिए हमारा रिसीविंग antenna. तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि ये हॉरिजॉन्टल पोलराइज है तो इसको भी हॉरिजॉन्टल होना पड़ेगा। ये वर्टिकल पोलराइज है तो इसको भी वर्टिकल पोलराइज होना पड़ेगा। ये अगर एंगल थीटा पे है तो इसको भी थीटा पे होना पड़ेगा। तो यहां से आप देख पा रहे होगे कि हमारा थीटा एंगल पे होना जरूरी है। तो ये हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो साथ में और क्या देख सकते हो आप कि यहां पे हमारा आरसीपी है तो एलसीपी होना पड़ेगा, एलसीपी है तो आरसीपी होना पड़ेगा, एलईपी है तो आरईपी होना पड़ेगा, आरईपी है तो एलईपी होना पड़ेगा। तो।
Thank you, ठीक है बाबू। तो हमारा यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा रिसीविंग और ट्रांसमिटिंग antenna का किस तरह होगा। अगर ऐसा होता है तो हमारा 100% रिसीव होगा और लॉस जीरो होगा, मतलब टोटल का टोटल रिसीव होगा, कोई भी लॉस नहीं होगा। अब मैं अगला सवाल आपसे पूछूं कि बताइए इस केस में क्या होगा क्रॉस पोलराइजेशन में। क्रॉस पोलराइजेशन उसे बोलते हैं कि अगर मान लो मेरा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है और एक वर्टिकल डायरेक्शन में है, तो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन कभी भी हमारा नहीं रिसीव कर पाएगा। इसका मतलब इसे कौन सा पोलराइजेशन बोलेंगे, क्रॉस पोलराइजेशन बोलेंगे। यानी अगर मेरा हॉरिजॉन्टल antenna है ट्रांसमिटिंग तो रिसीविंग antenna वर्टिकल होता है, और वर्टिकल है तो हॉरिजॉन्टल होता है। एंगल थीटा पे है तो दूसरा एंगल 90 माइनस थीटा पे होगा, मतलब दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे। आरसीपी होगा तो सामने वाला भी आरसीपी होगा, एलसीपी होगा तो सामने वाला भी एलसीपी होगा, आरईपी होगा तो सामने वाला भी आरईपी होगा, और एलईपी होगा तो सामने वाला भी एलईपी होगा। यानी यहाँ पे ऐसा आप बोल सकते हो कि हमारा इस केस में हमारा रिसेप्शन जीरो है और लॉस 100% है। तो अगर मैं पूछूं यहाँ पे पोलराइजेशन लॉस फैक्टर कितना है, तो बहुत सारे बच्चे जवाब देंगे सर यहाँ पे पोलराइजेशन लॉस फैक्टर जीरो है, एम आई राइट? लेकिन पोलराइजेशन लॉस फैक्टर जो निकाला जाता है वो देखा जाता है हमारा किससे, वो हमारा देखा जाता है कितना रिसीव वैल्यू है। तो रिसीव वैल्यू यहाँ पे कितना है हमारा 100% है, यानी यहाँ पे पोलराइजेशन लॉस फैक्टर 1 होगा। और यहाँ पे रिसीव वैल्यू हमारा 0% है, यानी पोलराइजेशन लॉस फैक्टर हमारा कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा। तो ये हमारा पोलराइजेशन लॉस फैक्टर एक्चुअली में क्या बताता है, कितना परसेंट हमारा रिसीव हुआ। यहां पे कितना परसेंट रिसीव हुआ, 100%, यानी पोलराइजेशन लॉस फैक्टर 100% होगा। यहां पे कितना ट्रांसमिट हुआ, ट्रांसमिट हुआ हमारा रिसीव हुआ 0%, तो यानी पोलराइजेशन लॉस फैक्टर 0% होगा। समझ में आ रहा है आप लोग को? अब देखिए यहाँ पे, तो आप लोग देखिएगा तो यहां से अब हम लोग क्या करेंगे, अगला लेवल का देखते हैं। क्या देखेंगे यहाँ पे अगला लेवल का, क्वेश्चंस के थ्रू देखते हैं कि हम लोग इसको क्वेश्चन के थ्रू कैसे बनाएंगे। मान लो मेरे को तो दे दिया हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल, हम टिक मार देंगे 1 होगा, वर्टिकल वर्टिकल टिक मार देंगे 1 होगा, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल 0 होगा, टिक मार देंगे 0 होगा। तो इसे हमें समझना बहुत आसान हो जाएगा। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि नहीं हॉरिजॉन्टल वर्टिकल और वर्टिकल हॉरिजॉन्टल हम नहीं पूछ रहे हैं, हम आपसे सर पूछ रहे हैं कि चलिए हॉरिजॉन्टल वर्टिकल तो अच्छी बात है, लेकिन हमें बताइए एक वर्टिकल हो जाए और एक हमारा क्या हो जाए, सर्कुलर हो जाए, एक लीनियर हो जाए और एक सर्कुलर हो जाए, एक सर्कुलर हो जाए और एक लीनियर हो जाए। तो इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू एनालिसिस करेंगे। जैसे मैं एग्जाम्पल लेता हूं, यहां पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड मैं यहां पे ले लिया, जिसका मैं किस डायरेक्शन में ले रहा हूं, इस डायरेक्शन में ले रहा हूं। देखिए यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड मैंने हॉरिजॉन्टली पोलराइज ले लिया। तो मानिए ये ट्रांसमिटिंग antenna है, इसका इलेक्ट्रिक फील्ड हमारा हॉरिजॉन्टल पोलराइज में ले लिया। मान लीजिए E one cos omega T and साथ में क्या लिखेंगे, माइनस बीटा जेड, और किस डायरेक्शन में ले लिया, ए एक्स कैप में ले लिया। तो ये हमारा कौन सा पोलराइजेशन है सर, ये हॉरिजॉन्टल पोलराइजेशन है। दूसरा मैं लूं ई टी, ई आर, और ई आर को किस में ले लूं, ई टू, और क्या ले लूं, cos omega T plus beta Z. मान लो कि उल्टा डायरेक्शन इसके लिए होगा तो प्लस बीटा जेड ले सकते हो या माइनस बीटा जेड भी लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो माइनस बीटा जेड ही ले लेते हैं। और क्या ले लिया, इसको भी मैंने ए एक्स डायरेक्शन में ले लिया, यानी दोनों के दोनों क्या है, हॉरिजॉन्टल पोलराइज है। अगर दोनों के दोनों हॉरिजॉन्टल पोलराइज है तो हमें सबसे पहले क्या निकालना होगा, रोटी कैप निकालना होगा। रोटी कैप क्या होता है, रोटी कैप होता है transmitting antenna upon transmitting antenna का इलेक्ट्रिक फील्ड। देखेंगे क्या होगा, ET vector upon ET का मैग्नीट्यूड हो जाएगा। तो ईटी वेक्टर का वेक्टर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, और इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा डायरेक्शन, ए एक्स कैप मिलेगा। उसी तरह अगर मैं पूछूं यहां पे कि rho T cap rho R cap क्या होगा, तो सर रो आर कैप हो जाएगा, ये भी डायरेक्शन बताएगा। और कैसे डायरेक्शन निकालेंगे, ई आर वेक्टर ले लेंगे और ई आर वेक्टर को ई आर मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे, यानी यहां से क्या मिल जाएगा हमें, A Y cap, A X cap मिल जाएगा। तो देखा आपने रोटी कैप और रो आर कैप हमने निकाल लिया। अब यहां से आपसे सवाल पूछेगा कि बताइए पोलराइजेशन लॉस फैक्टर क्या होगा, तो पोलराइजेशन लॉस फैक्टर क्या बोलोगे, rho T cap dot rho R cap और इसका मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो यहां पर रोटी कैप कितना है, ए एक्स में, रो आर कैप भी किसमें है, ए एक्स में। ए एक्स डॉट एक्स क्या हो जाएगा, वन, वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, वन के बराबर हो जाएगा, यानी हमारा ये कितने के बराबर हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा ये क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन को आप आसानी से सॉल्व कर लिए। अब दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछेगा, क्या पूछ सकता है कि चलिए अब ये एग्जांपल तो ले लिया, अब दूसरा एग्जांपल मैं लेता हूं, एक हॉरिजॉन्टल लेता हूं और एक वर्टिकल लेता हूं। तो यहां पे मैंने एक इलेक्ट्रिक फील्ड लिया, क्या, ई आई, और ई आई लेने के बाद से ई आई मतलब ई टी ले लिया। ई टी कितना लिया हमने, ट्रांसमिटिंग antenna का, ट्रांसमिटिंग antenna का हमने ले लिया E one cos omega T and in minus beta Z A X cap ले लिया, और उसी के साथ मैंने दूसरा क्या ले लिया, ई आर ले लिया। ई आर क्या दे दिया हमने, ई आई ई टू और cos omega T and minus beta Z, और क्या किस डायरेक्शन में ले लिया, ए वाई कैप में। तो ये मान लो मेरा हॉरिजॉन्टल पोलराइज है, तो ये क्या होगा, वर्टिकल पोलराइज है। अब मैं इसमें पूछूं कि बताइए इसमें पोलराइजेशन लॉस फैक्टर कितना होगा, तो यहां से आप देखोगे तो रोटी कैप क्या हो जाएगा हमारा, रोटी कैप जो हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा E T vector upon E. तो E T vector upon E कितना हो जाएगा, ई टी, ये हमारा हो जाएगा ए एक्स कैप। उसी तरह अगर मैं पूछूं रो आर कैप क्या हो जाएगा, तो रो आर कैप आप बोलोगे कि सर ये हो जाएगा हमारा ई आर अपॉन ई, तो E R vector upon E कर दिए तो ये किसके बराबर हो जाएगा sir, A, A Y cap के बराबर हो जाएगा। जी सर। अब यहां से मैं पूछूं आपसे कि पोलराइजेशन लॉस फैक्टर क्या होगा, तो पोलराइजेशन लॉस फैक्टर बोलोगे A x dot A Y का whole square. A x dot A Y क्या होता है हमारा, जीरो होता है, तो पोलराइजेशन लॉस फैक्टर जीरो हो जाएगा। कितना मजेदार बात है, देखिए आपने निकाल लिया, क्या निकाल लिया, पीएलएफ निकाल लिया, बहुत आसानी से निकाल लिया कि नहीं, यस सर। तो आप देखिए यहां से आपने पीएलएफ निकाल लिया। अब हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं जिसमें हम मैं क्या लेता हूं, लीनियर पोलराइजेशन लेता हूं, और दूसरे को क्या लेता हूं, सर्कुलर पोलराइजेशन लेता हूं, और उसमें फाइंड आउट करने की कोशिश करता हूं कि कैसा होगा। तो लीनियर पोलराइजेशन का एक एग्जांपल, आप कहोगे सर क्या हमें ये मानना पड़ेगा, कभी-कभी क्वेश्चन में मानना पड़ जाता है, कभी-कभी क्वेश्चन में दिया रहता है। तो मान लीजिए मैंने लीनियर पोलराइजेशन लिया, क्या लिया, ई वन, और क्या ले लिया, cos omega t minus beta Z, और क्या ले लिया, ए एक्स कैप, और साथ में मैंने क्या ले लिया, ई टू, और cos omega t minus beta Z, और क्या ले लिया, साथ में ए वाई कैप ले लिया। अब मैं आपसे पूछूं कि इसमें वैल्यू को आपको निकालना है, आसानी से निकाल लोगे। क्या निकालोगे कि ई वन ई टी जो होगा वो क्या हो जाएगा, रोटी कैप। तो रोटी कैप यहां से आप निकाल सकते हो। रोटी कैप क्या हो जाएगा हमारा, रोटी कैप हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ई वन, और क्या हो जाएगा यहाँ पे, A x cap plus E two A Y cap, और कॉस कॉस तो कट जाएगा जी सर, तो कॉस तो कॉमन आएगा, इसमें भी कॉस आएगा और इसमें भी कॉस आएगा, वो कॉमन होगा। और इसका मैग्नीट्यूड पूछूंगा तो क्या बोलोगे, magnitude sir E one square plus E two square हो जाएगा, तो यानी E one square plus E two square आ गया। तो ये हमारा किसका डायरेक्शन आ गया, रोटी कैप का। उसी तरह अगर मैं ले लूं ई आर रिसीविंग antenna को, रिसीविंग antenna को क्या मान लेता हूं, सर्कुलरली पोलराइज, तो cos omega t minus beta Z, और क्या ले लेता हूं direction, A x cap plus E naught sine omega t minus beta Z, और क्या ले लेता हूं साथ में, ए वाई कैप। तो यहां से आप देख सकते हो कौन सा डायरेक्शन मिलने वाला है, कौन सा डायरेक्शन मिलेगा हमें, आरसीपी मिलेगा। तो ये हमारा आरसीपी हो जाएगा। आरसीपी आ गया जी सर, ये हमारा क्या हो गया, लीनियर हो गया जी सर, तो ये लीनियर हो गया, और दूसरा वाला आरसीपी हो गया। अब इसका हमें डायरेक्शन निकालना है रोआर का। रोआर का डायरेक्शन निकालना आसान है सर, कैसे निकालोगे, तो सर इसके मैग्नीट्यूड लेंगे, तो ये हमारा कॉस में है और ये साइन में है सर, इसका हमें मैग्नीट्यूड लेना टफ होगा सर। तो क्या करेंगे इस केस में, इसको भी कॉस में कन्वर्ट करेंगे, किसको, साइन को। तो साइन को कॉस में कैसे कन्वर्ट करते हैं, cos theta minus pi by two लिखते हैं। Cos theta minus pi by two क्या होता है, साइन थीटा होता है। तो कॉस थीटा माइनस मैंने पाई बाई टू लिख दिया, किसके बदले, साइन थीटा के बदले। अब मैं पूछूंगा साइन थीटा में कॉस में क्या अप्लाई करोगे कि cos theta minus pi by two हो जाएगा, तो आप बोलोगे जे कॉस थीटा लिख देंगे, तो सर Cos theta minus pi by two के बराबर हो जाएगा। माइनस पाई बाई टू है तो माइनस जे लिखेंगे, तो यहाँ पे माइनस जे ऐड कर देंगे। तो यानी इसको अगर हम लोग कॉस में बदलना है तो क्या करेंगे, E naught cos omega t minus beta z, और क्या डायरेक्शन ले लेंगे, ए एक्स कैप, और साइन को कन्वर्ट करने के लिए माइनस जे ई नॉट, और क्या जाएगा कॉस ओमेगा टी और माइनस बीटा जेड और ए वाई कैप हो जाएगा। अब कॉस कॉस आ गया जी सर, अब इससे हमारा बनाना आसान हो जाएगा। इसके बाद से आप क्या करोगे सर, रो आर कैप निकालोगे। तो जब मैग्नीट्यूड लोगे तो क्या मिलेगा, कॉस के फॉर्म में मिलेगा, दिस का स्क्वायर प्लस दिस का स्क्वायर, तो यानी क्या हो जाएगा E naught A X cap ji sir minus J E naught A Y cap ji sir, और इसका मैग्नीट्यूड लोगे तो कितना आएगा, इसका मैग्नीट्यूड हो जाएगा हमारा डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा E naught square plus E naught square का अंडर रूट हो जाएगा। अब यहां से तुम इसका क्या निकाल सकते हो, वैल्यू निकाल सकते हो। तो क्या मिलेगा A X cap minus J A Y cap divide by क्या हो जाएगा हम लोग को, डिवाइड बाई रूट टू हो जाएगा। अब इसके बाद से हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद से हम लोग दोनों का डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे। डॉट प्रोडक्ट क्या होता है हम लोग को, तो पीएलएफ होता है। पीएलएफ इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट हो जाएगा। डॉट प्रोडक्ट निकालना आसान है सर, कैसे निकालोगे, ए एक्स का ए एक्स के साथ करोगे वन होगा, ए वाई का ए वाई के साथ करोगे वन होगा, यानी हमें क्या मिलेगा ई वन, और क्या मिलेगा माइनस जे ई टू, और डिवाइडेड बाय में क्या जाएगा root two and under root E one square plus E two square. तो ये हमने क्या निकाल लिया, इसका पोलराइजेशन लॉस फैक्टर निकाल लिया दोनों को डॉट प्रोडक्ट करके। अब इसका ऊपर वाले का मैग्नीट्यूड लोगे तो क्या मिलेगा, under root E one square plus E two square, नीचे भी क्या है under root E one square plus E two square, यानी हमारा क्या रिमेनिंग बचेगा, मैग्नीट्यूड वन बाई रूट टू का स्क्वायर वन बाई टू हो जाएगा, यानी कितना परसेंट हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट हो जाएगा। तो देखा हमने निकाल लिया जी सर, बहुत आसानी से निकाल लिया आपने। तो इसको देखो कॉस कॉस था, कोई दिक्कत नहीं था, ये कॉस और साइन था तो इसमें जे हमें यूज करना पड़ा। ऐसे ही आपको सॉल्व करना पड़ेगा। आप आसानी से सोचोगे कि सॉल्व हो जाएगा तो नहीं होगा। तो आपने क्या देखा, हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल में कितना परसेंट रिसीव हुआ सर, हंड्रेड परसेंट रिसीव हुआ। पोलराइजेशन लॉस फैक्टर हंड्रेड परसेंट आया। हॉरिजॉन्टल वर्टिकल में सर हमारा पोलराइजेशन लॉस फैक्टर फिफ्टी परसेंट आया, जीरो परसेंट आया। और लीनियर सर्कुलर में सर, लीनियर सर्कुलर में हमारा फिफ्टी परसेंट आया। ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। आपको सबसे पहले क्या निकालना होगा, एक आपको रो आर कैप निकालना होगा, दूसरा रोटी कैप निकालना होगा। रो आर और रोटी कैप निकाल लोगे तो पोलराइजेशन लॉस फैक्टर निकालना बहुत आसान हो जाएगा। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं। पहला क्वेश्चन आप देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन दिया है the line of sight communication require transmit and receive antenna to face each other. If the transmit antenna is vertically polarized for the best reception the receive antenna will be. अब पूछोगे सर एलओएस क्या होता है, लाइन ऑफ साइट क्या होता है? लाइन ऑफ साइट कुछ नहीं होता है बाबू। लाइन ऑफ साइट का मतलब हो गया कि हमारा antenna कैसा है, antenna हमारा दोनों एक दूसरे को फेस कर रहा है, तो ये हमारा antenna हो गया जी सर, और ये हमारा दूसरा antenna हो गया जी सर, और ये दोनों antenna को हम लोग क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के फेस वैल्यू पर रख रहे हैं। तो फेस वैल्यू पर रखेंगे तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे, लाइन ऑफ साइट बोलते हैं। लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन कौन सा होता है सर? एफएम में होता है। जो हम लोग एफएम पढ़ते हैं, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में जो हम लोग ट्रांसमिशन करते हैं वो हम लोग लाइन ऑफ साइट में करते हैं। एक शहर में करना होता है जब कम्युनिकेशन तो लाइन ऑफ साइट करते हैं, एक देश में करना होता है या दूसरे दूसरे जगह करना होता है तो उस समय कम्युनिकेशन हम लोग सैटेलाइट कम्युनिकेशन करते हैं या आयनोस्फेरिक कम्युनिकेशन करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन करना है। बोला है कि पहला वाला antenna क्या है, वर्टिकली पोलराइज है सर, तो यानी दूसरा वाला antenna क्या होना चाहिए, तो आप बोलो अगर ये वर्टिकली पोलराइज है तो सामने वाला भी क्या होना चाहिए, वर्टिकली पोलराइज होना चाहिए सर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक हॉरिजॉन्टली पोलराइज है जी सर, एक वर्टिकली पोलराइज है जी सर, तो यानी बेस्ट आंसर क्या है हमारा, वर्टिकली पोलराइज। दूसरा क्या बोला है, हॉरिजॉन्टल के साथ 45 डिग्री। तीसरा क्या बोला है, वर्टिकल के साथ 45 डिग्री। ये क्वेश्चन दे दिया है। मान लो इस क्वेश्चन को थोड़ा सा और तोड़ा मरोड़ा जाए और पूछ लेता, हॉरिजॉन्टल दे देता और पूछता पोलराइजेशन लॉस फैक्टर कितना होता है, वर्टिकल दे देता और पूछता पोलराइजेशन लॉस फैक्टर कितना होगा, 45 डिग्री विथ हॉरिजॉन्टल दे देता, पूछता पोलराइजेशन लॉस फैक्टर कितना होगा, 45 डिग्री विथ वर्टिकल देता और पूछता पोलराइजेशन लॉस फैक्टर कितना होगा। इन that case हमें इसे अच्छे से सोच समझ के सॉल्व करना पड़ेगा। तो चलिए इसको सोच समझ के सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग जाएंगे यहाँ पे, क्या करेंगे, पहला लिया, पहला क्या बोला है, हॉरिजॉन्टल बोला है, हॉरिजॉन्टल बोला है और हमारा इंसिडेंट क्या दिया है, ट्रांसमिटेड वर्टिकल दिया है। तो वर्टिकल दिया यानी रोटी कैप को हम क्या मान लेते हैं, वाई मान लेते हैं, और हम लोग रो आर कैप को क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। मान लो ये एक्स है और ये क्या है, वाई है, तो हमारा रोटी कैप क्या हो जाएगा, रोटी कैप वाई डायरेक्शन में हो जाएगा, और रो आर कैप किस डायरेक्शन में हो जाएगा सर, हॉरिजॉन्टल है तो एक्स डायरेक्शन में हो जाएगा सर। तो यानी इस केस में क्या हो जाएगा हमारा पीएलएफ सर, इस केस में हमारा पीएलएफ हो जाएगा rho r A Y cap dot A X cap का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो आप बताइए A Y cap dot A X cap का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा सर। फिर सेकंड केस में हम लोग चलते हैं। सेकंड केस में क्या हो जाएगा, हमारा वर्टिकल दिया है यानी रोटी कैप भी क्या है, वर्टिकल, और हमारा दूसरा antenna क्या दिया है, वर्टिकल दिया है, तो रो आर कैप भी क्या है, वर्टिकल, तो ए वाई और ए वाई आ गया। In that case PLF क्या हो जाएगा हमारा, पीएलएफ हमारा 100% हो जाएगा, क्योंकि A Y dot A Y cap क्या हो जाएगा हम लोग को, 1 हो जाएगा, और 1 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 100%, तो यानी ये हमारा 1 के बराबर आ जाएगा। <coughs> तीसरा क्या दिया है, थर्ड दिया है हमारा कि हॉरिजॉन्टल के साथ 45 डिग्री बना रहा है, मतलब एक्स एक्सिस के साथ 45 डिग्री बना रहा है। ये मेरा antenna है जो 45 डिग्री बना रहा है एक्स एक्सिस के साथ। तो अब एक्स एक्सिस के साथ 45 डिग्री बनाना है तो इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक कॉस कंपोनेंट जो एक्स डायरेक्शन में होगा, एक साइन कंपोनेंट जो वाई डायरेक्शन में होगा। तो यानी हमें रोटी कैप तो पता है कि वर्टिकल डायरेक्शन में है तो ए वाई कैप हो गया, और रोआ कैप हमें नहीं पता है तो रोआर कैप हमारा दो कंपोनेंट होंगे इसके, क्या, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। तो हॉरिजॉन्टल के केस में क्या हो जाएगा हमारा, A X cos theta A X cap, 45 degree दिया है तो कॉस थीटा क्या हो जाएगा one twenty root one by root two, और साइन थीटा भी क्या हो जाएगा वन बाई रूट टू, यानी one by root two A X cap and one by root two A Y cap. तो इससे आपने डायरेक्शन निकाल लिया किसका, इस antenna का। फिर इसके बाद से मैं इसका पूछूं पीएलएफ कितना होगा, तो आप इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट कर दोगे, किसका, रोटी कैप और रो आर कैप का। तो डॉट प्रोडक्ट करोगे तो क्या मिलेगा भाई डॉट प्रोडक्ट इसका, तो डॉट प्रोडक्ट अगर आप करोगे तो A Y dot A Y one by root two मिलेगा, यानी हमारा कितना हो जाएगा वन बाई रूट टू का होल स्क्वायर, यानी वन बाई टू हो जाएगा, यानी फिफ्टी परसेंट आ जाएगा। अब हमारा डी ऑप्शन में क्या बोला है, डी ऑप्शन में बोला है कि वर्टिकल के साथ 45 डिग्री है, तो वर्टिकल के साथ 45 डिग्री है तो वर्टिकल के साथ 45 डिग्री ले लेंगे। फिर हमें पता है रोटी कैप किधर दिया है, वर्टिकल में दिया है, तो यानी ए वाई कैप हो जाएगा। और रोआर कैप, रोआर कैप के दो कंपोनेंट होंगे, कॉस थीटा वाई डायरेक्शन में, साइन थीटा एक्स डायरेक्शन में। Cos 45 degree one A Y cap हो जाएगा, sine 45 degree one, one by root two हो जाएगा, तो यानी हमारा क्या हो जाएगा एक्स और वाई हो गया, तो one by root two A X cap and one by root two A Y cap. देखो आपने आसानी से इसका भी वैल्यू निकाल लिया। क्या निकलेगा हमें, यहां से अगर पीएलएफ आप निकालने जाओगे तो ये भी 45% आएगा, क्योंकि A Y cap dot A Y cap क्या हो जाएगा वन बाई रूट टू हो जाएगा, तो यहाँ पे वन बाई टू हो जाएगा और इसका वैल्यू क्या हो जाएगा 50% आ जाएगा। तो देखा आपने दोनों का निकाल लिया जी सर। तो अगर मैं पूछूं इस क्वेश्चन में कि अगर हॉरिजॉन्टली पोलराइज है तो कितना परसेंट रिसीव हो रहा है, सर 0% रिसीव हो रहा है। इस केस में 100% रिसीव हो रहा है, इस केस में 50% रिसीव हो रहा है और इस केस में भी 50% रिसीव हो रहा है। यानी अगले चारों ऑप्शन में क्या हो रहा है 50%, 100% और 0%। तो बेस्ट किस में मिल रहा है हमें 100% मिल रहा है, इसलिए ऑप्शन क्या देंगे हम लोग, बी ऑप्शन देंगे। ठीक है, 0, 100, 50, 50, वेरी गुड। तो यही हम लोग बेस्ट ऑप्शन हमारा होगा और क्या आंसर देंगे, 50% दे देंगे। अब अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे इस तरह का क्वेश्चन पूछा, तो ये देखो पीवाई के को क्वेश्चन पूछा, फिर अगला क्वेश्चन पटक दिया था। तो ये क्या करते थे, क्वेश्चन ऐसे बच्चे बना के चले जाते थे, इस क्वेश्चन को छोड़ के चले जाते थे और दो नंबर का क्वेश्चन ऐसे उठा के पूछ दिया। फिर आपसे क्या बोला है इसमें क्वेश्चन में, देखिए एक ट्रांसवर्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है जिसका सर्कुलर पोलराइजेशन है। कौन सा पोलराइजेशन है, सर्कुलर पोलराइजेशन। और रिसीवर antenna क्या है हमारा, डाइपोल antenna है। तो क्या पूछ रहा है? पोलराइजेशन मिसमैच के कारण कितना परसेंट पोलराइजेशन ट्रांसफर होगा, मतलब पावर ट्रांसफर कितना होगा। तो इन दैट केस हमें क्या निकालना है, इसमें भी हमें पीएलएफ निकालना है कि कितना परसेंट हमारा पोलराइजेशन मिसमैच के आएगा। तो पहला वाला ट्रांसमिटिंग antenna क्या है? सर्कुलर पोलराइजेशन। रिसीविंग antenna क्या है हमारा? लीनियर पोलराइजेशन, क्योंकि डाइपोल antenna दिया है। तो हमारा ट्रांसमिटिंग antenna क्या है? सर्कुलर पोलराइजेशन। और रिसीविंग antenna लीनियर पोलराइजेशन, क्योंकि डाइपोल antenna दिया है। तो रिसीविंग antenna हमारा क्या हो जाएगा? लीनियर पोलराइजेशन। अभी हमने सॉल्व कराया था कुछ देर पहले कि सर्कुलर और लीनियर में कितना परसेंट रिसीव होता है भैया, तो सर्कुलर और लीनियर में 50% रिसीव होता है, यानी हमारा कितना हो जाएगा आंसर? 50% हो जाएगा। देखा जी सर। तो हम यहाँ पे एक जूम कर सकते थे, एक सर्कुलरली पोलराइज वेव ले लेते, एक लीनियरली पोलराइज वेव ले लेते, और दोनों के बीच में डॉट प्रोडक्ट निकालते तो कितना आता? 50% आता। तो हम मान के बना सकते थे, लेकिन हमने पीछे बना चुके हैं तो बार बार वो उसको वापस बनाना बेवकूफ़ी कहलाएगा, तो इसीलिए मैं यहाँ पे नहीं बनाया और सीधा डायरेक्ट हमने आंसर दिया क्या? 50%। तो आपको पता होना चाहिए कि डायपोल antenna कौन सा पोलराइज होता है, तो डायपोल antenna लीनियरली पोलराइज होता है, और हमारा ईटी जो ट्रांसमिटिंग antenna है वो लिखा हुआ है सर्कुलर पोलराइज है। तो यहाँ से हमने दोनों का कंसेप्ट से पोलराइजेशन लॉस फैक्टर निकाल लिया। अब ये क्वेश्चन फिर नया क्वेश्चन में आ गया। क्या क्वेश्चन पूछा है भाई? क्वेश्चन देखो कितना अच्छा पूछा है कि electric field of a uniform plane wave travelling along negative Z direction, ये प्लस के जेड है यानी माइनस जेड डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है, given by the following equation. ठीक है sir, the wave is incident upon a receiving antenna, receiving antenna origin पर रखा हुआ है, जिसका radiated electric field towards the incident wave is given by the equation. ये हमारा इक्वेशन दिया हुआ है किसका? रिसीविंग antenna का, और आपका ट्रांसमिटिंग antenna का इक्वेशन दिया हुआ है, और आपसे क्या पूछ रहा है? ट्रांसमिटिंग antenna का पोलराइजेशन पूछ रहा है। क्वेश्चन देखिए क्या बोला है कि इंसिडेंट वेव का पोलराइजेशन जो होगा वो क्या होगा, और जो इन दोनों के कारण पोलराइजेशन मिसमैच है इसके कारण लॉसेस कितने होंगे। तो देखिए यहाँ पे पोलराइजेशन क्या दे दिया है, सर्कुलर, लीनियर, सर्कुलर, सर्कुलर, यानी हमें सर्कुलर और लीनियर बताना है। सर्कुलर में भी क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज है, और उसके बाद से हमें क्या बताना है, लीनियर हमारा होगा कि नहीं, तो दूसरा वाला क्या है, लीनियर है कि सर्कुलर है, ये बताना है। उसके बाद से हमें कितना लॉस होगा ये बताना है। तो देखिए यहाँ पे हमने को पहले क्या बताना है हम लोग को, पहले हमें बताना है कि लीनियर है कि सर्कुलर है, दूसरा हमें बताना है कि उसके बाद से लीनियर है कि सर्कुलर है, उसके बाद से उनके बीच में पोलराइजेशन मिसमैच है उसके बारे में बताना है। तो ये क्वेश्चन काफी अच्छा माना जाता है, ये क्वेश्चन काफी कम बच्चे बना के आएँगे। क्यों? क्योंकि पोलराइजेशन लॉस फैक्टर वो पढ़े ही नहीं होंगे, तो वो क्वेश्चन को हैंडल करना उनके लिए मुश्किल हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग ईटी देख लेते हैं। ईटी क्या दिया है, A X plus J Y E naught E का पावर जे के जेड। तो यहाँ से हम लोग देखना चाहेंगे कि ईटी क्या होगा। तो ईटी जो है वो क्या है, A X plus A Y J A Y plus क्या है, J A Y and E naught.
ई नॉट प्लस क्या हो जाएगा हमारा, ई नॉट ई का power minus plus J K Z है। जी सर, यही है ना हमारा। जी सर, एक बार चेक कर लेता हूँ। जी सर, अब हम लोग इसको क्या करेंगे, इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग को टाइम के साथ देखना होता है। जी सर, टाइम के साथ देखना होता है, तो इसको किसके से मल्टीप्लाई कर देंगे, ई का पावर जे ओमेगा टी से मल्टीप्लाई कर देंगे। और उसके बाद से क्या करेंगे, चेक करेंगे, तो ई नॉट और क्या हो जाएगा, ई का power J omega T plus K Z and into A X cap plus दूसरा क्या हो जाएगा, जे, जे का मतलब क्या होता है, ई का power J pi by two and E का पावर ई नॉट क्या हो जाएगा, ई नॉट ई का power minus plus J omega T minus plus K Z into क्या हो जाएगा, ए वाई कैप। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, निकालेंगे। निकालेंगे तो यहाँ से इसका रियल पार्ट निकालने की कोशिश करेंगे। रियल पार्ट निकालेंगे तो E naught as it is आ जाएगा, ई का power J theta cos theta होता है, तो cos omega T my plus K Z हो जाएगा एंड साथ में क्या हो जाएगा, ए एक्स कैप। दूसरा क्या हो जाएगा, ई नॉट और कॉस ओमेगा टी एंड साथ में omega T plus K Z plus pi by two हो जाएगा एंड साथ में हमारा ए वाई कैप हो जाएगा। जी सर, अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। पोलराइजेशन निकालने के लिए z का वैल्यू क्या पुट करते हैं, जीरो पुट करते हैं, तो ई टी जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ई टी हो जाएगा हमारा ई नॉट और क्या हो जाएगा, कॉस और ओमेगा टी, जी सर, माइनस के जेड, तो यानी प्लस के जेड, तो के जेड खत्म हो जाएगा, जी सर, और क्या हो जाएगा, ए एक्स कैप, और साथ में cos theta plus pi by two minus sine theta होता है, तो E naught sine omega T A Y cap हो जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, दो टाइम पे हम निकाल लेंगे। दो टाइम पे निकालेंगे तो t is equal to zero पे निकालेंगे। t is equal to zero पे ओमेगा टी क्या होता है हमारा, जीरो होता है, यानी ई टी का वैल्यू क्या हो जाएगा, ई टी का वैल्यू हमारा हो जाएगा E naught A X cap, ji sir. और हमारा दूसरा क्या है, t is equal to T by four पे निकालेंगे। टी बाई फोर पे ओमेगा टी का वैल्यू क्या हो जाता है, पाई बाई टू हो जाता है सर। तो पाई बाई टू हो गया तो यानी हमारा यहाँ से क्या आ जाएगा, ई टी का वैल्यू आ जाएगा। Cos pi by two zero होता है, sine pi by two one होता है, minus E naught A Y cap हो जाएगा। उसके बाद से हम लोग क्या करेंगे सर, उसके बाद से हम लोग एक्सिस ड्रॉ करेंगे। तो एक्सिस ड्रॉ किया, एक वाई एक्सिस, दूसरा एक्स एक्सिस, और इसमें हम लोग पॉइंट को प्लॉट कर देंगे। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, एक्स, यहाँ पे क्या हो जाएगा, वाई। और यहाँ से हम लोग देख रहे हैं कि एम्पलीट्यूड दोनों का बराबर है, phase difference pi by two है, तो एम्पलीट्यूड बराबर होता है और phase difference pi by two होता है तो क्या होता है, सर्कुलर पोलराइजेशन होता है। यानी हमें सर्कुलर पोलराइजेशन तो पता चल गया। उसके बाद से अगर आप सवाल पूछूं कि चलो सर्कुलर पोलराइजेशन तो हो गया, अब बताओ क्या करोगे, तो उसके बाद से सर हम इसमें पोलराइजेशन का देखेंगे किस तरह से मूव कर रहा है। तो हमारा प्रोपेगेशन डायरेक्शन किधर है, माइनस जेड डायरेक्शन में, यानी हम लोग प्रोपेगेशन डायरेक्शन को इनवर्ड में दिखाएंगे। कहाँ दिखाएंगे, इनवर्ड में। तो हमने प्रोपेगेशन डायरेक्शन को इनवर्ड में दिखा दिया। दूसरा, दूसरा हमारा क्या आ रहा है, पहले प्लस एक ए एक्स आ रहा है, फिर माइनस ए वाई आ रहा है, यानी पहला हमारा क्या होगा, प्लस ए एक्स पे होगा, और दूसरा हमारा क्या होगा, माइनस ए वाई पे होगा, t is equal to T by four पे। तो अब यहां से आप देख सकते हो कि ऐसे ये मूव कर रहा है, ऐसे मूव कर रहा है तो किससे हमारा पोलराइजेशन मैच कर रहा है, तो ये राइट हैंड है, थंब प्रोपेगेशन डायरेक्शन में रोटेशन मैच कराएंगे, तो थंब प्रोपेगेशन डायरेक्शन में इनवर्ड और रोटेशन हमारा क्या होगा, एंटी क्लॉक क्लॉकवाइज होगा। तो देखो हमारा इनवर्ड और क्लॉकवाइज है, मैच कर रहा है, किससे मैच कर रहा है, आरसीपी हो रहा है, यानी राइट हैंड से मैच कर रहा है। तो राइट हैंड से मैच करता है तो उसे क्या बोलते हैं हम लोग, क्लॉकवाइज बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्लॉकवाइज बोलते हैं। तो ये हमारा क्या मिलेगा, क्लॉकवाइज मिला। देखा आपने निकाल लिया जी सर, क्लॉकवाइज मिला, आरसीपी मिला, सर्कुलर पोलराइजेशन मिला। यानी इस सवाल का तो जवाब आपने दे दिया कि हमारा इंसिडेंट पोलराइजेशन क्या होगा और हमारा कौन सा पोलराइजेशन के कारण लॉसेस होगा। तो अब देख लिया, तो हमने ये देख लिया। उसके बाद से हम लोग क्या देखेंगे, एक रिसीविंग antenna का भी पोलराइजेशन देखेंगे। रिसीविंग antenna क्या है, A X plus two A Y and E I one by R E का पावर माइनस जे के जेड है। तो इसका हम लोग पोलराइजेशन तुरंत फाइंड आउट कर लेंगे, इसके लिए हमें बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, रिसीविंग antenna का लिखेंगे। रिसीविंग antenna क्या है, A X plus two A Y and साथ में क्या है, E I, E I divide by R, E का power minus J K Z and time नहीं दिया तो ई का पावर जे ओमेगा टी हो जाएगा। अब इसका हम लोग रियल पार्ट डायरेक्ट जल्दी निकाल ले तो क्या हो जाएगा, रियल पार्ट हो जाएगा ई आई बाई आर और क्या हो जाएगा, cos omega T minus beta K Z A X cap. दूसरा क्या हो जाएगा, two E I by R और क्या हो जाएगा हम लोग को, two E I by R cos omega T minus K Z और किस डायरेक्शन में आ जाएगा ये, ए वाई कैप में। अब एम्पलीट्यूड थोड़े देखते हैं लीनियर में, क्या देखते हैं, फेज। फेज दोनों का बराबर है, अगर फेज बराबर है तो हम क्या बोल सकते हैं यहाँ पे, लीनियर पोलराइजेशन है। फेज अगर पाई का डिफरेंस होता तो लीनियर पोलराइजेशन, ये आपको पोलराइजेशन में बता चुका हूं। तो ये हमारा कौन सा पोलराइजेशन मिला, लीनियर पोलराइजेशन मिला। अब जब लीनियर पोलराइजेशन मिल ही गया, सर्कुलर पोलराइजेशन मिल ही गया, अब क्या निकालना है सर हमें, पोलराइजेशन लॉस फैक्टर निकालना है। वो बहुत ही आसान है। कैसे निकालोगे पोलराइजेशन लॉस फैक्टर, ईटी का आपको दिया हुआ इक्वेशन, क्या दिया हुआ है ईटी का equation sir, A X plus J A Y and साथ में ई का नॉट इंटू क्या होगा हमारा, ए का power plus K Z A X, ये आ जाएगा जी सर। अब यहां से हम रोटी कैप निकालना चाहे तो रोटी कैप निकालेंगे तो इसका डायरेक्शन क्या हो जाएगा, इसका एम्पलीट्यूड ये सब तो बाहर है, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यही हमारा डायरेक्शन बताएगा जी सर। तो इसका मैग्नीट्यूड और इसका मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे तो इसका वेक्टर हो गया A X plus J Y और इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करेंगे तो रूट टू से डिवाइड हो जाएगा।
उसी तरह हमारा रिसीविंग antenna क्या दिया हुआ है, रिसीविंग antenna दिया हुआ है A X plus two A Y and उसके बाद से हमारा क्या है, उसके बाद से E I by R into E का पावर माइनस जे के जेड है। तो इसमें भी हमारा डायरेक्शन यही वाला बताएगा, ये वाला डायरेक्शन बताएगा तो हमारा रो आर कैप क्या हो जाएगा, rho R cap in that case हो जाएगा हमारा A X plus two A Y divide by magnitude. Magnitude कितना है हमारा इसका आएगा फाइव आएगा, क्योंकि टू का स्क्वायर टू फोर होता है एंड वन का स्क्वायर वन होता है, तो टू का स्क्वायर प्लस वन का अंडर रूट फाइव हो जाएगा। अब रो आर कैप और रो टी कैप आ गया क्या, जी सर। अब रो आर कैप रो टी कैप आ गया तो पी एल एफ निकाल लेंगे, दोनों का डॉट प्रोडक्ट करेंगे। डॉट प्रोडक्ट क्या मिलेगा हमें, ए एक्स का एक्स के साथ वन, इसका इसके साथ टू जे, तो यानी हमारा डॉट प्रोडक्ट भी मिल गया, वन प्लस टू जे हो गया, divide by root two and root five का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब इसका मैग्नीट्यूड आप ऊपर वाले के निकाले तो रूट फाइव होगा, नीचे का magnitude root five cancel out हो जाएगा जी सर, तो कितना आ जाएगा वन बाई टू आ जाएगा। लेकिन पीएलएफ किस में पूछा है, डीबी में पूछा है, तो डीबी में पूछा है तो टेन लॉग टेन और क्या ले लेंगे one by two, one by two का डीबी में क्या होता है हमारा सर, वन बाई टू का डीबी में होता है हमारा माइनस, क्या होता है हम लोग को वन बाई टू का डीबी में, तो सर वन बाई टू का डीबी में होता है हमारा माइनस थ्री डीबी होता है सर, तो माइनस थ्री डीबी आ जाएगा। तो देखिए आपने पोलराइजेशन लॉस फैक्टर भी निकाल लिया और आपने क्या निकाल लिया, पोलराइजेशन भी निकाल लिया। अब यहाँ से आप आंसर दे सकते हो माइनस थ्री डीबी आ रहा है जी सर, यानी ऑप्शन हमारा कौन कौन सा हो सकता है, तो ऑप्शन हमारा दूसरा और तीसरा हो सकता है। सर्कुलर है और लीनियर है, सर्कुलर है और लीनियर है, लेकिन सर्कुलर में क्या होना चाहिए, क्लॉकवाइज होना चाहिए। सर्कुलर में क्या दिया है, एंटी क्लॉकवाइज दिया है, ये गलत हो जाएगा तो आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ गया, सी। देखा आपने कितना अच्छा से बताया, thank you बाबू। धीरे धीरे पढ़ाऊं <laughs> बताइए क्या धीरे धीरे इसमें पढ़ाऊं, इसमें समझ में नहीं आ रहा क्या, मैं बहुत फास्ट पढ़ा रहा हूं क्या, बताइएगा आप लोग कि यहाँ पे मैंने पोलराइजेशन निकाला, सिंपल सी बात है, अगर मैं कम बोलूँ तो ज़्यादा अच्छा है, तो मैं शायद ज़्यादा बोल रहा हूँ। यहाँ पे आप लोग क्या करोगे, ई का पावर जे ओमेगा टी से मल्टीप्लाई करोगे। क्यों मल्टीप्लाई करोगे सर, टाइम हार्मोनिक है, तो टाइम हार्मोनिक है इसीलिए ई का पावर जे ओमेगा टी से मल्टीप्लाई किया जी सर। अब इसका हमने क्या किया, जे है, जे के लिए ई का power J pi by two ले लिया, अच्छी बात है। इसका हमने रियल पार्ट ले लिया जी सर। रियल पार्ट लेने के बाद से इसका हमने प्लॉट करके देखा किस किस टाइम पे, प्रोपेगेशन जीरो करके हम लोग प्लॉट करते हैं। प्लॉट करेंगे तो टी इजकल टू जीरो और t is equal to T by four पे देख लिया। यहाँ से देखा एम्पलीट्यूड बराबर है, फेज 90 डिग्री है, तो 90 डिग्री फेज है और एम्पलीट्यूड बराबर है तो सर्कुलर पोलराइजेशन होगा। और हमारा क्या वैल्यू आ रहा है टी इजकल टू जीरो पे, plus X and minus A Y, तो प्लस एक्स और माइनस ए वाई यानी ऐसे ये मूव कर रहा होगा, ऐसे मूव कर रहा होगा तो आप क्या बोल सकते हो बाबू, ऐसे मूव कर रहा है ना, जी सर, ऐसे मूव कर रहा है तो इसे क्या बोलोगे, हमारा एलसीपी आरसीपी होगा, जी सर। तो ये हमारा आरसीपी आ गया। आरसीपी मतलब क्या बताया था, क्लॉकवाइज। एलसीपी मतलब क्या बताया था, एंटी क्लॉकवाइज। तो आप यहाँ से बता सकते हो। दूसरा इसमें ई का पावर जे ओमेगा टी से नहीं मल्टीप्लाइड है, अगर नहीं मल्टीप्लाइड है तो इसीलिए हमारा क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे। उसके बाद से फिर से रियल पार्ट निकाल देंगे। रियल पार्ट निकालने के बाद से हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे तो इसका फेज सेम आ रहा है, यानी लीनियर पोलराइजेशन हो गया। और यहाँ से देखेंगे इसका डायरेक्शन, तो ये वाला पार्ट इसका डायरेक्शन बताता है, उसी तरह ये वाला पार्ट क्या बताता है, इसका डायरेक्शन बताएगा। और डायरेक्शन निकालने के बाद से क्या करेंगे हम लोग, उसके दोनों डायरेक्शन से डॉट प्रोडक्ट करके स्क्वायर करके हम लोग वैल्यू निकाल लेंगे। अब इसका मैग्नीट्यूड निकालना, under root five, under root five, one by two हो जाएगा। वन बाई टू आ गया तो हम लोग डीबी में निकालेंगे तो हमारा माइनस थ्री डीबी आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग क्या देखेंगे, तो ये हमारा पोलराइजेशन का क्वेश्चन खत्म हुआ। अब पोलराइजेशन का खत्म हुआ, कोई बात हो दिक्कत हो तो बता दीजिए, कभी-कभी मैं स्पीड अगर बढ़ा दूं तो मुझे समझा दीजिएगा, मुझे बता दीजिएगा, मुझे समझ में उतना नहीं आता कि हम स्पीड कैसा रखें, आपको किस स्पीड में ज़्यादा समझ में आ रहा है। तो मैंने इसीलिए पूछा कि स्पीड कभी ज़्यादा हो जाए तो बता दीजिएगा। अब इसको हम लोग समझते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा फ्रिस फार्मूला। कौन सा फार्मूला? फ्रिस फार्मूला। अब कहोगे सर ये क्या फार्मूला आ गया सर, ये कौन सा फार्मूला आ गया, ये क्या ऐसी चीज़ है, ये कौन सी बला है? कोई बला नहीं है मेरे भाई। एक ट्रांसमिटिंग antenna ट्रांसमिट कर रहा है, एक रिसीविंग antenna रिसीव कर रहा है, इसी के बीच की कहानी समझना है। क्या? एक ट्रांसमिटिंग antenna ट्रांसमिट कर रहा है, एक रिसीविंग antenna रिसीव कर रहा है। ट्रांसमिटिंग antenna कुछ पावर ट्रांसमिट किया और कुछ दूरी के बाद रिसीविंग antenna कुछ पावर रिसीव किया, तो कितना पावर रिसीव किया उसी को समझने के लिए हम लोग फ्रिस फार्मूला पढ़ते हैं। तो ये एक सिंपल सा सवाल है, सिंपल सा पॉइंट है कि मान लो ये मेरा एक ट्रांसमिटिंग antenna है, ठीक है जी सर, तो ये हमारा ट्रांसमिटिंग antenna हो गया, और ये हमारा एक रिसीविंग antenna है जी सर, तो ये रिसीविंग antenna हो गया सर, ठीक है जी सर, तो ये रिसीविंग antenna हो गया। अब मैं आपसे पूछूं कि यहाँ पे क्या होगा, तो सर यहाँ से कुछ पावर हमारा ट्रांसमिट करेगा, एक मिनट रुकना, यहाँ से पावर कुछ ट्रांसमिट करेगा, यहाँ से पावर कितना ट्रांसमिट करेगा सर, तो पीटी ट्रांसमिट करेगा।
लेकिन ये किससे जा रहा होगा सर? तो सोचो आपका कहीं टावर है antenna का, antenna का टावर है, तो सोचो यहाँ पे टावर लगा हुआ है मोबाइल कम्युनिकेशन के लिए, तो हमारा बेस से क्या होता है, नीचे से, नीचे से हमारा जनरेट होता है। क्या जनरेट होता है? सिग्नल जनरेट होता है। तो सिग्नल जो जनरेट होता है हमारा नीचे से, वो क्या होगा, जाएगा। तो किसके थ्रू जाएगा वो सिग्नल जनरेट हो रहा है? तो वो ब्लैक कलर का ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू जाएगा। और जब वो ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू जाएगा तो कहाँ पे पहुंचेगा? वो कटोरा के पास पहुंचेगा, वो antenna के पास पहुंचेगा। तो जो नीचे से हमारा वेव जा रहा है, तो ये वेव कहाँ पे जा रहा है? पीटी। और ये किसके थ्रू जा रहा है? ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू। यहाँ पे क्या होगा? मिसमैच होगा। मिसमैच होगा तो हमारा कुछ पार्ट रिफ्लेक्ट भी होगा और ट्रांसमिट भी होगा, यानी दो चीजों के लॉसेस से एनकाउंटर होगा। ध्यान से सोचना आप लोग। यहाँ पे इसका जेड नॉट है, इसका जेड टी है, ट्रांसमिटिंग antenna है तो, और इसके कारण यहाँ पे पावर कितना पहुंचेगा? डब्ल्यू टी पहुंचेगा, क्योंकि सारा का सारा पावर पहुंचेगा क्या यहाँ से? नहीं, कुछ उसमें क्या होंगे? कंडक्टर लॉस होगा, कुछ उसमें क्या होंगे? रिफ्लेक्शन के कारण हमारा रिफ्लेक्शन होगा। यानी यहाँ पे क्या होगा हमारा, कुछ हमारा कंडक्टर लॉस होगा ट्रांसमिटिंग antenna पे, कुछ हमारा रिफ्लेक्शन होगा ट्रांसमिटिंग antenna के, यानी कुछ हमारा क्या आएगा, टोटल इफिशियंसी आएगा ट्रांसमिटिंग antenna पे। तो हमारा क्या मिला, कंडक्टर लॉस ट्रांसमिटिंग antenna पे, रिफ्लेक्शन ट्रांसमिटिंग antenna पे, और टोटल इफिशियंसी ट्रांसमिटिंग antenna पे। तो ECDT और <laughs> ECRT, ERT and ETT, कटोरा ही बोलता हूं मैं तो antenna को। अब यहाँ पे पहुंचा जी सर, उसके बाद से अब सवाल पूछूंगा आपसे क्या, कि चलो यहाँ पे पहुंचा तो पावर जाएगा जी सर, पावर जाएगा तो इसका अपना एक डायरेक्टिविटी होगा। कितना डायरेक्टिविटी होगा sir? DT, directivity इस ट्रांसमिटिंग antenna का। इसका अपना गेन होगा, कितना गेन होगा सर? जीटी। और इसका अपना एक इफेक्टिव अपर्चर एरिया होगा, कितना होगा? एईटी। तो देखो आपने क्या क्या डाटा लिख लिया, जो पावर ट्रांसमिट कर रहा है डब्ल्यूटी, जो प-, उसके कंडक्टर लॉस हो रहा है ईसीडीटी, रिफ्लेक्शन के कारण हो रहा है ERT, transmission total efficiency ETT, directivity of transmitting antenna DT, और gain of transmitting antenna GT, और area of transmitting antenna AET. अब ये क्या होगा कि दूसरा antenna एक डिस्टेंस are पे होगा, कहां पे होगा? आर डिस्टेंस पे है जी सर। अब ये आर डिस्टेंस पे है तो यहां से ये वेव जाना स्टार्ट करेगा। कौन सा वेव? इससे जो वेव है हमारा ट्रांसमिट होना स्टार्ट करेगा, और ये आगे बढ़ते बढ़ते कहाँ जाएगा भाई? आगे बढ़ते बढ़ते यहाँ पे पहुंचेगा। यहाँ पे पहुंचेगा तो उसको क्या मिलेगा? रिसीव होगा पावर। तो कितना पावर रिसीव होगा यहाँ पे? डब्ल्यू आर रिसीव होगा सर, ठीक है। तो यहाँ पे पावर कितना रिसीव हो गया? W R.
तो डब्ल्यू आर यहाँ पे पावर रिसीव करा दिया, ठीक है। जब डब्ल्यू आर यहाँ पे पावर रिसीव होगा तो वो किससे होगा? इंपिडेंस मिसमैचिंग होगा। तो उसका नाम क्या दे देते हैं? जेड आर नाम दे देते हैं। इंपिडेंस मिसमैचिंग है तो जेड आर और जेड नॉट हो गया। जेड आर मतलब ट्रांसमिटिंग antenna का इंपिडेंस, जेड नॉट मतलब ट्रांसमिशन लाइन का कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस। जी सर, तो यहाँ पे क्या होगा? कुछ मिसमैच होगा। मिसमैच होगा उसके कारण क्या आएगा? ई आर आर आएगा, ई सी डी आर आएगा, ई आर आर आएगा रिफ्लेक्शन के कारण। जी सर, और ई आर आर के बाद क्या होगा? ये ये हमारा इसके थ्रू ट्रेवल करेगा। जब इसके थ्रू ट्रेवल करेगा तो क्या होगा? लॉस होगा। कौन सा लॉस होगा हमारा? कंडक्टर लॉस होगा। तो उसका नाम क्या देंगे? E C D R, conductor loss के कारण जो आ रहा है। और इन दोनों को लॉस को मिला के क्या बनता है? E C E T R, receiving antenna का टोटल इफिशियंसी। जब ये टोटल इफिशियंसी मिल जाएगा तो फिर क्या होगा हमें? यहाँ पे पावर रिसीव होगा। कितना पावर रिसीव होगा? पी आर। जी सर, अब पी आर पावर रिसीव हुआ, जी सर। उसके बाद से आप सवाल पूछेंगे कि बताइए इसका अपना एक डायरेक्टिविटी होगा, इसका अपना एक गेन होगा। जी सर, गेन कितना होगा सर? जी आर. कितना डायरेक्टिविटी होगा सर? डी आर। और कितना इसका इफेक्टिव एपर्चर एरिया होगा? ए ई आर। तो ये बातें आपको समझनी होगी। तो देखा कितना डाटा है हमारे पास। फिर से मैं बोल देता हूँ, यहाँ से इनपुट दिए पीटी, कंडक्टर लॉस हुआ ई सी डी टी, फिर रिफ्लेक्शन होगा ई आर टी, फिर टोटल इफिशियंसी इन दोनों का मल्टीप्लाई ई टी टी, फिर यहाँ पे इसका antenna का डायरेक्टिविटी अपना, इस antenna का अपना गेन और इसका अपना इफेक्टिव एपर्चर एरिया। फिर ये वेव जाके आर डिस्टेंस पे ट्रेवल किया तो यहाँ पे रिसीव होगा। जब यहाँ पे रिसीव होगा तो उसका क्या होगा? अपना पावर रिसीव होगा डब्ल्यू आर। वो पावर रिसीव होगा तो इससे हमारा क्या होगा? मिसमैच होगा। क्या? जेड आर और जेड नॉट का। तो जेड आर और जेड नॉट का अगर मिसमैच हुआ तो क्या हो जाएगा उस केस में? रिफ्लेक्शन होगा, ई आर आर। फिर पूछोगे कि सर क्या होगा इसके थ्रू? कंडक्टर लॉस होगा, तो ई सी डी आर, और इन दोनों का efficiency E T R, total efficiency आ जाएगा। और इसका अपना गेन जी आर, इसका अपना डायरेक्टिविटी डी आर और इसका अपना इफेक्टिव एपर्चर एरिया ए ई आर। तो सारी बातें आप यहाँ पे पढ़ चुके हो। क्या आपको गेन नहीं पढ़ाया हूँ? क्या आपको डायरेक्टिविटी नहीं पढ़ा हूँ? क्या आपको ई सी डी आर नहीं पढ़ा हूँ? क्या आपको ई टी आर नहीं पढ़ाया हूँ? सब कुछ पढ़ा दिया हूँ भाई। ये ऐसा कोई टर्म्स नहीं है जो आप यहाँ पे नहीं पढ़े हो कल के डेट में। तो ये सारे टर्म आप पढ़ चुके हो। यहाँ पे पीटी क्या होगा? इनपुट पावर होगा। डब्ल्यू टी क्या होगा? रेडिएटेड पावर होगा। ये सारी चीजों को आप देख चुके हो। अब हमें क्या करना है? कुछ नहीं करना है, आगे सॉल्व करना है।
तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम समझेंगे। आप सोचोगे कि सर ये तुरंत बता दे, नहीं, बहुत लोग की ये दुविधा होती है, बहुत ये टफ लगता है। और जब आप जाओगे एमटेक करने, अगर किसी कारण से आप कम्युनिकेशन या ईएमटी में एमटेक करोगे तो लैब में पहला एक्सपेरिमेंट यही होता है। और जब लैब में पहला एक्सपेरिमेंट होता है तो इसके बारे में आपके बेसिक जानकारी तो जरूर पूछेगा, इसीलिए इसके बेसिक कहानी इससे पूछता है। और जब इससे सवाल आते हैं तो लोग तलमला जाते हैं, कैसे बनाएंगे सवाल को, क्या दिया है ये सवाल में। तो अगर इस सवाल को आप समझना चाहते हो, इस कंसेप्ट को समझना चाहते हो, तो मेरी बातों को ध्यान से सुनना पड़ेगा और आप कंसेप्ट को बहुत अच्छे ढंग से समझ जाओगे। तो सबसे पहले क्या निकालेंगे, यहाँ पे एक रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट होगा जिसका नाम क्या होगा, गामा टी। यहाँ पे भी एक रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट होगा जिसका नाम क्या होगा, गामा आर। जी सर, यहाँ पे इसका एक लॉस रेजिस्टेंस होगा अपना जिसका नाम क्या देंगे, आर एल आर टी। और यहाँ पर भी एक लॉस रेजिस्टेंस होगा जिसका नाम क्या होगा, R L R. Loss resistance का फॉर्मूला आपको सिखाया था कैसे निकाला जाता है। फिर उसके बाद से आपको क्या होगा, इसका अपना एक रेडिएशन रेजिस्टेंस होगा, R R T, R R radiation resistance होता है, वो आज मैं सिखाऊंगा कैसे निकाला जाता है। और आर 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 मतलब इसका अपना रेडिएशन रेजिस्टेंस, इसका भी अपना रेडिएशन रेजिस्टेंस, इसका भी अपना रेडिएशन रेजिस्टेंस, इसका अपना रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट, इसका भी अपना रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट, इसका अपना लॉस रेजिस्टेंस, इसका भी अपना लॉस रेजिस्टेंस। और साथ में क्या होगा कि सर इसका पोलराइजेशन हो सकता है अलग होगा, तो यानी इसका डायरेक्शन रोटी कैप, और इसका भी पोलराइजेशन हो सकता है अलग होगा, इसका डायरेक्शन रो आर कैप हो गया। अब सारा टर्म हमें पता चल गया। अब हम लोग क्या करेंगे सर, अब हम लोग फॉर्मूला डिराइव करेंगे। अब यहाँ पे फॉर्मूला आपको कितना मिलने वाला है, पचास, सौ, दो सौ, पता नहीं कितना मिलेगा, समझ गए। अगर समझ के रखोगे तो कितना फॉर्मूला मिलेगा, कुछ नहीं। समझ के रखोगे कुछ नहीं। अगर तुम याद करने जाओगे बहुत फॉर्मूला है, पता नहीं कहां से डिराइव कर देगा, और समझ लोगे कुछ भी नहीं है इसमें। तो आपको समझना मेन इंपॉर्टेंट है, याद रखना। तो स्टार्ट करते हैं, इसमें समझना देखते हैं कैसे हम समझ सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहां से लिखते चलेंगे और समझते चलेंगे। तो पहला हम लोग लिखेंगे, अब ये आप लोगों ने डाटा लिख लिया होगा या सोच लिया होगा। तो पहला हम लोग पूछेंगे पीएलएफ क्या होगा। यहाँ पे आपको दिखेगा सबसे पहले पीएलएफ। तो मैं बोलूंगा सर पीएलएफ जो निकलेगा वो rho T cap dot rho R cap का होल स्क्वायर से मिलेगा। क्या मैं पीएलएफ पढ़ा चुका हूं? अभी तो जस्ट पढ़ाया हूं, तो पीएलएफ तुम जानते हो। अब उसके बाद से क्या पूछोगे सर कि ईसीडीटी क्या होगा। तो आप ईसीडीटी जानते हो। ईसीडीटी क्या होता है? ईसीडी होता है R R upon R R plus R L, जानते होगे। R R upon R R plus R L होता है। तो यहाँ पे आर आर कितना है, ट्रांसमिटिंग का देख रहे हैं, तो आर आर ट्रांसमिटिंग का लेंगे, आर आर ट्रांसमिटिंग का लेंगे और आर एल ट्रांसमिटिंग का लेंगे। तो पूछोगे सर क्या इससे क्वेश्चन पूछा है? हाँ भाई, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन पूछा है।
तो इसका ट्रांसमिटिंग antenna का लॉस रेजिस्टेंस लेंगे तो हमारा ECDT मिल जाएगा। जी सर। उसी तरह ECDR क्या मिलेगा? ECDR निकालने के लिए आप क्या करोगे? RR और साथ में क्या लोगे सर? RR receiving antenna का और लॉस रेजिस्टेंस रिसीविंग antenna का। तो आपने लॉस रेजिस्टेंस ले लिया रिसीविंग antenna का। अब मैं आपसे पूछूंगा कि चलिए लॉस रेजिस्टेंस आ गया, ECDR आ गया, अब उसके बाद से क्या निकालोगे सर? उसके बाद से हम गामा टी निकालेंगे। गामा टी क्या होगा? यहां से वेव जा रहा होगा, जा रहा होगा तो इंपिडेंस जेड टी दिखेगा जो antenna का है, और जेड नॉट दिखेगा जो ट्रांसमिशन लाइन का है। यानी गामा टी क्या हो जाएगा? Z T minus Z naught divide by Z T plus Z naught. Ji sir. उसी तरह गामा आर क्या होगा? गामा आर में यहाँ पे इंपिडेंस दिखेगा जेड आर और जेड नॉट, तो यानी हमारा क्या हो जाएगा gamma R? Z R minus Z naught divide by Z R plus Z naught, तो ये आपका गामा आर आ गया। अब इसके बाद से क्या करोगे सर? तो देखो अब निकालते जा रहे हैं, बहुत कुछ निकलेगा मेरे भाई, बहुत कुछ ही निकलेगा। अब क्या निकालेंगे सर? तो देखिए यहाँ से अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, ये हमारा डाटा निकल गया जी सर। अब इसके आगे बढ़ते हैं, क्या बढ़ेंगे सर? तो ई आर आर निकालेंगे। क्या निकालेंगे? E R R. E R R का फॉर्मूला क्या होता है सर? तो ई आर आर जो होता है वो होता है E R T one minus gamma square होता है। ट्रांसमिटिंग antenna का लिख रहे हैं तो one minus gamma T square लिखेंगे। उसी तरह मैं पूछूंगा ई आर आर क्या होगा रिसीविंग antenna का, तो वन माइनस गामा आर का होल स्क्वायर लिखेंगे। जी सर। तो आर टी का लिख लिए, आर आर का लिख लिए, ठीक है। अब हम टोटल इफिशियंसी निकालेंगे। टोटल इफिशियंसी क्या हो जाएगा? ई सी डी ले लोगे ट्रांसमिटिंग antenna का और ई आर टी ले लोगे ट्रांसमिटिंग antenna का, ई सी डी और ई आर से मल्टीप्लाई कर दोगे, डायलेक्ट्रिक कंडक्टर लॉस और रिफ्लेक्शन के कारण मल्टीप्लाई कर दोगे। जी सर। उसी तरह मैं पूछूंगा ई टी आर क्या होगा? ई टी आर, तो इसमें कंडक्टर लॉस के कारण इफिशियंसी ले लोगे ई सी डी आर और डिफ्लेक्शन के कारण ले लोगे ई आर आर। हो गया सर, तो ये हमारा आ गया, ठीक है सर, ये आ गया। उसके बाद से सर क्या करोगे सर? ये हमारा इफिशियंसी से तुमने अभी खेलना सीख गए। फिर हम पूछेंगे आपसे डायरेक्टिविटी और गेन में क्या रिलेशन होता है, तो गेन इज इक्वल टू क्या होता है हम लोग को, G T is equal to क्या होगा हमारा, इफिशियंसी इनटू, तो ट्रांसमिटिंग antenna का efficiency into directivity of transmitting antenna. G R क्या होगा सर? तो efficiency into directivity, transmitting antenna का टोटल इफिशियंसी इनटू डी आर हो जाएगा। जी सर। तो देखो आपने सारा फॉर्मूला निकाल लिया। कल का जिसका बेसिक अच्छा होगा वो इस टॉपिक को अच्छे से समझ जाएगा, अगर बेसिक अच्छा नहीं होगा इस क्वेश्चन को समझना मुश्किल होगा। तो देखिए आपने क्या निकाल लिया, जी आर और जी टी निकाल लिया। जैसे ये सारी बातें निकाल ली, अब आगे हम लोग देखेंगे, फिर से मैं लिखूंगा एक बार और इक्वेशन को ताकि आपको अच्छा से एक जगह रहेगा। अभी मैं आपको सिखा रहा हूँ कि कैसे निकालना है।
अब उसके बाद से हमें दूसरा पार्ट निकालना होगा, क्या कि सर ईटीटी क्या होगा। ईटीटी अगर हम पावर के रिस्पेक्ट में देखेंगे तो हमारा पीटी क्या है, इनपुट है, और डब्ल्यूटी क्या है, आउटपुट है। तो यानी हमारा पीटी और डब्ल्यूटी के बीच में टोटल इफिशियंसी आएगा। तो आउटपुट अपॉन इनपुट क्या होता है हमारा, पीटीटी होता है, ईटीटी हो जाएगा, ठीक है। ईटीआर के केस में क्या होगा सर, ईटीआर के केस में हो जाएगा हमारा, हमारा इनपुट पावर डब्ल्यूआर है, आउटपुट पावर पीआर है, यानी ईटीआर क्या हो जाएगा, आउटपुट पावर पीआर है और इनपुट पावर हमारा क्या है, इनपुट पावर हमारा डब्ल्यूआर है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इसमें इनपुट पावर पीटी था और आउटपुट पावर डब्ल्यूटी था, इसमें इनपुट पावर डब्ल्यूआर था, आउटपुट पावर पीआर था। तो output WT, input PT, output W PR and input WR. देखा आपने फॉर्मूला आ गया जी सर। तो देखो ये आपका फॉर्मूला आ गया, किसका, डब्ल्यू आर और पी आर का। अब हम लोग अभी स्टार्ट नहीं किया, अभी हम लोग फॉर्मूला केवल रिलेशन खोजे एक दूसरे के बीच में। क्या क्या रिलेशन खोजे हो भाई, तो चलो रिलेशन हम लोग एक बार फिर से देख लेते हैं। सबसे पहले आपने निकाला है पहला, ये काम आएगा आगे चल के, पीएलएफ आपको अलग अलग फार्मूला डिराइव करवाएगा, direction of rho T, direction of rho R, receiving antenna का और ट्रांसमिटिंग antenna का। दूसरा फार्मूला क्या देखा कि हमारा ई गा, E R, E C D R क्या होगा सर। ई सी डी आर आपको निकालना आसान हो जाएगा। कैसे, आपको अगर रेडिएशन रेजिस्टेंस रिसीविंग antenna का पता है और रेडिएशन रेजिस्टेंस रिसीविंग antenna और लॉस रेजिस्टेंस रिसीविंग antenna का। तीसरा ट्रांसमिटिंग antenna का निकालना हो इफिशियंसी तो receiving radiation resistance transmitting antenna का, रेडिएशन रेजिस्टेंस ट्रांसमिटिंग antenna का और लॉस रेजिस्टेंस ट्रांसमिटिंग antenna का। जी सर। उसके बाद से अगर मैं पूछूं आपसे कि सर ई सी डी आर हो गया, ई सी डी टी हो गया, अब क्या करोगे सर? अब हम लोग देखेंगे ई गामा। तो गामा क्या होगा सर? गामा हो जाएगा रिसीविंग antenna का इंपिडेंस, ट्रांसमिशन लाइन का इंपिडेंस, रिसीविंग antenna का इंपिडेंस, ट्रांसमिशन लाइन का इंपिडेंस। फिर आपसे पूछा जाएगा कि गामा टी क्या होगा, तो ट्रांसमिटिंग antenna का इंपिडेंस, ट्रांसमिशन लाइन का इंपिडेंस, ट्रांसमिशन antenna का इंपिडेंस और इसका इंपिडेंस। जी सर। उसके बाद से अगर मैं पूछूं आगे तो हमारा सिक्स, जी सर सिक्स नंबर क्या देखोगे सर, तो हमारा ई आर टी, रिफ्लेक्शन के कारण क्या होता है efficiency, one minus gamma square होता है। ट्रांसमिटिंग antenna का देख रहे हैं तो गामा टी स्क्वायर हो जाएगा। फिर उसी तरह reflection one minus gamma R, gamma R का होल स्क्वायर हो जाएगा। रिसीविंग antenna का देख रहे हैं तो रिफ्लेक्शन रिसीविंग antenna का। फिर उसके बाद से जैसे ही आर आर आ गया तो आप क्या निकालोगे सर, उसके बाद से टोटल इफिशियंसी देखोगे। टोटल इफिशियंसी किसका, रिसीविंग antenna का, तो क्या लिखोगे E C D R into E T R, E R R. Ji sir. और टोटल इफिशियंसी आप किसका निकाल सकते हो सर? टोटल इफिशियंसी आप निकाल सकते हो ट्रांसमिटिंग antenna का, तो E C D T into E R T हो जाएगा। जी सर। फिर उसके बाद से जैसे ही टोटल इफिशियंसी आ जाएगा तब क्या निकाल सकते हो सर आप? अब हम गेन और रिलेशन निकाल सकते हैं। तो जी जी आर का रिलेशन डायरेक्टिविटी के साथ टोटल इफिशियंसी का होता है। जी सर। जी टी का रिलेशन इफिशियंसी के साथ टोटल इफिशियंसी के साथ होता है। <coughs> जी सर। और उसके बाद से अगर मैं पूछूं बारह नंबर, क्या टोटल इफिशियंसी जो देखेंगे ट्रांसमिटिंग antenna का, इनपुट पावर क्या होगा? पीटी, आउटपुट पावर क्या है? डब्ल्यू टी। एंड लास्ट जो टोटल इफिशियंसी देखेंगे रिसीविंग antenna का, इनपुट पावर क्या है? डब्ल्यू आर, आउटपुट पावर क्या है? पी आर। देखा आपने? जी सर। तो इतना फॉर्मूला आ गया भाई, अभी तो चौदह ऐसे ही दिख रहा है और दस बारह और आ जाएंगे। कितना याद करोगे सब भूल भी जाओगे, इसीलिए समझ के लिखना। समझ के लिखोगे तो कुछ है नहीं है। अब मैं बोलूंगा पोलराइजेशन के बारे में कुछ नहीं बोला, पीएलएफ कितना ले लोगे? वन सर। कितना ले लोगे? वन। अच्छा, अगर मान लो मेरा रेडिएशन रेजिस्टेंस और लॉस रेजिस्टेंस के बारे में नहीं बोला, इसका वैल्यू क्या ले लोगे? वन। इसका भी वैल्यू क्या ले लोगे? वन। अगर आपको इंपिडेंस मैच मिसमैच के बारे में नहीं बोला है, इसका वैल्यू क्या ले लोगे? Zero, match condition. इसका भी वैल्यू क्या ले लोगे? Zero, match condition. Reflection match condition one, reflection match condition one, total efficiency one, total efficiency one, gain directivity और गेन बराबर हो जाएंगे। अगर मेरा लॉस के बारे में इस सब के बारे में नहीं दिया तो ई टी को वन ले लेंगे, तो गेन और डायरेक्टिविटी बराबर हो जाएंगे, गेन और डायरेक्टिविटी बराबर हो जाएंगे। मान लो डायरेक्टिविटी भी नहीं दिया तो वन मान लेंगे, आइसोट्रोपिक antenna, तो डायरेक्टिविटी भी वन हो गया, तो गेन भी वन हो जाएगा। यानी सब आगे चल के आइडियल केस में वन हो जाते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल केस में ये सब एग्जिस्ट करते हैं। तो आपको प्रैक्टिकली भी दे सकता है, आइडियली भी दे देगा। बोलेगा लॉसलेस ट्रांसमिशन है, लॉसलेस है यानी ये क्या हो जाएगा? वन वन हो जाएगा। बोलेगा मैच कंडीशन है, ये जीरो हो जाएगा, ये वन वन हो जाएगा। लॉसलेस और मैच कंडीशन है, वन हो गया। लॉसलेस और मैच कंडीशन है, वन हो गया। डायरेक्टिविटी हमारा कुछ नहीं दिया है तो वन ले लेंगे, गेन को भी वन ले लेंगे, यानी ये सब क्या हो जाएगा? बराबर हो जाएगा। W T P T W R P R सब बराबर हो जाएंगे। तो यानी ये फॉर्मूला सब बेकार। और अगर दे दिया डाटा तो सब काम का, तो बहुत ही इसमें उलट पुलट के देगा। नहीं दिया सबको वन मान लो, सब वन, और दिया तो उसको मान के चलो। यही अब बस अंतर होता है फिर इस फॉर्मूला में। <laughs> ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ेंगे तब क्या देखेंगे बाबू? अब यहां से हम लोग antenna फिर से बनाएंगे शॉर्टकट में।
वो तो पीपीटी पता नहीं, वो तो ऐसे ही मुझे बनाना पड़ता है बार बार। देखो यहाँ पे अब शॉर्टकट पे क्या बनाएंगे, देखो ध्यान से। अब मुझे बताना कि जो antenna हम लोग यूज करते हैं वो कौन सा antenna यूज करते हैं सर? आइसोट्रोपिक antenna, डायपोल antenna या कोई और antenna या कोई और antenna यूज करते हैं। तो ये मेरा antenna है और ये मेरा रिसीविंग antenna है। अब फार्मूला आने वाला है, फार्मूला भी क्या आएगा, तुम अगर समझ जाओगे तो फार्मूला नहीं है, नहीं समझोगे तो बहुत सारा फार्मूला है, फिर से वही बातें बोल रहा हूँ। इसके डिस्टेंस में डिस्टेंस कितना है सर? आर है। तो इसमें हमें कंडीशन लेके चलना पड़ेगा। क्या कंडीशन लेके चलना पड़ेगा? पहला कंडीशन कि हम antenna को क्या मान के चलेंगे, हम antenna को मान के चलेंगे ट्रांसमिटिंग antenna को आइसोट्रोपिक antenna. पहले क्या मान के चलेंगे? आइसोट्रोपिक antenna. तो एक बात बताइएगा मुझे, आप समझ में आए तो बताइएगा, ना समझ में आए तब भी बताइएगा कि यह आइसोट्रोपिक antenna होता है। जी सर, पॉइंट साइज का, इसका रेडिएशन चारों तरफ होता है। और एक जनरल antenna होता है जिसका रेडिएशन एक डायरेक्शन में होता है। तो अगर आइसोट्रोपिक से जनरल में अंतर पूछूंगा तो क्या बताओगे कि सर इसका डायरेक्टिविटी वन होता है, इसका डायरेक्टिविटी वन नहीं होता है, इसका चारों डायरेक्शन में होता है, इसका कुछ खास डायरेक्शन में होता है। तो यही अंतर है जी सर। तो यानी इसी अंतर को हम लोग एनालाइज करेंगे। क्या एनालाइज करके देखेंगे? चलिए देख रहे हैं वही एनालाइज करके। तो यहां से हम लोग एनालिसिस करेंगे। तो सबसे पहले क्या मान लेंगे हम antenna को, ट्रांसमिटिंग antenna को आइसोट्रोपिक antenna मान लेंगे और पूछेंगे कि यहां से डब्ल्यू आर ट्रांसमिट हो रहा है तो यहां पे पावर क्या होगा हमारा, ये हमारा antenna है, कितना पावर ट्रांसमिट कर रहा है? डब्ल्यू आर। लेकिन डब्ल्यू आर ट्रांसमिट कर रहा है तो क्या चारों तरफ डब्ल्यू आर ही देगा? नहीं। तो अब डेंसिटी से बात करेंगे सर, फिर उसके बाद से किससे बात करोगे सर? डेंसिटी से बात करेंगे जी सर। किससे बात किया? डेंसिटी से। फिर उसके बाद से दूसरा डिस्टेंस, अगर आर और डिस्टेंस बढ़े तो और डेंसिटी से बात करेंगे सर, और डेंसिटी से बात करेंगे। फिर उसके बाद से और डेंसिटी से बात करेंगे सर। तो देख बता रहा हूँ क्या बात कर रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ, शायद मेरी बातें आपको ज़्यादा समझ में नहीं आ रही होगी तो कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए देखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा सर, अगर मेरा ये ऐसे रेडिएट करते हुए जाएगा सर, ऐसे रेडिएट करते हुए जाएगा सर, देखो यहाँ पे रेडिएट करते हुए जा रहा है, आइसोट्रोपिक antenna है तो ऐसे रेडिएट करते हुए पहुंचेगा जी सर। जब ये डिस्टेंस आर ट्रेवल करेगा तो क्या होगा, ये isotropic antenna distance R travel करेगा तो ये पूरा पावर यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड होगा इस आर में, इस पूरे आर में पावर क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। इस पूरे में पावर क्या देखेंगे, डेंसिटी देखेंगे। और यहाँ पे जब हम antenna लगाएंगे, क्या लगाएंगे, antenna लगाएंगे, तो जब यहाँ पे हम लोग antenna लगाएंगे तो क्या होगा, कुछ पावर ये रिसीव करेगा।
कितना पावर रिसीव करेगा? जितना इसका इफेक्टिव एपर्चर एरिया होगा उतना ही रिसीव करेगा सर, क्योंकि ये पावर जो है डब्ल्यू आर वो इस डिस्टेंस में क्या होगा? डिस्ट्रीब्यूट होगा, पर यूनिट एरिया में डिस्ट्रीब्यूट होगा और पावर डेंसिटी बन जाएगा। तो यहाँ से पावर ट्रेवल करके डेंसिटी में पहुंचा, तो यहाँ पे पावर डेंसिटी पहुंचा तो पर यूनिट एरिया में, तो एरिया से मल्टीप्लाई करके हम लोग रिसीव पावर निकाल लेंगे। तो वही बात यहाँ पे है। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या होगा? सबसे पहला पॉइंट मैं लिखा हूं आगे अंग्रेजी, अभी मैं आपको सिखा दे रहा हूं। W R W T transmit हो रहा है, डब्ल्यू टी क्या हो रहा है? ट्रांसमिट हो रहा है। और डब्ल्यू टी ट्रांसमिट होने के बाद से हमारा पावर डेंसिटी में बनेगा फोर पाई आर स्क्वायर, यानी यहाँ पे जो पहुंचेगा वो पा-, पावर कौन सा पहुंचेगा? डेंसिटी वाला पहुंचेगा। और वो पावर किससे रिसीव होगा? इस एरिया से रिसीव होगा। तो कितना रिसीव होगा sir? W T upon four pi R square into A E R. खत्म हो गया, पावर तो रिसीव हो गया। जी सर, इसे पावर हमने रिसीव कर लिया, बस इतना ही है, कुछ और नहीं है। यही फिर इस फॉर्मूला हो गया। अब इसी में हम लोग खूब खोलेंगे, खूब घूमेंगे, फिर बातें करेंगे, हो गया। तो क्या हुआ यहाँ से? यहाँ से ये डब्ल्यू टी मैं फिर से समझा दे रहा हूँ, यहाँ से डब्ल्यू टी ट्रांसमिट किया। कैसे ट्रांसमिट कर रहा है? आइसोट्रोपिकली ट्रांसमिट कर रहा है। और आइसोट्रोपिकली ट्रांसमिट कर रहा है तो ये डिस्टेंस आर पे कितना पहुंचेगा sir? Power density W T upon four R square पहुंचेगा। और पावर डेंसिटी जितना पहुंचेगा उसका हमारा क्या होगा? कुछ इफेक्टिव एपर्चर एरिया से रिसीव होगा। तो कितना रिसीव होगा? क्या सारा का सारा पावर रिसीव हो जाएगा क्या? नहीं, सारा का सारा पावर रिसीव नहीं होगा, जितना इसके इफेक्टिव एपर्चर एरिया पे पड़ेगा उतना ही पावर रिसीव होगा। यानी इसका यूनिट क्या होगा सर? तो इसका यूनिट होगा सर वाट पर मीटर स्क्वायर। और इसका यूनिट क्या होगा सर? सर वाट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इतना एरिया से मल्टीप्लाई कर दिए तो पावर इतना रिसीव हो गया। अब कहोगे सर आइसोट्रोपिक नहीं होगा तो क्या करोगे सर? तो जब आइसोट्रोपिक नहीं होगा तो उस केस में हम क्या करेंगे, डब्ल्यू टी को डायरेक्टिविटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्यों? क्योंकि जब आइसोट्रोपिक नहीं होगा तो कुछ आइसो डायरेक्टिव antenna हो जाएगा, वो जनरल antenna किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, डायरेक्टिव antenna में। यानी ये डब्ल्यू टी में डी टी से मल्टीप्लाई कर दिए। तो ये किसका डेंसिटी है? तो सर ये डेंसिटी है हमारा आइसोट्रोपिक antenna का। ये डेंसिटी किसका है? जनरल antenna का। तो यानी इसमें रिसीव कितना होगा सर? तो इसमें रिसीव होगा हमारा W T into D T divide by four pi R square, और साथ में क्या हो जाएगा, इफेक्टिव एपर्चर एरिया रिसीविंग का ए ई आर हो गया। बस यही पूछता है आपसे सवाल, तो हम आपको यही पॉइंट आपको समराइज कर देते हैं। देखो यहाँ पे समझ में आ जाए तो बताना मुझे, ना समझ में आए तो फिर से समझाऊंगा, क्योंकि यही हमें समझना है। ठीक है, तो आप मुझे समझाइएगा।
क्या पूछूँगा? पूछ रहा हूँ। The power density at the receiving antenna, क्या पावर डेंसिटी रिसीविंग antenna पर कितना पहुंचेगा, मतलब यहाँ पर कितना पावर डेंसिटी पहुंचेगा, कब? जब मेरा ट्रांसमिटिंग antenna आइसोट्रोपिक होगा। तो, तो जब हमारा ट्रांसमिटिंग antenna आइसोट्रोपिक होगा तो हमारा कितना पहुंचेगा पावर डेंसिटी रिसीविंग antenna पे, तो W T upon four pi R square पहुंचेगा सर ट्रांसमिटिंग antenna पे, रिसीविंग antenna पे। इतना पावर ट्रांसमिट किया, आर डिस्टेंस ट्रेवल किया, तो इतना डेंसिटी हमारा कहाँ पे पहुँचा, रिसीविंग antenna पे। कब? जब हमारा antenna आइसोट्रोपिक है। कौन सा antenna? ट्रांसमिटिंग antenna आइसोट्रोपिक है। फिर क्या बोल रहा है? Power density at receiving antenna, receiving antenna पे पावर कितना पहुंचेगा जब हमारा ट्रांसमिटिंग antenna क्या है, आइसोट्रोपिक नहीं है। इन that case किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? डायरेक्टिविटी से। तो यह हमारा डायरेक्टिविटी से मल्टीप्लाई हो गया। तो ये बातें आपको समझ में आ गई होगी जी सर। दूसरा एक और तरीका होता है देखने का। क्या तरीका होता है सर वो देखने का? वो तरीका ये होता है कि यहाँ पे हम लोग क्या मान लेंगे कि हमारा कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड इंसिडेंट कर रहा होगा। क्या इंसिडेंट कर रहा होगा? Electric field. उस इलेक्ट्रिक फील्ड का स्ट्रेंथ कितना बोलेंगे सर? ई आर एम एस बोलेंगे सर। तो यानी पावर डेंसिटी क्या होता है इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में? तो इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में सर पावर डेंसिटी होता है E R M S square upon eta, यही तो डेंसिटी होता है जी सर। और इसी को एरिया से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा सर? इसी को एरिया से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा पावर डेंसिटी पावर हो जाएगा, इतना पावर रिसीव किया तो ये पावर डेंसिटी हो गया, ये पावर रिसीव्ड हो गया, तो ये हमारा डेंसिटी हो गया, ये रिसीव हो गया। तो यानी ये इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में है तो इससे हम रिलेट कर सकते हैं जी सर। क्या रिलेट करेंगे? E R M S square eta equal to W T D T upon four pi R square. ये इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में देखेंगे और ये डेंसिटी देखेंगे ट्रांसमिटिंग पावर के रिस्पेक्ट में। दोनों को हमने क्या किया, इक्वेट कर दिया, तो यहाँ से हमें ई आर एम एस आ जाएगा। या इलेक्ट्रिक फील्ड दे देगा, इफेक्टिव एपर्चर एरिया पता होगा, तो दोनों से मल्टीप्लाई करके आप रिसीव पावर निकाल सकते हो। या डब्ल्यू टी डी टी दे देगा, फोर पाई आर आर दे देगा और इफेक्टिव एपर्चर एरिया पता चल जाएगा, तो आप क्या निकाल लोगे, आप फिर से रिसीव पावर निकाल लोगे। तो रिसीव पावर निकालने के आपको अलग-अलग तरीके होंगे। अलग-अलग तरीके क्या है, यहाँ से आपको थोड़ा-थोड़ा समझ में आ रहा होगा, ठीक है। चलिए बात समझ में आ रही है, तो यहीं से हमारा कहानी स्टार्ट होगा। क्या होगा बाबू कि W T upon four pi R square, और दूसरा क्या हो जाएगा W T into D T upon four pi R square. और एक इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में क्या होगा, हमारा power density E R M S square upon eta, जिसमें हमारा डी नॉट क्या होता है, डायरेक्टिविटी ऑफ आइसोट्रोपिक antenna होता है। 1.5 किसका लेते हैं, आई डाइपोल antenna का डायरेक्टिविटी, और 1.63 किसका लेते हैं, हाफ वेव डाइपोल antenna का। तो हाफ वेव डाइपोल antenna का डायरेक्टिविटी कितना लेंगे, 1.63।
डायपोल antenna का डायरेक्टिविटी कितना लेंगे? 1.5 और डायरेक्टिविटी आइसोट्रोपिक antenna कितना लेंगे? 1। तो डायरेक्टिविटी नहीं दिया होगा तो क्या ले लोगे? 1। अगर डायपोल antenna लिखा होगा तो 1.5 ले लोगे। हाफ वेव डायपोल antenna लिखा होगा तो 1.63 ले लोगे। सवाल सॉल्व हो जाएगा। फिर उसके बाद से पावर कितना रिसीव होगा, तो पावर रिसीव होगा W T into D T divide by A E R upon four pi R square. तो ये इतना पावर हमारा रिसीव होगा। तो यही बातें हम लोग समझते थे। तो एक बार और फिर से बता दूं जिससे आपको और अच्छा एनालाइज हो जाएगा। देखिएगा यहाँ पे एक बार और आपको अच्छे से बता देता हूँ, जिससे आपको बस ये खत्म हो गया तो फिर मैथमेटिक्स है बाबू। क्या है? मैथमेटिक्स। और मैथमेटिक्स बहुत बड़ी बात नहीं होती है। एक बार और समझाने की कोशिश करता हूं। चलिए, ये कौन सा antenna माने हैं? डब्ल्यू टी ट्रांसमिट कर रहा है। कौन सा antenna माने हैं? आइसोट्रोपिक antenna माने हैं। यहाँ पे antenna जो है वो कौन सा है सर? रिसीविंग antenna है। जी सर, ठीक है सर। अब मैं आपसे पूछूं डब्ल्यू टी पावर यहाँ तक कितना दूरी पे पहुंचेगा, यहाँ पे डेंसिटी कितना पहुंचेगा सर? तो सर यहाँ पे डेंसिटी हमारा पहुंचेगा W T upon four pi R square. के कब पहुंचेगा सर? जब आइसोट्रोपिक होगा तो। क्या होगा तो? आइसोट्रोपिक होगा तो। अगर आइसोट्रोपिक नहीं हुआ तो कितना पावर डेंसिटी पहुंचेगा? तो sir W T into D T upon four pi R square पहुंचेगा। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में पूछे तो पावर डेंसिटी कितना पहुंचेगा? तो सर इलेक्ट्रिक फील्ड में पावर डेंसिटी पहुंचेगा E R M S square upon eta. जी सर। अब आपसे पूछ रहा है कि पावर रिसीव कितना होगा यहाँ पे डब्ल्यू आर, तो पावर रिसीव कितना होगा? डेंसिटी को किससे मल्टीप्लाई कर दोगे? एरिया से। यानी इसमें एरिया से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा हमें? W T into A E R upon four pi R square. Ji sir. और इसमें एरिया से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा हमें? W T into D T upon A E R upon four pi R square. Ji sir. और अगर मैं पूछूं इसमें एरिया से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा? E R M S square upon eta into A E R हो जाएगा। तो यानी आपने तीनों से देख लिया। अब जो दिया होगा वो डाटा ले लेंगे। डी टी नहीं दिया होगा तो क्या मान के चलेंगे? वन मान के चलेंगे। इफेक्टिव एपर्चर एरिया की कहानी तो जानते ही हैं, हो जाएगा कहानी। समझ में आया? चलो, तो ये बातें आपको समझ में आनी चाहिए थी। चलिए अब ये तो लिख दिया हम अंग्रेजी। अब हमने पूछेंगे कि डब्ल्यू आर क्या होगा। तो सबसे पहले आप ई आर एम एस को इक्वेट करोगे। किसको इक्वेट करोगे? ई आर एम एस को, क्योंकि दोनों पावर डेंसिटी दिया हुआ है। जी सर, तो पावर डेंसिटी दोनों दिया हुआ था, ई आर एम एस आप निकालना समझ सकते हो। तो ई आर एम एस स्क्वायर ये इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में पावर डेंसिटी, और ये पावर के रिस्पेक्ट में पावर डेंसिटी। जी sir, four pi R square.
तो क्या हो जाएगा हमारा ई आर एम एस किसके बराबर आ जाएगा? तो बोलोगे सर ई आर एम एस हो जाएगा W T D T eta and divide by four pi R square का अंडर रूट। जी सर, अब डब्ल्यू टी पता नहीं है, गिवन होगा, डी टी पता नहीं है, गिवन होगा, और ईटा हवा में देखते हैं antenna को तो 120 pi divide by four pi R square. Ji sir, अब यहाँ से हम पूछे तो क्या हो जाएगा, फोर पाई से डिवाइड कर दोगे तो thirty W T D T divide by R under root ये आ जाएगा। यानी इलेक्ट्रिक फील्ड किसके प्रोपोर्शनल मिला, आर के प्रोपोर्शनल मिला। तो यानी कभी भी antenna से आप इलेक्ट्रिक फील्ड पूछोगे तो क्या मिलेगा, ई आर एम एस जो होगा वो आर के प्रोपोर्शनल होगा। जी सर, और यहाँ से भी देख लिया आपने ई आर एम एस क्या होगा, ई आर एम एस हमारा ये होगा। तो यहाँ से आपने ई आर एम एस का फॉर्मूला देख लिया, इसका फॉर्मूला देख लिया ई आर एम एस का। अब उसके बाद से क्या देखोगे सर, उसके बाद से सर हम देखेंगे sir receive power. Receive power के लिए हम अगले पेज में चलेंगे। तो हमारे पास रिसीव पावर होगा, क्या होगा receive power sir, W T into D T density divide by four pi R square into A E R हो जाएगा। जी सर, और डब्ल्यू आर के दूसरा क्या हो सकता है इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में, E R M S square upon eta density into area, तो ए ई आर हो जाएगा। आ गया ये वैल्यू। ये आपका फ्रीज फार्मूला से डब्ल्यू आर दो दो रिसीव हो गए। कौन सा डब्ल्यू आर हो गई है, ये हमारा डब्ल्यू टी डी टी ये सब दिया होगा तो इससे ये निकाल लोगे। ये का फॉर्मूला से निकालोगे, जब इलेक्ट्रिक फील्ड दिया होगा उससे निकाल लोगे, तो दोनों से आप निकाल सकते हो रिसीव पावर। सही है जी सर। उसके बाद से हम लोग क्या देखेंगे, उसके बाद से अब हम लोग दुनिया बदलेंगे अपनी। क्या दुनिया बदलेगा, फिर से वही antenna पे आ जाएंगे, antenna पे आते हैं। तो डब्ल्यू आर क्या हो जाएगा हमारा सर, डब्ल्यू आर होता है W T into D T into A E R divide by four pi R square. Ji sir, अब मैं पूछूं ए ई टी क्या होता है सर, तो सर ए ई टी होता है lambda square by four pi into D T होता है सर। तो अगर मैं पूछूं डी टी क्या होगा, तो डी टी बोलोगे sir A E T into four pi divide by lambda square. हाँ सर, यही बोलेंगे ना जी सर। इसको इसमें पुट कर दो तो डब्ल्यू आर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, डब्ल्यू आर का फॉर्मूला हो जाएगा W T and A E T and A E R divide by R square and lambda square हो जाएगा। तो ये आपका एक फॉर्मूला बन गया। ये किसके रिस्पेक्ट में फॉर्मूला बन गया, आपका एरिया के रिस्पेक्ट में फॉर्मूला बन गया। तो ये देखो हमारा एरिया के रिस्पेक्ट में फॉर्मूला आ गया।
अब एरिया के रिस्पेक्ट में फॉर्मूला आ गया, अब क्या निकालोगे सर? ये सबसे सवाल पूछा है गेट में, हर एक से सवाल आता है। अब आपको घूमना फिरना बहुत आना चाहिए, जितना घूमना फिरना जानोगे उतना ही अच्छा सवाल बना के आओगे। अगर आप सोचोगे कि हम तुरंत सवाल को बना ले, तुरंत आंसर आ जाए, नहीं हो पाएगा, याद रखना मेरे भाई। तो उसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, घूमना फिरना सीखाना पड़ेगा। तो चलो घूमना फिरना फिर सीखते हैं हम लोग। घूमना फिरना फिर सीखेंगे तो फिर क्या करेंगे सर, फिर हम इससे आगे बढ़ेंगे। इससे कैसे आगे बढ़ोगे भाई, चलो बढ़ के दिखाते हैं हम तुम्हें। तो W R is equal to क्या हो जाएगा sir, W R is equal to हो जाएगा डब्ल्यू टी और क्या हो जाएगा A D T, ji sir W T D T और क्या हो जाएगा sir A E R divide by four pi R square. अब देखो इस फार्मूला को मैं क्या करूंगा, एक बड़ा सा फार्मूला में बदल दूंगा। कैसे बदलूंगा, ध्यान देते जाओ। पहला मैं पूछूंगा कि बताइए ई टी टी क्या होता है, तो आप यहां से मैं पूछूंगा ई टी टी क्या होता है, मैं एक एक करके फार्मूला रखूंगा। ई टी टी क्या होता है सर, ई टी टी होता है W T upon P T. तो अगर मैं पूछूं पी डब्ल्यू टी को क्या लिख सकते हो, तो ई डब्ल्यू टी को लिख सकते हैं, डब्ल्यू टी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, P T into E T T, जी सर, तो P T into E T T लिख सकते हैं। तो डब्ल्यू टी को हम लोग P T T, P T into E T T रखते हैं। तो डब्ल्यू आर क्या हो जाएगा, P T into E T T into D T और into A E R divide by क्या हो जाएगा हमारा फोर पाई आर स्क्वायर. जी सर। अब हम लोग डब्ल्यू आर के रिस्पेक्ट में भी देख सकते हैं। तो ई टी आर क्या होता है सर, ई टी आर होता है हमारा डब्ल्यू आर इनपुट होता है, पी आर आउटपुट होता है। तो हमारा डब्ल्यू आर की जगह पे क्या रखोगे, P T upon E T, P R upon E T R. जी सर, इसको पी आर अपॉन क्या रख दिया है, ई टी आर। ये क्या हो जाएगा हमारा P T into E T T into D T into A E R divide by four pi R square हो जाएगा। जी सर, इसको इधर मल्टीप्लाई में लाओगे तो क्या हो जाएगा हमारा, मल्टीप्लाई में लाओगे तो आंसर आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा, P R is equal to, P R is equal to आ जाएगा हमारा P T into E T T into E T R into D R into A E R divide by four pi R square. Ji sir, तो इसको फिर हम आगे बढ़ेंगे। ट्रांसमिटिंग antenna फीडिंग साइड पे है, रिसीविंग antenna रिसीविंग साइड पे है। तो पी आर क्या है हमारा और डब्ल्यू आर क्या है ये समझना पड़ेगा। तो पी आर क्या है हमारा, देखो यहाँ पे पी आर जो है वो हमारा ट्रांसमिटिंग antenna पे है, ये फीडिंग साइड, और पी आर हमारा रिसीविंग antenna पे है, रिसीविंग साइड पे। डब्ल्यू आर यहाँ पर रिसीव हो रहा है, डब्ल्यू टी यहाँ पर रिसीव हो रहा है। वही बातें हम लोग करेंगे। तो यहाँ पे हमने कर लिया। एक दो बार कम से कम लिखना पड़ेगा। और तुम सोचोगे कि सोनू सर एक बार में बता देंगे, तो भाई भूल है। अच्छे अच्छे टीचर को समझ में नहीं आ जाता है तो तुमको कहाँ से उतना जल्दी समझ में आ जाएगा। और जब नहीं समझ में आएगा तो तुम इसका क्वेश्चन बनाओगे नहीं, और सत्तर परसेंट क्वेश्चन कहाँ से आता है, यहीं से आता है। तो फिर तुम झेल पाओगे नहीं, सिंपल सी बात है। इसे झेल पाना बहुत मुश्किल होता है।
अब हम लोग पीटी पीआर को फिर से देखेंगे तो क्या मिलेगा? पीटी, और क्या मिलेगा हमें? ईटीटी, और क्या मिलेगा हमें? ईटीआर, और क्या मिलेगा हमें? डीटी, और क्या मिलेगा हमें? एईआर, डिवाइड बाय क्या हो जाएगा? Four pi R square. Yes sir. अब यहाँ से हम लोग क्या जानते हैं सर? पीटी हो गया, ईटीटी जी सर, इंटू डी हो जाएगा जी सर, और एईआर को क्या लिख सकते हो? E R E T R जी सर। एईआर को क्या लिख सकते हो? एईआर को लिख सकते हो lambda square by four pi into क्या लिखोगे? डी आर, आर का देख रहे हो तो डी आर लिखोगे, divide by four pi R square ji sir. तो इफिशियंसी इंटू डायरेक्टिविटी गेन होता है, इफिशियंसी इंटू डायरेक्टिविटी गेन होता है, यानी फॉर्मूला क्या हो जाएगा पी आर का? पी आर का फॉर्मूला हो जाएगा P T into gain of transmitting antenna, gain of receiving antenna into lambda square divide by four pi R का होल स्क्वायर हो जाएगा, फोर पाई आर का होल स्क्वायर। इसको ऐसे भी लिखा जाता है, कैसे लिखा जाता है? पी आर, और क्या लिखा जाता है? P T into G T into G R into divided by क्या लिखेंगे? Four pi R by lambda का, four pi R by lambda का whole square, R by lambda का होल स्क्वायर। ये आ गया जी सर, ये फॉर्मूला आ गया। अब इसको भी हम अलग से लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं? लास्ट फॉर्मूला चल रहा है, क्या फॉर्मूला चल रहा है sir? Last sir P R लिखेंगे, पी आर क्या हो जाएगा सर? पी टी, और क्या हो जाएगा? जी टी, और क्या हो जाएगा? G R, divide by four pi R by lambda का होल स्क्वायर जी सर, यही होगा ना? हाँ। अब इसको एक्सपेंड करते हैं, एक्सपेंड करेंगे तो क्या लिखेंगे? पी टी, और क्या लिखेंगे? E T T into D T और E T R into D R divide by four pi R by lambda का होल स्क्वायर जी सर। अब हम लोग आगे क्या लिखेंगे? पी टी, और क्या लिखेंगे? डी टी, और क्या लिखेंगे? डी आर, और ई टी टी को क्या लिख सकते हैं? E C D T, E R T and E C D R, E R R T लिखेंगे जी सर, ई टी आर जी सर। और डिवाइड बाय क्या लिखेंगे हम लोग? Four pi, four pi R by lambda का होल स्क्वायर। अब इसको और एक्सपेंड करके लिख सकते हो, तो पी आर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? P T into D T into D R और divide by four pi R by lambda का होल स्क्वायर। और इफिशियंसी को क्या लिख सकते हो? सी डी आर को R R, R R T Radiation resistance of transmitting antenna, radiation resistance of transmitting antenna, loss resistance of transmitting antenna. फिर क्या लिखेंगे सर? फिर लिखेंगे radiation resistance of receiving antenna, radiation resistance of receiving antenna, loss resistance of receiving antenna. ERT के one minus gamma square, gamma R square, और ईटीआर का one minus gamma T square, and polarisation loss factor नहीं हुआ तो पीएलएफ। आ गया सर ये फॉर्मूला, एक फॉर्मूला आ गया सर, देखा ये फॉर्मूला? जी सर। तो ये फॉर्मूला हमारा एक नया फॉर्मूला बन गया लास्ट में। क्या फॉर्मूला बन गया? पावर दिया होगा, डीटी दिया होगा, डीआर दिया होगा, आर दिया होगा, फ्रीक्वेंसी दिया होगा तो lambda, radiation resistance transmitting antenna का लॉस रेजिस्टेंस दिया होगा, रेडिएशन रेजिस्टेंस रिसीविंग antenna का लॉस रेजिस्टेंस दिया होगा रिसीविंग antenna का, रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट दिया होगा रिसीविंग antenna का, ट्रांसमिशन कोफिशिएंट दिया होगा रिसीविंग antenna का, और पोलराइजेशन लॉस फैक्टर दिया होगा रिसीविंग। समझ गए? समझ गए? नहीं पढ़ाते बाबू, ये क्यों पढ़ाएंगे? तुम सोचो ना, अगर मैं पढ़ाने बैठूं किसी स्टूडेंट को, तुम सोचना एक बात समझना, अगर मैं किसी स्टूडेंट को पढ़ाने बैठूं, कितना स्टूडेंट झेलेगा? अरे यार ये तो बहुत टफ है, नहीं पढ़ेंगे। और नहीं पढ़ोगे तो कहाँ से गेट में सिलेक्शन होगा? कहाँ से गेट में सिलेक्शन होगा? दिन रात पढ़ने से नहीं होता है, पूरा पढ़ के जाना पड़ता है। दिन रात पढ़ने से केवल सिलेक्शन नहीं होता है। उतना तो सब पढ़ के जाते हैं जितना तुम पढ़ के जा रहे हो, इजी इजी सब पढ़ के जाएंगे। नेटवर्क में केवीएल लगाना, नेटवर्क में केसीएल लगाना, मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्रू दिया, हाँ। गए तुम। थोड़ा सा टू पोर्ट में खेला, हाँ, गए तुम। थोड़ा सा एसी में खेला, हाँ, गए तुम। रेजोनेंस में खेला, हाँ, गए तुम। क्या सीखे हो? तो केवीएल केसीएल नोडल एनालिसिस, और क्या देखे आप? नोडल एनालिसिस और मेश एनालिसिस। और तुम सोचे कि आह बहुत अच्छा जानते हैं। ट्रांजिएंट में तुम इक्वेशन पे इक्वेशन लिखे जा रहे हो, काहे को लिख रहे हो भाई? उसमें ज़्यादा डीप में जाएगा ही नहीं, क्योंकि दो तीन मिनट का सवाल होता है भाई। सही बात है, यहाँ खेलेगा ना वो। यहाँ तुमको क्या लगता है ये कितना लोग फॉर्मूला जानेगा? कोई नहीं जानेगा भाई। इतना कहाँ जाएगा ये, नहीं जाएगा कोई। चलिए हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे हमने कुछ फॉर्मूला देखा था, मैं एक ही साथ लिख देता हूँ ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ तेरह तक देखा था ना हमने, जी सर। अब हम लिखते हैं, जब तक आप इसको दो से तीन बार प्रैक्टिस नहीं करोगे मेरे दोस्त नहीं सीख पाओगे, याद रखना। जब तक आप दो बार, दो से तीन बार नहीं करोगे आप नहीं सीख पाओगे इस पॉइंट को। खुद से दो से तीन बार सोच सोच के, बार बार मेरी बातें सुन सुन के, सुन सुन के, सुन सुन के, सुन सुन के, तब जाके लिखोगे, तब जाके सीख पाओगे ये चीजें। और ये सीख जाओगे तो इससे अगर सवाल आएगा तो तुम बना के आओगे। ये सीख गया और सवाल आया तो तुम बना के आओगे, याद रखना।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा क्या हो जाएगा, 14 नंबर देखेंगे। 14 नंबर क्या हो जाएगा, 14, 14 नंबर हमारा ए ई टी हो जाएगा। जी सर, ए ई टी क्या होता है, lambda square by 4 pi into D T होता है सर। 15 ए ई आर क्या होता है सर, ए ई आर होता है sir lambda square by 4 pi into क्या होता है हमारा डी आर। 16, 16 में बहुत सारा पावर डेंसिटी है। क्या देख रहे हैं, पावर डेंसिटी। पावर डेंसिटी पहला, पहला कौन सा पावर डेंसिटी देखेंगे, जब आइसोट्रोपिक antenna होगा तो। जी सर। दूसरा पावर डेंसिटी कब देखेंगे, जब आइसोट्रोपिक antenna नहीं होगा तो। जी सर। और तीसरा क्या देखेंगे पावर डेंसिटी, इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में। किसके टर्म्स में, इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में। देखा पावर डेंसिटी देख लिया आपने, तीन तरह का पावर डेंसिटी देखा। जब आपका आइसोट्रोपिक antenna, antenna के बारे में कुछ दिया ही ना हो, डायरेक्टिविटी दिया ही ना हो, ये फॉर्मूला लगा देना पावर डेंसिटी का। जब आपका ट्रांसमिटिंग antenna का डायरेक्टिविटी दिया हो, जब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड दिया हो कहाँ पे, रिसीविंग antenna पे, तो रिसीविंग antenna पे इलेक्ट्रिक फील्ड दिया हो तो ये फॉर्मूला लगा दोगे। यानी तीन तरह के पावर डेंसिटी के फॉर्मूले आएंगे। अब उसके बाद से, उसके बाद से कितना पॉइंट चल रहा है, 16, 17 में आते हैं। 17 में क्या होगा, रिसीव पावर। रिसीव पावर आपका मान लो आइसोट्रोपिक antenna है, in that case W T upon 4 pi R square into A E R हो जाएगा। अगर आपका कौन सा antenna हो बाबू, अगर मान लो आपका आइसोट्रोपिक antenna ना हो, ट्रांसमिटिंग antenna, तो 4 pi R square into A E R हो जाएगा। और अगर मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड केवल दिया हो तो रिसीविंग antenna साइड पे, तो E R M S square eta into A E R हो जाएगा। जी सर, तो ये आपका रिसीव पावर के हो गए। 18 नंबर, और भी रिसीव पावर का मान लो केवल इफेक्टिव एपर्चर एरिया दिया हो तो W T A E T A E R divide by four lem R square lambda square. Ji sir, यह आया था फॉर्मूला, केवल आपका एरिया दिया हो, सबसे सवाल दिया हूँ, हर एक से सवाल आपका यहाँ पे दिया हुआ है। पहले एक बार देख तो ले क्या क्या पढ़े हैं, फिर उसके बाद से जब यहाँ पे आ जाएंगे तो हमारा 19 नंबर देख लेंगे। 19 नंबर क्या देख लेंगे सर, डब्ल्यू आर आ गया, डब्ल्यू आर आ गया, और हम लोग फिर क्या निकालेंगे सर, पी आर निकालेंगे। पी आर निकालने का फॉर्मूला क्या है सर, पी आर मतलब रिसीविंग एंड पे पावर, ट्रांसमिटिंग एंड पे पी टी, और ये क्या हो जाएगा गेन, और ये क्या हो जाएगा गेन, और divide by 4 pi R by lambda का whole square, 4 pi R by lambda का होल स्क्वायर। जी सर।
अब मैं इसका पूछूंगा सर डीबी में क्या फॉर्मूला होगा, बता दोगे डीबी में फॉर्मूला। तो डीबी में फॉर्मूला क्या हो जाएगा, पी आर इन डीबी। दूसरा क्या लिखोगे, पी टी इन डीबी, जी सर। और तीसरा क्या लिखोगे sir, G T in dB, multiply होता है तो ऐड होता है। और फिर क्या लिखोगे sir, G are in dB, ji sir. और आप डिवाइड में है तो क्या हो जाएगा, माइनस, और डीबी में निकाल रहे हो तो क्या ले रहे होगे, पावर का देख रहे हो तो टेन लॉग टेन ले रहे होगे, four pi R by lambda का होल स्क्वायर। टेन ही क्यों लिया सर यहाँ पे, क्योंकि सर हम पावर का देख रहे हैं, और पावर का देख रहे हैं तो क्या लेते हैं, टेन, टेन लॉग लेते हैं, जी सर। इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, पी आर इन डीबी का, पी आर इन डीबी, दूसरा क्या हो जाएगा, पी टी इन डीबी, और तीसरा क्या हो जाएगा, जी टी इन डीबी, जी सर। और चौथा क्या हो जाएगा, जी आर इन डीबी, जी सर। और minus twenty log, twenty log ten four pi R by lambda, ji sir. अब यहां से तुम देख लोगे। सवाल बताओ मुझे क्या कि ये हमारा रिसीव पावर को कौन बढ़ाएगा, ट्रांसमिटेड पावर को बढ़ाएंगे तो बढ़ेगा, गेन को बढ़ाएंगे तो बढ़ेगा, गेन को बढ़ाएंगे तो बढ़ेगा। ट्रांसमिटिंग antenna गेन को बढ़ाओ रिसीव पावर बढ़ेगा, रिसीविंग antenna का गेन को बढ़ाओ रिसीव पावर बढ़ेगा। किससे पावर कम होगा, आर से। जितना दूर antenna रखोगे उतना कम पावर होगा, तो पावर कम किससे होगा, आर से। तो यानी डिस्टेंस को बढ़ाओगे तो पावर कम होगा, और लेमडा इन डिक्रीज होगा तो कम होगा, क्योंकि डिक्रीज होगा तो ये वैल्यू बढ़ेगा। लेमडा डिक्रीज मतलब फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होगा, तो, तो लेमडा डिक्रीज करोगे तो फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करोगे, तो फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करोगे तो ये वैल्यू क्या होगा, बढ़ेगा, और फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करोगे वैल्यू बढ़ेगा तो रिसीव पावर कम होगा। यानी फ्रीक्वेंसी को ज़्यादा नहीं रख सकते, फ्रीक्वेंसी को कम से कम रखना पड़ेगा। तो ये नहीं कि बहुत कम ही फ्रीक्वेंसी रख देंगे, अगर बहुत कम फ्रीक्वेंसी रख देंगे तब भी दिक्कत होगा। क्या होगा, कुछ आगे दिक्कत आती है, लॉस ज़्यादा होने लगता है हमारा उस केस में। तो यानी हम फ्रीक्वेंसी को ज़्यादा भी नहीं रख सकते, बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी को बहुत कम भी नहीं रख सकते। तो ये हमारा लॉस देता है। ये क्या देता है, गेन बढ़ाता है, ये भी बढ़ाता है, ये भी बढ़ाता है, लेकिन ये लॉस देता है। इसीलिए इसका नाम क्या होता है, पाथ लॉस। क्या नाम होता है, पाथ लॉस। और यही आप कहाँ पढ़ते होगे बाबू, यही आप पढ़ते हो वायरलेस कम्युनिकेशन में। इसी का नाम होता है लिंक फार्मूला, जो यहाँ से आप antenna से भेजते हो कहाँ पे, सैटेलाइट पे, और सैटेलाइट से फिर लेते हो कहाँ पे, अपने antenna पे। तो antenna से सैटेलाइट, सैटेलाइट से antenna जो आता है वे पावर, वो इसी कहानी से आता है, इसी से देखा जाता है। इसको क्या बोला जाता है, पाथ लॉस। क्यों? क्योंकि आर बहुत बड़ा होता है, antenna से लेके सैटेलाइट तक आर क्या होगा, बहुत बड़ा होगा। किसके कंपैरिजन में, लेमडा के कंपैरिजन में। तो इसीलिए हम लोग देखते हैं ये कहानी। इसका नाम क्या होता है, पाथ लॉस होता है।
और 19 नंबर तो हो गया, अब 20 नंबर देखेंगे। 20 नंबर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ये जे देख गया, अब ये फॉर्मूला कोई याद रखेगा तो भैया गया वो, और इसको डिराइव करके देखेगा तो नहीं जाएगा। तो क्या हो जाएगा, पी आर, और क्या हो जाएगा, पी टी और डी टी और D R divide by four pi R by lambda का होल स्क्वायर, और साथ में क्या हो जाएगा, इफिशियंसी से मल्टीप्लाई। इफिशियंसी कितने तरह के होते हैं, दो तरह के इफिशियंसी होते हैं। एक रिसीव antenna पे इफिशियंसी, उसमें हमारा कंडक्टर लॉस का इफिशियंसी, ये कंडक्टर लॉस का रिसीविंग antenna पे इफिशियंसी, और ये ट्रांसमिटिंग antenna पे कंडक्टर लॉस का इफिशियंसी। जी सर। और ये हमारा साथ में क्या हो जाएगा, हमारा हो जाएगा रिफ्लेक्शन के कारण वन माइनस गामा टी का whole square, one minus gamma R का होल स्क्वायर, और ये साथ में पोलराइजेशन लॉस फैक्टर। जी सर। अब कहोगे सर क्या इतना क्वेश्चन में दिया होगा? मे बी। क्या इतना क्वेश्चन में नहीं दिया होगा? मे बी। नहीं दिया होगा तब क्या करेंगे सर? मान लो पोलराइजेशन के बारे में बात नहीं किया, वन ले लो। मान लो रिफ्लेक्शन के बारे में बात नहीं किया, वन ले लो। मान लो रिफ्लेक्शन के बारे में बात नहीं किया, वन ले लो। मान लो इफिशियंसी के बारे में बात नहीं किया, लॉस रेजिस्टेंस के बारे में, वन ले लो। लॉस रेजिस्टेंस के बारे में बात नहीं किया, वन ले लो। गेन के बाद डायरेक्टिविटी के बारे में बात नहीं किया, वन ले लो। तो फॉर्मूला क्या हो गया, P T upon four pi R upon lambda का होल स्क्वायर। मान लो डायरेक्टिविटी दे दिया, लगा दो। मान लो लॉस रेजिस्टेंस और रेडिएशन रेजिस्टेंस दे दिया, लगा दो। मान लो लॉस रेजिस्टेंस रेडिएशन रेजिस्टेंस दे दिया, लगा लो। ट्रांसमिटिंग antenna और रिसीविंग antenna का। मान लो इंपिडेंस दे दिया, गामा निकाल के लगा लो। मान लो आपको इलेक्ट्रिक फील्ड दे दिया, पोलराइजेशन लॉस फैक्टर निकाल के लगा लो। आ गया आपका। जो नहीं दिया वो वन मान लो, जो दिया उसको लेके चलो, काम खत्म। यही तो क्वेश्चन में बोलता है। स्टार्ट करते हैं अब हम लोग क्वेश्चन और देखते हैं कि कितना क्वेश्चन हम लोग बना पाते हैं। एक बार बताइएगा, क्या इतना आप कभी लाइफ में पढ़े थे? कहोगे सर नहीं पढ़े थे। तुम हमेशा antenna पढ़ते होगे, लेकिन इतना आपको नहीं पढ़ाया जाता होगा। फिर आप करते क्या हो सर? कुछ नहीं सर, क्या करेंगे, खोजते रहते हैं, मिलता कुछ है नहीं। खोजते रहते हैं, मिलता कुछ है नहीं। हम भी ये टॉपिक छोड़ सकते थे, बोल देंगे आउट ऑफ सिलेबस, क्या कर लोगे, सही है। रिफ्लेक्शन को वन नहीं पुट करेंगे बाबू, वन गामा को जीरो पुट करेंगे तो हमारा ये वन हो जाएगा। रिफ्लेक्शन को जीरो पुट करेंगे, क्या पुट करेंगे, जीरो।
मैं फिर से बता देता हूँ, रिफ्लेक्शन को जीरो पुट करना, मैच कंडीशन जीरो जीरो हो जाएगा, आ जाएगा जी सर, वन वन आ जाएगा। रिफ्लेक्शन को जीरो पुट करेंगे, ई आर को वन हो जाएगा। चलिए पहला क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन बड़ी डाउटफुल होता है, बोलोगे सर ये क्वेश्चन तभी बताया हो sir, directivity of dipole antenna, directivity of isotropic antenna, क्या लोगे सर? वन लेंगे। डायरेक्टिविटी ऑफ डाइपोल antenna क्या लोगे सर? 1.5 लेंगे। Directivity of half wave dipole antenna, half wave मतलब क्या होता है बाबू? हाफ वेव मतलब होता है लेमडा बाई थ्री, तो हाफ वेव डाइपोल antenna होता है। क्या होता है? हाफ वेव। हाफ वेव मतलब उसका लेंथ क्या होगा सर? लेमडा बाई टू होगा, तो लेंथ लेमडा बाई टू होगा तो उस केस में लेंगे, तो हाफ वेव डाइपोल antenna बोला जाता है इसको। जी सर। अब आपसे सवाल पूछूंगा कि बताइए ये कौन सा antenna है, तो सिंपल डाइपोल antenna लिखा होगा। तो अब ध्यान से मेरी बातें सुनना, क्या दिया है क्वेश्चन में? क्वेश्चन में दिया है कि half wave, lambda by two long मतलब हाफ वेव लिया है। क्या आंसर टिक मारोगे? 1.66, तो यानी 1.66 मारेंगे। कब? गेट में, ध्यान रखना मेरी बातें। और ESE में 1.5 मारना, तो यानी ESE में तुम फार्मूला क्या यूज करोगे डाइपोल antenna का? 1.5। कोई भी डाइपोल antenna हो, आई डोंट केयर, कोई भी डाइपोल antenna हो, आई डोंट केयर, समझे? आई डोंट केयर, केयर नहीं करेंगे किसमें? ESE में। लेकिन गेट में केयर करेंगे। डाइपोल antenna लिखेगा 1.5 लेंगे, हाफ वेव डाइपोल antenna लिखेगा 1.63 या 66, जो भी लेना हो ले लो। तो गेट में आप कंसीडर रखना क्या 1.66, ये बातें ध्यान रखना, दोनों में बड़ी कंफ्यूजन होता है। ESE क्या करता है, किसी भी लोकल ऑथर के बुक को उठा लेता है, पता नहीं कोई बुक आता है जिसमें बहुत सारा क्वेश्चन दिया रहता है antenna का, वो बुक का नाम भूल रहा हूँ मैं। तो उसमें क्या किया गया है, उसमें आपको 1.5 लिया गया हर एक जगह, तो ESE वाला भी 1.5 ले लेता है। हमेशा 1.5 मत लेना, हमेशा 1.5 मत लेना, गेट में अलग अलग लेना। अगर डाइपोल antenna लिखा 1.5, अगर आपको हाफ वेव डाइपोल antenna लिखा 1.63, तो डायरेक्टिविटी का थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। कभी कभी डायरेक्टिविटी नहीं दिया रहता है। आइसोट्रोपिक लिख देगा 1 ले लेना, बाय डिफॉल्ट 1 लेना, बाय डिफॉल्ट 1 ले लेना। तो ये आप समझिएगा बात को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, अब क्वेश्चन हमारा स्टार्ट हो गया। कुछ कुछ नहीं है, कुछ नहीं है मेरे भाई, कुछ भी नहीं है। देखो क्या क्वेश्चन में बोला है, एक antenna है फ्री स्पेस में, इतना पावर क्या कर रहा है, भेज रहा होगा, ट्रांसमिट कर रहा होगा, जो भी कर रहा होगा। When incident electric field is receive कर रहा है इतना पावर, जी सर, इतना इलेक्ट्रिक फील्ड इंसिडेंट हो रहा है। क्या पूछा आपसे? इफेक्टिव एपर्चर एरिया पूछा है, अभी बताया हूँ। क्या मैं बार बार कोशिश करूंगा कि मैं डिराइव कर दूं।
तो यहाँ से हमारा क्या हुआ, वेव गया, गया ना जी सर। और जाने के बाद से यहाँ पे ट्रांसमिटिंग antenna पे वेव पहुंचा जी सर, पहुंचा तो हमारे पास यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंसिडेंट किया। कितना इलेक्ट्रिक फील्ड इंसिडेंट किया सर, ई आर एम एस किया। तो यहाँ पे पावर डेंसिटी क्या होगा sir, sir power density E R M S square होगा डिवाइड बाई ईटा। ये क्या हो जाएगा सर, पावर डेंसिटी हो जाएगा, पावर डेंसिटी हो जाएगा। कौन से antenna पे हो जाएगा सर, रिसीव antenna पे हो जाएगा। अब पावर डेंसिटी आ गया तो सर हमें तो पावर दिया है जी सर, पावर दिया तो डब्ल्यू आर क्या हो जाएगा इस केस में, डब्ल्यू आर हो जाएगा कि पावर डेंसिटी को इफेक्टिव एपर्चर एरिया से मल्टीप्लाई कर देंगे। किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, इफेक्टिव एपर्चर एरिया से। लो भैया डब्ल्यू आर आ गया। हमसे क्या दिया हुआ है, डब्ल्यू आर दिया हुआ है, ई आर एम एस दिया हुआ है, ईटा दिया हुआ है। ईटा तो हवा में 120 पाई होता है, फ्री स्पेस लिख दिया तो ए ई आर निकाल लेंगे। तो ए ई आर का फॉर्मूला क्या लगा देंगे हम लोग, A E R is equal to क्या लिख देंगे हम लोग, A E R is equal to E R W R upon E R M S का होल स्क्वायर अपॉन ईटा लिख देंगे जी सर। तो डब्ल्यू आर कितना दिया है अब निकाल लो यहाँ से फार्मूला से। तो A E R is equal to क्या लगा दोगे, W R two hundred microwatt की ट्वेंटी माइक्रोवाट, टू माइक्रोवाट है तो two into ten to power minus six divide by E R M S. E R M S कितना दिया हुआ है sir, twenty milli volt. Twenty milli volt मतलब twenty into ten to power minus three का होल स्क्वायर, और हवा है तो ईटा वन ट्वेंटी पाई। निकाल लो, क्या होगा सर, ऊपर ले जाओगे माइनस टू है, माइनस फोर हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा, तो two into ten to power minus two हो गया इंटू वन ट्वेंटी पाई और डिवाइड बाई क्या हो जाएगा फोर। ये कट कुट के कितना आ जाएगा टू, और ये सिक्सटी पाई आ जाएगा। सिक्सटी पाई मतलब पॉइंट सिक्स पाई, ये लगभग वन पॉइंट एट मीटर स्क्वायर के आसपास आएगा। वन पॉइंट एट मीटर स्क्वायर है जी सर, सी आंसर है, तो वन पॉइंट एट मीटर के आसपास आएगा। वन पॉइंट एट मीटर के आसपास क्या हो जाएगा, सी हो गया। तो देखो आपको समझना पड़ेगा, क्या समझना पड़ेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड दिया है जी सर, डेंसिटी निकालेंगे। डब्ल्यू आर पूछ रहा है जी सर, इफेक्टिव एपर्चर एरिया से मल्टीप्लाई कर देंगे, खत्म कहानी। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, आगे देखते हैं क्या दिया है बाबू क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, एक किलोमीटर लॉन्ग क्या है, माइक्रोवेव लिंक है, दो antenna यूज कर रहा है, दोनों का गेन दिया हुआ है। द पावर ट्रांसमिटेड बाय पहला antenna पीटी दिया हुआ है, फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है, रिसीव पावर पूछ रहा है। तो हमारे पास क्या क्या पता है सर, सर गेन पता है, जी टी इन डी बी क्या है sir, sir G T in D B हमारा थर्टी डी बी है, जी आर इन डी बी भी क्या है sir, G R in D B भी थर्टी डी बी है, ठीक है सर।
और हमारा पी आर कितना, पी टी कितना है सर? पी टी वन वाट है सर। और पी आर कितना है सर? नहीं पता है सर। फ्रीक्वेंसी कितना है सर? फ्रीक्वेंसी थ्री गीगाहर्ट्ज है सर। एंड फ्री स्पेस है तो वीपी क्या हो जाएगा? सी नॉट के बराबर हो जाएगा सर। और उसके बाद से कितना मीटर लॉन्ग है? आर दे दिया है। डिस्टेंस कितना दिया है? Ten to power three metre दिया हुआ है सर। मीटर में हमेशा देखेंगे, तो निकाल लो। तो एक ही फॉर्मूला होता है इसके लिए, हम डेराइव कर चुके हैं। क्या डेराइव किए हैं बाबू? तो P T is equal to P T is equal to P R is equal to, क्या फॉर्मूला हम लोग देखे थे? P R is equal to P T G T G R divide by four pi R by lambda का होल स्क्वायर। जी सर, ये तो हम लोग देखे हैं। जी सर, अब आसानी से निकाल लेंगे। पी टी वन है, इसको आप इन्वर्स निकालोगे तो क्या हो जाएगा? इसको आप ten log ten G T के बराबर करोगे। जी सर, तो जी टी कितना हो जाएगा सर? सर जी टी हो जाएगा हमारा टेन टू पावर थ्री हो जाएगा सर। टेन लॉग टेन करोगे, टेन से डिवाइड करोगे थ्री, लॉग इनवर्स लोगे टेन टू पावर थ्री, इसका भी वैल्यू कितना आ जाएगा सर? टेन टू पावर थ्री निकाल लेंगे तो टेन टू पावर थ्री हो गया, तो टेन टू पावर थ्री, इसका भी टेन टू पावर थ्री और फोर पाई आर कितना है सर? टेन टू पावर थ्री है। और लेमडा क्या है सर? तो लेमडा निकाल लेंगे। एफ पता है, वीपी पता है, तो लेमडा आ जाएगा। लेमडा कितना हो जाएगा सर? लेमडा हो जाएगा हमारा वीपी अपॉन एफ। तो वीपी अपॉन एफ क्या हो जाएगा? Three into ten to power eight और थ्री गीगा हर्ट्ज है तो three into ten to power nine, one by ten आ जाएगा सर लेमडा, वन बाई टेन आ जाएगा। चलिए वन बाई टेन ले लेते हैं, तो लेमडा हमारा वन बाई टेन का होल स्क्वायर हो जाएगा। कितना आ जाएगा भाई? तो ten to power minus two आ जाएगा, divide by sixteen pi square हो जाएगा। ये हो जाएगा, वैल्यू निकाल लो। कैलकुलेशन करना चाहो तो कैलकुलेशन कर सकते हो, मैथमेटिक्स करना चाहो मैथमेटिक्स कर सकते हो। तो कैलकुलेशन में हवा में भी कर सकता हूँ। पाई स्क्वायर का वैल्यू क्या आता है? टेन होता है, ten to power minus three, one by sixteen है, कर लो, आंसर निकल जाएगा। ऐसे डिवाइड करके भी निकाल सकते हो। तो वन बाई सिक्सटीन कितना होता है सर? वन बाई सिक्सटीन कितना होता है सर? तो one divide by sixteen, point six two zero six two five होता है। तो six point two five into ten to power minus five watt हो जाएगा, यानी sixty two point five micro watt हो जाएगा। आ गया answer sixty two point five microwatt, exact answer आ जाएगा, या सिक्स पॉइंट समथिंग आएगा। देख लीजिए sixty two point five microwatt, sixty three point four है, वही ले लो।
सी। क्या हो जाएगा? सी। फॉर्मूला लगा दिया। कोई भी फॉर्मूला बेस्ड सवाल नहीं आएगा तो बताना। चलिए आगे देखते हैं। फिर से क्या दिया है बाबू? ट्रांसमिटिंग antenna दिया है। कितना दिया है? दो सौ इक्यावन वाट। जी सर। ट्रांसमिटिंग दिया है। जी सर। आइसोट्रोपिकली दिया है। जी सर, ध्यान देना। यानी हमारा पीटी दिया हुआ है। कितना है पीटी सर? दो सौ इक्यावन वाट। और आइसोट्रोपिकली मतलब डी टी वन है sir. Receiving antenna located hundred metre away, यानी आर का वैल्यू हंड्रेड मीटर दिया हुआ है। From the transmitting antenna effective aperture area 500 centimetre square. Transmitting antenna का कितना है बाबू? इफेक्टिव एपर्चर एरिया 500 मीटर स्क्वायर है, यानी एईटी कितना है सर? एईटी है सर 500 मीटर स्क्वायर, 500 सेंटीमीटर स्क्वायर। जी सर। फिर क्या बोल रहा है? The total power receive by the antenna. Antenna से कितना पावर हमारा रिसीव होगा? <clears throat> Antenna से हमारा कितना पावर रिसीव होगा? Transmitting away from the transmitting antenna. ठीक है, अब हम लोग से क्या पूछा है? टोटल पावर कितना रिसीव होगा। यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। द रिसीविंग antenna है, रिसीविंग antenna का दिया है। जी सर, ए ई आर। अब हमको आसान है निकालना, बहुत आसान है। क्या? तो हम पहले निकालेंगे पावर डेंसिटी। पावर डेंसिटी क्या हो जाएगा? P T upon four pi R square. और ये आइसोट्रोपिक का होता है पावर डेंसिटी। जी सर। और इसको किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? इफेक्टिव एपर्चर एरिया से। इफेक्टिव एपर्चर एरिया से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा? रिसीव पावर आ जाएगा सर। आगे रिसीव पावर। तो receive power density into effective aperture area receive power के बराबर हो जाएगा। आ गया। तो रिसीव पावर क्या हो जाएगा हमारा? पी आर या डब्ल्यू आर लिख दो तो कितना हो जाएगा? पी टी दिया हुआ है जी सर, दो सौ इक्यावन दिया हुआ है, दो सौ इक्यावन, four pi R square. R कितना दिया है? हंड्रेड का होल स्क्वायर। और ए ई आर कितना दिया है? पाँच सौ सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी ten to power minus four metre में कन्वर्ट करके रखना। अब कैलकुलेट कर लो, जो भी आंसर आएगा वो आ जाएगा। Ten to power minus four ऊपर जाएगा तो ten to power minus eight हो जाएगा, ten to power minus six हो जाएगा, और ये आ जाएगा दो सौ इक्यावन इंटू पाँच divide by sixteen pi square. तो दो सौ इक्यावन अपॉन इंटू पाँच divide by sixteen pi square into ten to power minus six watt. निकाल लो।
वैल्यू निकाल लो, क्या हो जाएगा हमारा दो सौ इक्यावन इंटू पाँच divide by sixteen divide by pi square, seven point nine four. कुछ गड़बड़ तो नहीं किया है ना? कैलकुलेशन तो उतना ही आ रहा है, देख लीजिए। अच्छा, फोर पाई आर का होल स्क्वायर कर दिया हूँ, फोर पाई हंड्रेड का होल स्क्वायर होगा, तो ten to power minus six हो जाएगा। दो सौ इक्यावन into five divide by four divide by pi, ninety nine point eight six nine microwatt, ninety nine point eight six nine microwatt. D is the answer. Answer हो जाएगा डी। कुछ नहीं करना था भाई, ट्रांसमिटेड पावर डेंसिटी निकाल लिए और डेंसिटी को इफेक्टिव एपर्चर एरिया से मल्टीप्लाई कर देंगे, रिसीव पावर निकल जाएगा, आसान है। Person with a receiver is five kilometre away from the transmitter. Transmitter से पाँच किलोमीटर अवे है तो एक हमारा रिसीवर है। What is the distance that person move from further to detect three dB decrease in the signal strength? जो सिग्नल मिल रहा है उसके में तीन डीबी का डिक्रीज हो तो कितना डिस्टेंस वो ट्रेवल करे, बस यही पूछना चाह रहा है। तो जो हमारा रिसीव पावर होता है वो क्या होता है, हमारा रिसीव पावर जो होता है वो हमारा होता है transmitted power divide by four pi R square, ji sir, into directivity into A E R, यही होता है ना सर? जी सर। या डब्ल्यू आर में लिखना चाहते हो डब्ल्यू आर में लिख सकते हो। तो डब्ल्यू आर जो होता है वो क्या होता है, W T into D T divide by four pi R square into A E R होता है, जी सर। तो अगर मैं पूछूँ डब्ल्यू आर आर के कैसे प्रोपोर्शनल है सर, तो वन बाई आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, यानी W R is inversely proportional to one by R square, ठीक है सर।
अब क्या बोल रहा है सर कि यहाँ पे एक antenna है, क्या है? antenna है, और यहाँ पे क्या है? एक इंसान है। कितने किलोमीटर की दूरी पे है सर? सर पाँच किलोमीटर की दूरी पे है। कितना पावर रिसीव कर रहा है sir? Sir W R receive कर रहा है। फिर ये क्या किया इंसान, इधर घूम गया। घूमने के बाद से क्या किया भैया, फिर यहाँ पे पावर देखा गया। कितना पावर देखा गया? डब्ल्यू आर बाई टू देखा गया। थ्री डी बी का डिक्रीज देखना है, थ्री डी बी डिक्रीज होना मतलब हाफ हो जाना, तो डब्ल्यू आर बाई टू हो गया सर। और यहाँ पे ये डिस्टेंस कितना मूव किया sir? Sir D distance move किया है, फाइव किलोमीटर में डी डिस्टेंस मूव किया है। तो हमारा हमारा कितना हो गया है sir? W R by two हो गया है। तो हम क्या निकालना चाहते हैं? ये डी डिस्टेंस निकालना चाहते हैं। तो पहले वाले के लिए डिस्टेंस कितना है सर? फाइव किलोमीटर। दूसरे वाले के लिए डिस्टेंस कितना है sir? Five kilometre plus D निकाल लोगे, ठीक है, तो यहाँ से निकाल सकते हो। तो क्या होगा हमारा, ध्यान से सुनो, तो डब्ल्यू आर क्या होगा? W R one divide by W R two किसके बराबर हो जाएगा सर? तो R two divide by R one का होल स्क्वायर हो जाएगा। R two divide by R one का होल स्क्वायर हो जाएगा। Are to जानते हो कितना है? जी सर। Are to कितना है सर? मान लो इसको आर मान लेता हूँ कुछ देर के लिए, तो आर प्लस डी है और आर वन आर है, तो हमारा R two R plus D है और आर वन हमारा आर है, तो आर से हो जाएगा। होल स्क्वायर आ जाएगा क्या? जी सर। डब्ल्यू आर वन कितना है सर? डब्ल्यू आर वन ही रहेगा। और डब्ल्यू आर टू कितना है sir? W R two by two हो जाएगा और आर प्लस डी का होल स्क्वायर अपॉन डी का होल स्क्वायर हो जाएगा सर। यहाँ से क्या आएगा सर? आर प्लस डी और divide by R is equal to root two हो जाएगा। तो यानी हमारा निकल जाएगा R plus D is equal to root two R हो जाएगा। यानी हमारा डी का वैल्यू कितना हो जाएगा? Root two minus one into R हो जाएगा। अब रूट टू माइनस वन कितना किलोमीटर दिया है? पाँच हजार मीटर दिया है। मल्टीप्लाई कर दो आंसर आ जाएगा। मल्टीप्लाई कर दो आंसर आ जाएगा। तो निकाल लेते हैं मल्टीप्लाई करके। मल्टीप्लाई करेंगे तो टू का अंडर रूट क्या होगा? Under root two is equal to minus one और क्या हो जाएगा? Into five thousand. Five thousand कितना हो जाएगा sir? Two point zero seven one. तो two point two zero seven one metre हो जाएगा। टू जीरो सेवन वन मीटर आ गया। निकाल लो आंसर आ गया। आंसर क्या हो जाएगा? Two zero seven zero. बहुत आसान सा सवाल आता है, बस आपको दिमाग लगाना है, प्रैक्टिस करना है। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना हो जाएगा।
जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही अच्छा हो जाएगा। अगर तुम सोच रहे हो कि नहीं सर ये प्रैक्टिस नहीं करेंगे नहीं होगा, तो सबके लिए टफ है, तुम्हारे लिए भी टफ है, छोड़ के चले जाओ, छोड़ के जाना बेस्ट ऑप्शन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये क्वेश्चन खूब पूछा है, सब गेट के सवाल है बाबू, तो आप जितना ज़्यादा इसको प्रैक्टिस कर लोगे, इस क्वेश्चन सीरीज को इसको देख लोगे, उतना ही अच्छा हो जाएगा। सर और क्वेश्चन सीरीज होगा? होगा, देखेंगे। चलो क्या दिया है बाबू, एक antenna है radiating in free space, electric field कितने डिस्टेंस पे दिया है, एक किलोमीटर पे। फिर से वही सवाल, इलेक्ट्रिक फील्ड दे दिया एक किलोमीटर पे, जी सर। और इंट्रिंसिक इंपीडेंस फ्री स्पेस का कितना दिया है, 120 पाई दिया हुआ है। पूछ रहा है magnitude of average power density of antenna at a distance of two kilometre. तो पावर डेंसिटी पूछ रहा है हमारा कहाँ पे, टू किलोमीटर पे। तो यानी इलेक्ट्रिक फील्ड एक किलोमीटर पे दिया हुआ है, इलेक्ट्रिक फील्ड दो किलोमीटर पे निकाल लेंगे और फिर हम उसका पावर डेंसिटी निकाल लेंगे E R M S square upon eta करके, हो गया काम खत्म। तो जो हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो क्या होता है, किसके प्रोपोर्शनल होता है बाबू, तो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है अंडर रूट क्या होता है, W T, thirty into W T into D T divide by R होता है सर, जी सर। तो इलेक्ट्रिक फील्ड किसके प्रोपोर्शनल होता है, आर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो आर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया, यानी E is inversely proportional to R. अब हमें इलेक्ट्रिक फील्ड पे आर वन पे दिया है, are to पे पूछ रहा है, तो E one upon E two upon E one क्या हो जाएगा, E two upon E one हो जाएगा R one upon R two. E two कितना है हम लोग को नहीं पता, आर ई वन कितना है पता है, और are to कितना है टू किलोमीटर, आर वन कितना है वन किलोमीटर, तो वन किलोमीटर और डिवाइड बाई टू किलोमीटर। यहां से तुम क्या निकाल लोगे, ई टू का वैल्यू, ई टू का वैल्यू क्या हो जाएगा, ई वन बाई टू हो जाएगा, ई वन बाई टू हो गया। ई वन कितना दिया है, बारह मिली वोल्ट पर मीटर, यानी ई टू कितना हो जाएगा, छः मिली वोल्ट पर मीटर। तो ई टू हो गया हमारा सिक्स मिली वोल्ट पर मीटर। अब हमें क्या दिया, ये आरएमएस वैल्यू दिया है, कुछ और दिया है। जब भी इलेक्ट्रिक फील्ड में कुछ ना लिखा हो तो क्या मान के चलोगे, उसे आरएमएस मान मान के चलना। antenna में क्या मान के चलोगे, एम्पलीट्यूड मान के चलना। मेरी बातें ध्यान रखना। जब भी इलेक्ट्रिक फील्ड दिया हो antenna में, केवल antenna में, तो क्या मान के चलोगे आप, antenna में या EMT में कहीं भी एम्पलीट्यूड सिंपल दिया हो तो उसे एम्पलीट्यूड मान के चलना। जब आरएमएस ब्रैकेट में लिख देता आरएमएस मान के चलता, आरएमएस नहीं लिखा है तो हम इसको एम्पलीट्यूड मान के चलेंगे। तो यहाँ पे हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या मान के चल रहे हैं, एम्पलीट्यूड मान के चल रहे हैं। तो पावर डेंसिटी क्या होता है हम लोग को, पावर डेंसिटी होता है जो, वो होता है हमारा डेंसिटी। पावर डेंसिटी क्या होता है, E R M S square upon eta होता है।
E R M S square upon eta या E naught square upon two eta होता है। ई नॉट हमें पता है कितना है, six milli volt, six into ten power minus three का whole square divide by two, eta one twenty pi. क्यों हमने ऐसा लिया? क्योंकि हमें स्टैंडर्ड यूनिट में लेके चलना है, वाट पर मीटर स्क्वायर आ गया। अब उसके बाद से हम लोग सॉल्व कर लेंगे। किसमें पूछा है क्वेश्चन? क्वेश्चन शायद नैनो वाट में पूछा है, बहुत ही आसान है, टेन टू पावर नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे, नैनो वाट में देखना है तो नैनो वाट में ten to power minus nine से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा छत्तीस, और हज़ार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो छत्तीस हज़ार divide by two forty pi हो जाएगा। तो ये हमारा क्या आ गया, ये हम लोग को वैल्यू आ गया। तो कितना आ जाएगा टू फोर्टी पाई, और ये यूनिट क्या हो जाएगा nano watt per metre square. आ गया सर वैल्यू। अब छत्तीस स्क्वायर को टू और टू फोर्टी फाइव से डिवाइड कर दो, आंसर आ जाएगा। गेट का क्वेश्चन है ये भी, तो छत्तीस हजार divide by two forty pi divide by pi कितना हो जाएगा forty seven point seven five, forty seven point seven five. छत्तीस हजार को डिवाइड करेंगे, देख लेता हूँ शायद मैं गलती तो नहीं कर दिया ना, नहीं, नैनो वाट में देखें हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे, ten to power minus six बाहर आ जाएगा तब माइक्रो में होगा, और नैनो में करना है तो हज़ार से मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा। आंसर आपने निकाल लिया। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है सर? अगला क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है एक हाफ वेव डाइपोल है। कौन सा डाइपोल है? हाफ वेव डाइपोल है। ये किसका क्वेश्चन है सर? EAC का क्वेश्चन है, पहले ही बता देता हूँ किसका क्वेश्चन है, EAC का। तो EAC का है तो यानी आप हाफ वेव डाइपोल दिया तो कितना लोगे आप उसका वैल्यू? हाफ वेव डाइपोल हो चाहे कोई भी डाइपोल हो, आप कितना वैल्यू लोगे? 1.5 ही लेना। कितना लेना? 1.5। ध्यान रखना, क्योंकि आपको EAC में कुछ भी लिखा हो, ध्यान से सुनना मेरी बात है, EAC में कुछ भी लिखा हो आप डाइपोल antenna का कितना लोगे? 1.5 लोगे। तो यहाँ पे हमने 1.5 लिया, ठीक है। तो डाइपोल antenna का डायरेक्टिविटी कितना लेंगे? 1.5। ऑपरेट साइट 30 मेगाहर्ट्ज, यानी फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है, तो डी टी 1.5 दिया हुआ है। फ्रीक्वेंसी हमारा कितना दिया है? 30 मेगाहर्ट्ज दिया हुआ है जी सर। उसके बाद से क्या बोला है? Has a maximum directive gain. कितना डायरेक्टिव गेन है? 1.5, जो लिया हूँ वही लिया है। The a plane wave carrying pi watt of power per, per meter square is incident on the, क्या बोला है?
A plane wave carrying pi watt of power per meter square is incident on the antenna, यानी पावर डेंसिटी दिया हुआ है। पावर डेंसिटी कितना दिया है? पावर डेंसिटी हम लोग को दिया हुआ है pi watt per meter square, pi watt per meter square, ठीक है। Is incident on the antenna. Assuming that the antenna is 100% efficient, the receive power will be, तो रिसीव पावर पूछ रहा है, तो ये जो हमारा दिया हुआ है, सॉरी ये हमारा डी आर दिया हुआ है, हाफ वेव डाइपोल antenna है तो डी आर दिया हुआ है 1.5। अब यहाँ से तुम्हें निकालना है क्या, रिसीव पावर। पावर डेंसिटी दे दिया जी सर, डी आर दे दिया जी सर, ए ई आर निकाल लोगे जी सर, हो गया काम खत्म। तो हमें ए ई आर निकालना है, तो सबसे पहले हम लेमडा निकालेंगे। लेमडा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, बी पी अपॉन एफ हो जाएगा। बी पी कितना है, three into ten to power eight, और एफ भी कितना है, three into ten to power eight. कितना प्यारा आंसर है, 1 मीटर आ गया सर लेमडा। कितना आ गया, 1 metre. Lambda one three into ten to power seven, तो ये हमारा कितना आ जाएगा, 10 मीटर आ जाएगा, तब भी प्यारा है। फिर हम लोग ए ई आर निकाल लेंगे। ए ई आर क्या होता है हमारा, ए ई आर होता है lambda square by four pi into क्या होता है हमारा, इंटू डी आर होता है। तो lambda square by four pi into D R कर दिए, तो 10 का square D R 1.5 divide by four pi, कितना आ जाएगा इसका वैल्यू, इसका वैल्यू आ जाएगा एक सौ पचास बटा फोर। एक सौ पचास को 2 से डिवाइड करोगे तो क्या हो जाएगा, 75। तो 75 बटा कितना आ जाएगा हमारा, 75 बाई टू पाई आ जाएगा ए आर मीटर स्क्वायर में। अब हमें डेंसिटी दिया हुआ है, एरिया दिया हुआ है, रिसीव पावर आराम से निकाल लेंगे। तो रिसीव पावर क्या हो जाएगा हमारा, पावर डेंसिटी इंटू एरिया। तो पावर डेंसिटी पाई है और हमारा एरिया कितना है, 75 बाई टू पाई। अब पाई पाई क्या हो जाएगा, कैंसिल, तो हो जाएगा 37.5 watt, 37.5 watt. Answer D. Calculation एकदम सिंपल है, बस आपको पॉइंट्स को समझ के बनाना है, बहुत इजी क्वेश्चंस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्या दिया क्वेश्चंस में। एक ट्रांसमीटर है, कहाँ पर रिसीव कर रहा है, फ्री स्पेस में रेडिएट कर रहा है। मीन पावर कितना है, पी वाट है, uniformly in all direction at a distance D. क्या बोला है, specify far from the source, all direction में यूनिफॉर्मली है, मतलब कौन सा antenna है ये, आइसोट्रॉपिक antenna है। यूनिफॉर्म होगा सारे डायरेक्शन में तो कौन सा antenna उसे बोलेंगे हम लोग, आइसोट्रॉपिक antenna बोलते हैं। चलो, at a distance d significantly far from the source, in order that to radiate a field considered as a plane, the electric field is considered as a plane. क्या बोला है बाबू, The electric field E should be at point P. P point पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ रहा है। आसान सा क्वेश्चन है। क्या बोला है हमसे? तो डी डिस्टेंस दे दिया है, और डी डिस्टेंस देने के बाद से electric field at point P पे पूछ रहा है। तो हमारा पावर दे दिया है, जी सर। हमारा डिस्टेंस दे दिया है, जी सर। तो डब्ल्यू टी क्या होता है हमारा, ई क्या होता है, ई आर एम एस। आप लोग को बताया होगा ई आर एम एस क्या होता है हम लोग को, थर्टी और W T into D T divide by R, ji sir. अब यहाँ पे डब थर्टी, पावर कितना दे दिया हम लोग को सर, पी दे दिया है, डायरेक्टिविटी वन है और डिवाइड बाई आर डी के बराबर है। तो यानी इलेक्ट्रिक फील्ड किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, under root P by D के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। ये डायग्राम इसका कोई काम का नहीं है, गलती से इसमें लग गया, ये डायग्राम कोई काम का नहीं है। तो पावर दिया हुआ है आपको, डिस्टेंस दिया हुआ है, तो under root P by D हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, under root P by D, answer D हो जाएगा। डायरेक्टिविटी वन क्यों ले लिया, क्योंकि सारे डायरेक्शन में यूनिफॉर्म लिया है, तो under root P by D ले लेंगे, ठीक है जी सर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है बाबू, एक हाफ वेव डायपोल दिया है, हंड्रेड मेगाहर्ट्ज फ्री वाट, रेडिएट्स a power of thousand watt, field strength at a distance one point one zero kilometre, direction of maximum radiation. कौन सा डायपोल दे दिया है sir, half wave dipole antenna दे दिया है। क्वेश्चन किसका है सर, ESC का है। मैं पहले ही बता देता हूँ किसका क्वेश्चन है, ESC का। अब आपसे क्या पूछा है, एक सौ एक किलोमीटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड पूछा होगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला क्या होता है हम लोग को, E R M S is equal to under root thirty into W T into D T divide by R. Thirty, W T कितना है सर हम लोग को, डब्ल्यू टी हमारा है कितना है, thousand watt, ten to power three, और डायरेक्टिविटी कितना ले लेंगे, वन पॉइंट फाइव, और डिस्टेंस कितना ले लेंगे सर, वन जीरो वन किलोमीटर, तो one zero one into ten to power three ले लेंगे। अब इसका वैल्यू आप कैलकुलेट कर लो, ई आर एम एस आ जाएगा। तो ई आर एम एस का वैल्यू क्या हो जाएगा हम लोग को, ई आर एम एस का वैल्यू हम लोग को क्या हो जाएगा, तो चलिए निकाल लेते हैं। Thirty into thousand into one point five और इसका अंडर रूट कर देंगे आंसर का, और डिवाइड बाई एक सौ एक, तो ये आ जाएगा टू पॉइंट वन मिली वोल्ट, तो two point one milli volt पर मीटर हो जाएगा। तो two point one two one two भी ले सकते हो। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी। आंसर क्या हो जाएगा, बी।
बस वही है बाबू, फॉर्मूला से बाहर आता ही नहीं है मेरे, फॉर्मूला से बाहर क्वेश्चन आता ही नहीं है। मैं बोल रहा हूँ बार बार क्वेश्चन प्रैक्टिस करवा दे रहा हूँ ताकि तो आप क्वेश्चन भी बना लो और फॉर्मूला भी देख लो, तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं होगी, कभी भी दिक्कत नहीं होने वाली है। अब आप सोचोगे कि सोनू सर कुछ ऐसा जादू चला दे कि antenna आ जाए, नहीं होगा बाबू, मेहनत तो करना पड़ेगा सोनू सर के साथ सीखना है तो। तो ये मेहनत हम करा रहे हैं। देखो ESC का भी क्वेश्चन लिए हैं, गेट का क्वेश्चन लिए हैं, आप बनाओ, बेस्ट बनाओ, एक बार पढ़ो, दो बार पढ़ो, तीन बार पढ़ो, रिकॉर्डेड लेक्चर आपके पास अवेलेबल होगा ही। जिनको समझ में आ रहा पढ़े अभी, नहीं तो रिकॉर्डेड में दो बार, तीन बार, चार बार देखे और उसके बाद से पढ़ के देखे। हमको यहाँ से चाहिए रैंक, हमको यहाँ से चाहिए सिलेक्शन, तो वो करने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। और आप सोचोगे कि बिना सिलेक्शन का काम हो जाए, नहीं हो पाएगा। थोड़ा थोड़ा क्या कॉन्फिडेंस आना ही आना है, इतना तो लोगों को नहीं आता जो टीचर पढ़ाते हैं। <laughs> बहुत सारे टीचर तो ऐसे भी है ना, ऐसे नहीं है ना कि हम ही लोग दो चार आदमी हैं, बहुत सारे टीचर हैं EMT पढ़ाने वाले। कम से कम इंडिया में अभी कोचिंग के फील्ड में दस पंद्रह टीचर होंगे या बीस टीचर होंगे, बीस में से तो दस को आता ही नहीं होगा, पंद्रह को। कहानी क्या रच रहा है। डायरेक्टिव गेन दिया हुआ antenna का, जी सर थर्टी डीबी दिया हुआ। antenna कितना रेडिएट कर रहा है, सेवन पॉइंट फाइव किलोवाट रेडिएट कर रहा है। पावर डेंसिटी कहाँ पे पूछ रहा है, चालीस किलोमीटर पे पूछ रहा है। देखो आसान सा क्वेश्चन है, फिर से वही क्वेश्चन। पावर दे दिया है क्या, जी सर। डायरेक्टिविटी दे दिया है क्या, जी सर। डिस्टेंस पूछ दे दिया है क्या, जी सर। पावर डेंसिटी पूछ रहा है, क्या सवाल बना भाई। तो पावर डेंसिटी क्या होता है भाई, power density is equal to होता है हमारा, power density is equal to होता है हमारा, क्या होता है power density is equal to, power density is equal to होता है हमारा, रुक जाओ, ये भी कभी कभी साथ मेरे साथ खेला खेलता है। Power density is equal to, लोग रेडिएशन पैटर्न के पीछे मरते, मैं इसके पीछे मरता हूँ, क्योंकि इससे क्वेश्चन हमेशा आएगा और वो बेसिक सा क्वेश्चन आएगा और हम बना के आएँगे। रेडिएशन पैटर्न तो बहुत लोग बनाएँगे, बहुत लोग नहीं बना पाएँगे, वो हो जाता है। थर्टी डीबी दिया है तो thirty dB is equal to क्या हो जाएगा, टेन लॉग टेन और क्या हो जाएगा डी। तो डी टी क्या हो जाएगा हम लोग को, डी टी आ जाएगा हम लोग को टेन टू पावर थ्री हजार और डिस्टेंस चालीस किलोमीटर। तो W T D T upon four pi R square. W T कितना है सेवेंटी फाइव हंड्रेड, डी टी कितना है थाउजेंड और divide by four pi, distance कितना है चालीस kilometre, forty into ten to power three का होल स्क्वायर। इसे आप डिवाइड करके आंसर ला सकते हो, ten to power five, ten to power four, देख लो आंसर आ गया होगा। आ, ये है, ये आंसर है, पचहत्तर इंटू इतना थाउजेंड इतना, डायरेक्ट केवल फार्मूला में पुट करना था, आंसर लाना था, कैलकुलेशन भी नहीं करना इसमें, कैलकुलेशन भी नहीं करना। <laughs> इस क्वेश्चन के लिए वो इतना बड़ा फार्मूला बताया। ये जब क्वेश्चन आया मैं बहुत खुश हुआ, क्योंकि मैं जानता था वही बच्चा बना के आएगा जो बच्चा मेरे से पढ़ा होगा। इस क्वेश्चन को देख रहे हो कितना बड़ा क्वेश्चन दे दिया है, कुछ नहीं, लुचू पुचू है, फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन एकदम formula, pure formula based question है। इस क्वेश्चन को गेट में दिया। अब आप सोचो इतना बड़ा क्वेश्चन देख के कोई स्टूडेंट बनाएगा? नहीं बनाएगा। और जो स्टूडेंट मेरे से पढ़ा था पैसेंस के साथ पढ़ा होगा वो आराम से बना लिया होगा। जिसने भी मेरे से पढ़ाई सोचा होगा कि हाँ हम फ्रेश फार्मूला पढ़ा है, एकदम बेस्ट क्वेश्चन ये बना था जिस दिन बना था ये। क्या क्वेश्चन में पूछा है देखो, देखते हैं क्या दे सकता है इसमें। क्या बोला है, दो लॉसलेस है, लॉसलेस मतलब लॉसलेस हमारा काम का है। डिस्टेंस दिया हुआ है, जी सर डिस्टेंस कितना दिया हुआ है, 200 लेमडा। लॉसलेस दिया और डिस्टेंस दिया हुआ है, तो लॉसलेस हम पहले लिखेंगे, पॉइंट हम लोग नोट करते जाएंगे। लॉसलेस are दो टू हंड्रेड लेमडा दिया हुआ है, जी sir. The amplitude reflection coefficient at the terminal of transmitting and receiving antenna. Transmitting पे रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट 0.15, रिसीविंग पे रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट 0.18। तो ट्रांसमिटिंग पे और रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट दे दिया है 0.15, और रिसीविंग पे भी हमें रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट दे दिया है 0.18। तो ट्रांसमिटिंग और रिसीविंग पे रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट आ गया, जी सर। अब अगला क्वेश्चन क्या है, अगला point, the maximum directivity of the transmitting and receiving antenna 18 dB and 22 dB, यानी मैक्सिमम क्या दे दिया है, डायरेक्टिविटी दे दिया है। पहला किसका दिया है, ट्रांसमिटिंग antenna का, दूसरा रिसीविंग antenna का। ट्रांसमिटिंग antenna का 18 डीबी, रिसीविंग antenna का 22 डीबी, तो आ जाएंगे। तो ट्रांसमिटिंग antenna का 18 डीबी दिया हुआ है, रिसीविंग antenna का 22 डीबी दिया हुआ है, जी सर। फिर क्या बोला है, assuming the, the input power, क्या बोला है, assuming that the input power in the lossless transmission, lossless transmission, यहां भी लॉसलेस लिख दिया है, जी sir. Connected to antenna is 2 watt, मतलब जो हमारा इनपुट पावर जा रहा है antenna के पास वो लॉसलेस जा रहा है, मतलब हमारा कंडक्टर लॉस और डायलेक्ट्रिक लॉस जीरो है। तो हमारा यहाँ पे केवल क्या है, हमारा पीटी हमारा दिया हुआ है 2 वाट दिया हुआ है, जी सर।
पीटी टू वाट दिया है, फिर क्या बोला है, the antenna is perfectly align. Perfectly align मतलब पोलराइजेशन लॉस फैक्टर वन हो गया, मतलब पोलराइज सेम डायरेक्शन में है, perfectly align and polarisation matched, साथ में पोलराइजेशन क्या है, मैच्ड है। पोलराइजेशन मैच है यानी पीएलएफ क्या है, सेम है, मतलब पीएलएफ वन है, तो पीएलएफ हमारा क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। जी सर। उसके बाद से क्या पूछा है, मिली वाट में बताइए कितना पावर डिलीवर होगा, मिली वाट में बताइए कितना पावर डिलीवर होगा, खत्म कहानी। तो पीआर पूछ रहा है मिली वाट में, क्या फॉर्मूला होता है, पीटी डीटी और क्या होता है हमारा पीटी डीटी और डीआर। तो PT DT DR four hundred R by lambda का होल स्क्वायर। यस सर। फिर क्या होता है बाबू, E C D T E R T E C D R E R R and P L F होता है। जी सर। पीएलएफ कितना दिया है सर, वन दिया हुआ है, ई सी डी आर वन है, ई सी डी टी वन है, लॉसलेस के कारण, लॉसलेस के कारण E C D T E C D R क्या है, वन है, सही है। अब उसके बाद से क्या है हमारा, उसके बाद से हमारा रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट पता करना है। तो रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट से हम लोग ई आर टी निकाल लेंगे, रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट से हम लोग ई टी आर निकाल लेंगे और हम लोग को डायरेक्टिविटी भी निकाल लेंगे। जी सर। तो यहाँ से देख सकते हैं, तो P R is equal to क्या हो जाएगा, पी टी, पी टी कितना है दो, डी टी कितना है सर हम लोग को, डी टी है अठारह डी बी यानी ten to power one point eight, और दूसरा कितना है ten to power two point two divide by four pi. R कितना दिया है सर, टू हंड्रेड लेमडा, आर हमारा टू हंड्रेड लेमडा है, डिवाइड बाई लेमडा का whole square, gamma R one minus point one five का whole square and one minus point one eight का होल स्क्वायर हो जाएगा। देखो आसानी से पूरा फॉर्मूला लगा के हम निकाल सकते हैं, एकदम सिंपल है मेरे भाई, सिंपल। तो ये क्या हो जाएगा, टेन टू पावर फोर हो जाएगा, लेमडा लेमडा कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, टेन टू पावर एट ऊपर जाएगा, फोर ऊपर गया तो माइनस फोर आ जाएगा। जी सर, चार दूनी का आठ, आठ अठाई चौंसठ, तो एक बटा बत्तीस into ten to power minus four into one minus point one five, और ये फोर पाई होता है ना।
तो कितना हो जाएगा बाबू, ये हो जाएगा हमारा टेन टू पावर फोर हो जाएगा, तो फोर फोर कट जाएगा जी सर, ये हो जाएगा फोर पाई, टू टू कट गया, सोलह, सोलह दूनी का बत्तीस दूनी का चौंसठ, चौंसठ पाई स्क्वायर हो जाएगा one by thirty two pi square into one one minus point two two five, zero two two five, zero two two five and अठारह का स्क्वायर देख लेते कितना होता है। अठारह का स्क्वायर मुझे भी याद नहीं है, आप लोगों को याद होगा शायद। तो पॉइंट वन एट का square point zero three two four, zero three two four. अब यहाँ से डाटा निकाल लो, तो ये तो ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं क्योंकि वन के आसपास आएगा जी sir. One by thirty two pi कर लो तो thousand divide by thirty two divide by pi divide by pi three point one six, three point one six into into point nine seven two five, nine seven, nine seven seven five into ninety six sixty six, seventy six, ninety six seventy six. तो ये आपका आ गया, कितना आ गया, point two nine nine milli watt में आ जाएगा। आ गया, एकदम एग्जैक्ट आंसर लाया मैंने, थ्री मिली वाट आंसर होगा एग्जैक्ट। टिक मार देता है स्टूडेंट, निकल जाता अपना। कितना प्यारा क्वेश्चन था कि मतलब ये मजेदार क्वेश्चन था, जितना भी क्वेश्चन पढ़ा है सबसे मजेदार था ये। चलिए आगे देखते हैं, फिर हम लोग क्या देखेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या बोला है, consider, consider a wireless communication link between transmitter and receiver located in free space with finite and strictly positive capacity. If the effective aperture area of transmitting and receiving antenna and the distance between them are all are double, then everything else remains unchanged. The maximum capacity of wireless link. Maximum capacity मतलब वही रिसीव पावर की बात बोल रहा है, तो वो रिसीव पावर क्या हो जाएगा, PT। तो WR क्या हो जाता है हमारा, WR जो होता है वो हो जाता है हमारा WT into AER into AET divide by R square lambda square हो जाता है। जी सर, तो क्या बोला है? Consider a wireless communication link between transmitter and receiver located in free space with finite and strictly positive capacity. If the effective aperture area of transmitter and receiving antenna and the distance between them are or are double, तो आप किसको डबल कर रहा है? एरिया ट्रांसमिटिंग antenna का, एरिया रिसीविंग antenna का, और डिस्टेंस बिटवीन देम। तो ए ई टी को क्या कर रहा है सर? डबल कर रहा है, ए ई आर डबल हो रहा है, ए ई टी डबल हो रहा है और आर भी डबल हो रहा है, हो गया। तो इसको टू टाइम्स करोगे, two times two times four times, और इसको भी टू टाइम्स करोगे तो नीचे भी फोर टाइम्स, तो four times divided by four times कितना हो जाएगा? सेम हो जाएगा, यानी हमारा डब्ल्यू आर क्या रहेगा? सेम रहेगा। तो अगर इसको टू टाइम्स किए, इसको टू टाइम्स, तो फोर टाइम्स हो गया ऊपर, और नीचे टू टाइम्स किए तो फोर टाइम्स से डिवाइड हो गया, तो यानी हमारा क्या हो गया? सेम। आंसर क्या हो जाएगा? सी। आंसर क्या हो जाएगा? सी। खत्म। तो बस इसको जिसने बना लिया, दिमाग लगाया, तो देखो ये आराम से इससे बन जाएगा। इफेक्टिव एपर्चर एरिया, कहोगे सर ये क्या कहीं पूछा हुआ था? देखो ये क्वेश्चन ईएससी में पूछा हुआ है, वही क्वेश्चन यहाँ पे पूछ लिया। पहले ईएससी में पूछा है, फिर इसको गेट में पूछा है, ये गेट में पूछा है और ये ईएससी में पूछा हुआ है। तो जो ईएससी का क्वेश्चन लगा के गया वो गेट का क्वेश्चन आराम से लगा के जाएगा। मैं ईएससी का लगवाता था, गेट का बना के आया होगा स्टूडेंट। ठीक है, क्या दिया हुआ है? एक communication link operating at three gigahertz, power दिया हुआ है, इफेक्टिव एपर्चर एरिया दिया हुआ है और डिस्टेंस दिया हुआ है। रिसीव पावर पूछ रहा होगा, आसान सा क्वेश्चन है। तो पी आर आपसे पूछ रहा है, पी आर क्या होता है सर? डब्ल्यू आर आपसे पूछ रहा है। डब्ल्यू आर क्या होता है सर? सर डब्ल्यू आर होता है हमारा W R is equal to W T into D A T into A E R divide by R square lambda square हो जाएगा। अब डब्ल्यू टी क्वेश्चन में दिया हुआ है क्या सर? दिया हुआ है। कितना दिया है सर डब्ल्यू टी? बाईस पॉइंट पाँच। वैल्यू पुट कर देना आप अपने से। ए टी दिया हुआ है क्या सर? दिया हुआ है। कितना दिया है sir A T? Two point five. A E R दिया हुआ है क्या सर? दिया हुआ है। कितना दिया है सर? पॉइंट फाइव। और हमारा ए ई आर के बाद से नेक्स्ट क्या है? आर दिया हुआ है क्या सर? जी सर। कितना दिया है? पंद्रह किलोमीटर। इसको भी मीटर में कन्वर्ट कर देंगे। और फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है क्या? जी सर। तो वेवलेंथ निकाल लेंगे, three into ten to power eight. और फ्रीक्वेंसी कितना दिया हुआ है सर? थ्री गीगाहर्ट्ज। तो three into ten to power nine कितना हो जाएगा? पॉइंट वन मीटर हो जाएगा।
तो वेवलेंथ भी पता है, सारा वैल्यू पता है, पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। कैलकुलेट कर लो, आप कैलकुलेट कर लो। बस किसमें आंसर लाना है, माइक्रोवाट में आंसर लाना है, आसानी से लाया जा सकता है। माइक्रोवाट में आंसर आसानी से लाया जा सकता है। तो बाईस पॉइंट पाँच into two point five into point five और divide by point one, divide by point one, ये आ जाएगा आपका बाईस पॉइंट पाँच into two point five into point five divide by point one divide by point one and divide by fifteen divide by fifteen, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव माइक्रोवाट हो जाएगा। कितना आ जाएगा P R W R twelve point five microwatt, यहाँ से आ जाएगा ये। A is the answer, A is the answer. Simple सा क्वेश्चन आता है। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, रडार पढ़ेंगे। रडार का एक क्वेश्चन बनाएंगे। रडार का क्वेश्चन शायद ऐड करना भूल गया हूँ शायद मैं, चलिए वो क्वेश्चन मैं लिख दूंगा। अब हम लोग रडार देख लेते हैं। रडार का क्वेश्चन भी इसी तरह का है, बस इसका थोड़ा सा बड़ा भाई है वो, और कुछ नहीं है। तो जो बड़ा भाई को समझ लिया वो इसको भी समझ लेगा। तो चलिए दस पंद्रह मिनट का रडार है, उसके बाद से हमारा टॉपिक बचेगा antenna. Antenna भी आज हम लोग खत्म कर देंगे। Antenna में कौन सा, dipole antenna, types of dipole antenna. उसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, करंट डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ेंगे, और दूसरा हम लोग पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड, और उससे डायरेक्टिविटी निकालना और रेडिएशन रेजिस्टेंस। तो current distribution, electric field, magnetic field दिया होगा तो उससे कैलकुलेशन करना, और लास्ट में आपको रेडिएशन रेजिस्टेंस। और आज का टॉपिक कवर हो जाएगा। कल हम लोग रेडिएशन पैटर्न पढ़ेंगे डायपोल antenna का, टू एलिमेंट एरे का, एन एलिमेंट एरे का, और आपका डायपोल antenna का मल्टीप्लीकेशन, एरे मल्टीप्लीकेशन। तो चार टॉपिक रहेगा वो। कुछ टॉपिक्स अगर बच गए हैं तो कुछ सेल्फ स्टडी में कर लीजिएगा आप लोग। अगर हो जाता है कल तो कल करा दूंगा, नहीं तो सेल्फ स्टडी में एक दो टॉपिक है तो कर लीजिएगा। वैसे भी ये Crash Course था, आप खुद से कर सकते हैं। ई ए वालों का दिसंबर में स्टार्ट हो जाएगा बाबू, लास्ट दिसंबर में दस दिन क्लास रहेगी। चलो आगे बढ़ा जाए। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं और स्टार्ट करते हैं। तो क्या पढ़ेंगे हम लोग इसमें, इसमें सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग कि हमारा रडार का क्या कहानी है। कुछ कहानी नहीं है मेरे भाई, ये रडार है, हम आपको पूरा रडार का ऑपरेशन नहीं बता रहे कि पल्स रिपीटेशन पल्स टाइम क्या होता है, पल्स रिपीटेशन फ्रीक्वेंसी क्या होता है, पीआरएफ क्या होता है, पीआरटी क्या होता है, पावर क्या होता है, पावर इफिशियंसी क्या होता है। ये कभी हम और लेके आएंगे आपको रडार में, कभी और एक घंटे का दो घंटे का लेक्चर्स दे देंगे तो आपको पीएसयू में काम आ जाएगा। कभी कभी आप मेरे साथ लिंक रहिएगा आप इस चैनल पे, तो आपको अलग अलग क्वेश्चंस आपको रडार का फिर और भी डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। कभी कभी छोटे छोटे टॉपिक लेके आपको बता दूंगा। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं पहले क्या, यहाँ पे हम लोग सिंपल रडार का बात देख लेते हैं जो हमारा फ्रीज फार्मूला से रिलेटेड है। क्या होता है यहाँ पे हमारा रडार का antenna होता है। कौन सा antenna होता है? पैराबोलिक डिश antenna होता है, ध्यान रखिएगा। रडार में जो antenna लगा होता है वो कौन सा लगा रहता है? पैराबोलिक डिश antenna लगा होता है, पैराबोलिक डिश antenna लगा होता है। और पैराबोलिक डिश antenna लगा हुआ होता है और ये antenna क्या होता है? मूव करते रहता है, मूव मतलब घूमते रहता है। और वो घूमता है इस तरह से कि वहां से जाएगा, उतने दूर से टकरा के आ जाएगा, सिग्नल मिल जाएगा कि हाँ वहां से सिग्नल आ रहा है। तो एक फ्रीक्वेंसी पे घूमता है, एक टाइम पीरियड पे ये घूमता है। तो ये हमारा antenna, ये कटोरा ऐसे ऐसे घूमते रहता है। कहाँ पे? रडार में। तो रडार में antenna घूम रहा है जी सर। अब ये antenna घूम रहा है और यहाँ से एक हमारा कोई जहाज आ रहा है जो हम जहाज को नहीं चाहते कि यहाँ पे आए। तो ये कोई मेटल का जहाज आ रहा है, प्लास्टिक का जहाज तो होता नहीं है। जहाज जो जनरली होता है वो क्या होता है? मेटल का होता है। तो ये जहाज आ रहा है, क्या करेगा ये? सिग्नल भेजेगा, यहाँ से सिग्नल भेजा और ये सिग्नल क्या होगा? इस एरिया से रिफ्लेक्ट होगा और यहाँ पे सिग्नल रिसीव होगा। हो गया काम खत्म। तो यही पे हमें समझना है, यहाँ से एक सिग्नल भेजा और वो सिग्नल यहाँ पे उतना एरिया से क्या हुआ? रिफ्लेक्ट हुआ। और रिफ्लेक्ट होने के बाद से यहाँ से फिर क्या हुआ? यहाँ पे हमारा रिसीव हुआ। तो एक बार सिग्नल क्या हुआ? इधर से ट्रेवल किया और फिर इधर से रिफ्लेक्ट होके इधर से ट्रेवल किया। तो यही समझना है। इनके बीच में दूरी जो है वो क्या है? आर है। आर क्या बताता है? Range between the object and radar. तो आर जो होता है वो डिस्टेंस बिटवीन या रेंज होता है। क्या होता है? रेंज, या क्या बोला जाता है आर को? Distance between object and radar, distance between object object and radar. ठीक है जी सर। तो रडार और ऑब्जेक्ट के बीच का डिस्टेंस हो गया क्या? आर। अब यहां से हमारा पावर ट्रांसमिट करेगा, क्या करेगा? ट्रांसमिट। उस पावर को क्या बोलेंगे? पीटी। जी सर। और ये पावर ट्रांसमिट किया, लेकिन ये पावर कैसे जाएगा सर? तो ये पावर सर ऐसे जाएगा, ऐसे ये घूमते हुए जाएगा, नाचते हुए, तो ऐसे ये पावर जाएगा।
डेंसिटी में कन्वर्ट होगा। जी सर, तो यहाँ से एक पावर जो जाएगा वो डेंसिटी में कन्वर्ट होकर इस का ऑब्जेक्ट के पास पहुंचेगा। तो ऑब्जेक्ट के पास पावर डेंसिटी कितना पहुंचेगा sir? P T upon four pi R square. जी सर, और इसका अपना एक डायरेक्टिविटी होगा या गेन होगा, तो गेन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पे पी टी लिखा हूँ तो इसीलिए गेन से मल्टीप्लाई कर दिया। डब्ल्यू टी लिखा रहता तो डायरेक्टिविटी से मल्टीप्लाई कर देता। ठीक है, चलो, तो यहाँ से हमारा यहाँ पहुंचा तो उसका इतना डेंसिटी पहुंचा। जब वो इतना डेंसिटी पहुंचा तो इस ऑब्जेक्ट का क्रॉस सेक्शन एरिया होगा। जी सर, कितना क्रॉस सेक्शन एरिया इस ऑब्जेक्ट का? सिग्मा स्क्वायर है। कितना है? सिग्मा स्क्वायर है। सिग्मा स्क्वायर क्या बताता है? Cross section area of object. Sigma square cross section area of object होता है। और ये cross section area of object से क्या होगा? उससे ये रिफ्लेक्ट हो जाएगा। उससे क्या हो जाएगा? ये रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे पहुंचेगा इस ऑब्जेक्ट के पास और वहां से ये क्या हो जाएगा? फिर रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो क्या सारा पावर रिफ्लेक्ट होगा? नहीं, जितना पावर इस पे इंसिडेंट करेगा उतना ही पावर रिफ्लेक्ट होगा। तो इतना डेंसिटी है, इस एरिया से मल्टीप्लाई कर देंगे तो इतना पावर हमारा क्या होगा, इस पे इंसिडेंट करेगा और वो सारा का सारा पावर क्या होगा, रिफ्लेक्ट होगा। क्यों? क्योंकि कंडक्टर से बना होता है ऑब्जेक्ट। जो प्लेन होता है वो किससे बना होता है? कंडक्टर से बना होता है। तो यानी ये वाला पार्ट सिग्मा स्क्वायर से रिसीव होगा और फिर ये क्या होगा, यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर ट्रांसमिट हो जाएगा। जब ट्रांसमिट हो जाएगा तो फिर वापस से ये क्या होगा, फिर वापस से ये डेंसिटी में कन्वर्ट हो जाएगा। इसमें कन्वर्ट हो जाएगा? डेंसिटी में। तो यहां से जो पावर चला वो डेंसिटी में कन्वर्ट हो गया। जी सर, जब डेंसिटी में कन्वर्ट हो गया तो वो पावर क्या होगा हमारा, रिसीव होगा। फिर तो इसको फिर से डेंसिटी में कन्वर्ट कर देंगे, फोर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। और ये क्या होगा फिर यहां से रिसीव होगा। तो कितना रिसीव होगा, जितना इसका इफेक्टिव एपर्चर एरिया होगा, यानी ए इफेक्टिव एपर्चर एरिया। जी सर, ये हमारा पावर जो हुआ वो रिसीव किया, हो गया। फिर से बता देता हूं, यहां से पावर ट्रांसमिट किया, ट्रांसमिट किया तो पावर डेंसिटी में ट्रांसमिट करता है, डिवाइड होके पर यूनिट एरिया में, तो पर यूनिट एरिया में पावर ट्रांसमिट किया P T into G T upon four pi R square. फिर ये ऑब्जेक्ट से टकराया तो जितना बड़ा ऑब्जेक्ट होगा उतना ही पावर क्या होगा उस डेंसिटी का रिसीव होगा। इस पावर डेंसिटी का इतना पावर रिसीव हुआ। ये पावर जो रिसीव हुआ मतलब एक तरह से टकराया, वो वापस क्या होगा, रिफ्लेक्ट होगा, क्योंकि कंडक्टर से सारा पावर रिफ्लेक्ट होता है, तो यहाँ से सारा पावर रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो यानी इससे हमारा सारा पावर रिफ्लेक्ट हो गया। जब रिफ्लेक्ट हो गया तो फिर से ये पावर इतना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा तो पावर डेंसिटी में कन्वर्ट हो जाएगा। ये पावर डेंसिटी में कन्वर्ट हो गया।
और इसमें इसका इतना इफेक्टिव एपर्चर एरिया हमारा रिसीव करेगा, तो यानी इफेक्टिव एपर्चर एरिया से मल्टीप्लाई हो गया। तो यही हमारा फार्मूला होता है किसका, रिसीव पावर का। तो हमारा रिसीव पावर का फार्मूला आ गया। तो P R is equal to क्या होता है, P R is equal to होता है हम लोग को पी टी, क्या होता है, P T into G T divide by four pi R square का होल स्क्वायर। जी सर। और दूसरा क्या हो जाएगा sir, lambda square by four pi हो जाएगा और सिग्मा स्क्वायर हो जाएगा। जी सर। तो lambda square by four pi, effective aperture area क्या होता है, lambda square by four pi, और ये उसी antenna का इफेक्टिव एपर्चर एरिया है। ये कौन से antenna का इफेक्टिव एपर्चर एरिया है, जो हमारा रिसीव कर रहा है उसी antenna का। इसीलिए हम लोग इफेक्टिव एपर्चर एरिया में गेन किसका लेंगे, जो रिसीव कर रहा है उसी का लेंगे। तो यानी यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, जी टी हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा हम लोग को फार्मूला पी आर का, पी आर और क्या हो जाएगा हम लोग को G T G R lambda square in into sigma square divide by four pi, four pi का होल स्क्वायर करोगे तो क्या मिलेगा हमें, सिक्सटीन पाई स्क्वायर, और फिर फोर पाई से मल्टीप्लाई करोगे तो sixty four pi cube into R का पावर फोर, आर स्क्वायर का होल स्क्वायर आर का पावर फोर, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पी आर बोलते हैं। अब इससे हमारा क्वेश्चन पूछता है, क्या क्वेश्चन पूछता है कि पी आर से हमें देखना है। तो जब पी आर से देखना है तो पी आर जो है वो किस पे डिपेंड कर रहा है सर, डिस्टेंस पे डिपेंड कर रहा है। और इस डिवाइस को सेंस करने का कुछ हमारा सेंसिटिविटी होगा, मतलब कि कुछ लिमिटेड पावर को ही सेंस कर पाएगा। अगर बहुत ज़्यादा कम पावर होगा तो उसे सेंस नहीं कर पाएगा। तो इसका जो रिसीव पावर जो होना चाहिए उसके सेंसिटिविटी से बड़ा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर रिसीव पावर सेंसिटिविटी से ज़्यादा नहीं हुआ तो हमारा उस पावर को सेंस ये नहीं कर पाएगा, यानी हमारा डिस्टेंस जो है वो हमारा लिमिटेड डिस्टेंस को देख पाएगा। ये नहीं कि पाकिस्तान में जहाज उड़ रहा है उसको भी देख पाएगा, नहीं, वो उसके सेंसिटिविटी पे डिपेंड करेगा। क्योंकि जितना ज़्यादा डिस्टेंस होगा उतना ही कम पावर रिसीव होगा, और हो सकता है कि वो जो पावर रिसीव हो रहा है वो उसके सेंसिटिविटी से कम है, मतलब उसके जो सेंस कर सकता है जिस पावर को उससे कम है, तो उस पावर से कम है तो ये रडार सेंस उसको नहीं कर पाएगा। तो यही केस हमारा यहाँ पे है। तो जो हमारा पीआर होना चाहिए वो सेंसिटिविटी से ज़्यादा होना चाहिए। पीआर सेंसिटिविटी से ज़्यादा होना चाहिए, मतलब इससे कम पावर को ये सेंस नहीं कर पाएगा, यानी हमारा पीआर इससे ज़्यादा होना चाहिए। पीआर ज़्यादा होना चाहिए, इसका मतलब क्या हो गया, पीटी और जीटी और जीआर और लेमडा स्क्वायर और sigma square divide by 64 pi cube into R का power four should be greater than equal to S.
यानी हमारा आर का वैल्यू क्या होना चाहिए, यही रेंज पूछता है, क्योंकि इतना ही रेंज, रेंज हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, कहाँ तक देख सकता है रडार, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसीलिए रेंज हमारा सबसे ज़्यादा पूछता है। तो रेंज जो होगा इससे छोटा या इसके बराबर होगा, इससे बड़ा नहीं होगा रेंज। तो रेंज किस पे डिपेंड करेगा, पीटी पे, जीटी पे, जीआर पे, लेमडा स्क्वायर पे, उसके इफेक्टिव एपर्चर एरिया पे, उसके एरिया पे ऑब्जेक्ट के, और साथ में 64 पाई क्यूब तो कांस्टेंट है, और सेंसिटिविटी पे डिपेंड करेगा, और उसका पावर क्या हो जाएगा वन बाई फोर, ये होगा हमारा। अब कहोगे सर यहाँ तक तो आ गया, सही बात है सर। अब क्या होगा सर इस केस में, इस केस में कुछ नहीं होगा मेरे भाई। इस केस में आप देखेंगे कि हमारा ये रेंज जो है वो कैसा होगा। देखो रडार में क्वेश्चन क्या आगे पूछेगा वो भी बताना मैं जरूरी है, तो थोड़ा सा मैं इस पर आगे मूव कर रहा हूँ। तो क्या बोला जाएगा कि सर मुझे रेंज को डबल करना है, यानी जितना रेंज तक वो डिटेक्ट कर पा रहा है उससे डबल करना है। तो डबल करना है रेंज को, तो रेंज को डबल करने के हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं। पहला क्या तरीका है कि जो पावर जो ये है पीटी, इसको तुम क्या करो, जीटी की जीआर लिख दिया हूँ, यहाँ जीटी ही आएगा सॉरी, हम्म। तो उसको क्या करो सर, उसको आप पावर को फोर टाइम्स कर दो, सिक्सटीन टाइम्स कर दो। अगर मैं पावर को सिक्सटीन टाइम्स इंक्रीज कर दूं तो हमारा जो क्या है, हमारा जो रेंज है वो टू टाइम्स हो जाएगा। यानी जो हम ट्रांसमिट कर रहे हैं antenna से, रडार के antenna से, अगर रडार के antenna से जो हम ट्रांसमिट कर रहे हैं उसको अगर मैं सिक्सटीन टाइम्स इंक्रीज कर दूं, सोलह गुना बढ़ा दूं, तब हमारा जाके ये रेंज क्या होगा, डबल होगा। मतलब इसके दुगना डिस्टेंस का ऑब्जेक्ट पे होगा, इसके दुगने डिस्टेंस पे होगा, उस ऑब्जेक्ट को भी वो देख पाएगा, उस ऑब्जेक्ट को भी समझ पाएगा। तो उसके लिए हमें ट्रांसमिटेड पावर को क्या करना पड़ेगा, सिक्सटीन टाइम्स करना पड़ेगा। ठीक है सर। दूसरा कि सर गेन को क्या करना पड़ेगा, तो गेन हमारा स्क्वायर में है जी सर, स्क्वायर का one by four under root G हो जाएगा, तो यानी हमारा इस केस में गेन जो होगा वो फोर टाइम्स करना पड़ेगा, गेन को फोर टाइम्स करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आर जो है वो पीटी के वन बाई फोर टाइम्स के है जी सर, और यहाँ पे जो आर है वो गेन के अंडर रूट टाइम्स पे है जी सर। अब अगला क्वेश्चन आएगा कि सेंसिटिविटी को क्या करोगे, तो सेंसिटिविटी को सोलह गुना कम करना पड़ेगा तब जाके रेंज डबल होगा। यानी सेंसिटिविटी को क्या करना पड़ेगा, सेंसिटिविटी को सिक्सटीन टाइम्स कम करना पड़ेगा, क्योंकि आर जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू सेंसिटिविटी का पावर वन बाई फोर होता है।
ठीक है सर। सर हमें लेमडा का क्या करना पड़ेगा? तो जनरली लेमडा को क्या करेंगे बच्चे, directly proportional to under root lambda कर देंगे, जो कि गलत हो जाएगा, जो कि गलत हो जाएगा। मेरी बातें ध्यान से सुनिएगा। अगर मैं पूछूं r is directly proportional to lambda square का पावर वन बाई फोर है, जी सर, तुम देख के यही बोलोगे। लेकिन यहाँ पे दिक्कत ये है कि यहाँ पे ये जो antenna है, ये कौन सा antenna है हमारा, पैराबोलिक डिश antenna है, यानी इसका गेन जो होता है वो क्या होता है हमारा, लेमडा के टर्म्स में होता है। तो जो गेन होगा पैराबोलिक डिश antenna का वो क्या होता है हमारा, जीटी जो होगा वो हो जाएगा 6.5 डी बाई लेमडा का होल स्क्वायर होता है। मैंने पढ़ाया होगा क्या होता है बाबू कि 6.5 डी बाई लेमडा का होल स्क्वायर होता है। इसका gain of parabolic dish antenna, parabolic dish antenna. यानी इस केस में वेवलेंथ को क्या करना पड़ेगा सर, तो वेवलेंथ के बारे में हम लोग देखेंगे। वेवलेंथ अब हमें देखना है तो यहाँ गेन का यहाँ भी मल्टीपल है, यानी G square into lambda square से देखना पड़ेगा। तो G square into lambda square क्या हो जाएगा sir, G square into lambda square करोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी का पावर फोर, लेमडा का पावर फोर, दो लेमडा स्क्वायर कट जाएंगे, तो ये आ जाएगा G square into lambda square six point five का होल स्क्वायर, जी सर, एंड डी का पावर फोर डिवाइड बाई क्या हो जाएगा, लेमडा का पावर क्या हो जाएगा हमारा, टू हो जाएगा, जी सर। यानी जी स्क्वायर लेमडा स्क्वायर किसके प्रोपोर्शनल होगा, लेमडा स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा। यानी यहाँ पे आर जो होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, inversely proportional to lambda square होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आर जो होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, R inversely proportional to lambda square हो जाएगा, यानी लेमडा स्क्वायर का पावर वन बाई फोर हो जाएगा, जी सर। लेमडा स्क्वायर का पावर वन बाई फोर हो गया, इसका मतलब क्या हो गया कि इसका मतलब हो गया कि यहाँ पे अंडर रूट लेमडा हो जाएगा। तो अंडर रूट लेमडा हुआ नहीं, लेमडा को आपको क्या करना पड़ेगा, two times four times decrease करना पड़ेगा। तो यहाँ पे लेमडा को फोर टाइम्स डिक्रीज करेंगे। ये गलती करेंगे बच्चे, और ये गेट पे पूछेगा आज नहीं तो कल। फिर आपसे सवाल पूछेगा कि बताइए डायमीटर को क्या करेंगे, अगर पैराबोलिक डिश antenna है उसका डायमीटर को क्या करें तो होगा। तो जो हमारा आर जो है वो इसके वन बाई फोर के प्रोपोर्शनल है, यानी डी का पावर वन बाई फोर हो जाएगा, यानी R directly proportional to D हो जाएगा। तो यानी यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि आर को डबल करना है तो डी को भी डबल कर दो। यहाँ पे आर, क्योंकि आर जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डी होता है, जी सर। तो मैं फिर से यहाँ पे लिख देता हूँ कि हमारा आर को डबल करना है तो किसको डबल करोगे सर, आर को डबल करना है तो पीटी को सिक्सटीन टाइम्स कर दो, जी सर।
एस को 16 टाइम्स कम कर दो। जी सर। गेन को कितना? 4 टाइम्स बढ़ा दो, तब भी हो जाएगा। और लेमडा को 2 टाइम्स कम कर दो, 4 टाइम्स कम कर दो, या फ्रीक्वेंसी को 4 टाइम्स बढ़ा दो, या लास्ट हमारा क्या बचा, लेमडा हो गया, फ्रीक्वेंसी हो गया, और लास्ट हमारा डायमीटर को डबल कर दो, तब भी हो जाएगा। क्योंकि गेन जो होता है, आर जो होता है वो inversely directly proportional to G square lambda square होता है, और ये जो होता है वो हमारा क्या होता है वन बाई फोर, और ये हमारा जो होता है वन बाई फोर, तो यानी हमारा जो आर होगा वो क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डी हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा डी का पावर 4 पे प्रोपोर्शनल होता है, तो वन बाई फोर यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डी हो जाएगा। यहाँ पे हमारा आर जो होता है वो क्या होता है, directly proportional to G square lambda square के होता है। जी सर, तो वन बाई फोर हो जाएगा, यानी हमारा आर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, directly proportional to one by lambda का power lambda square one by four हो जाएगा। जी सर, और यहाँ तो आप जानते ही हो। जी सर, कहानी समझ में आ गई होगी। तो इससे आपको क्वेश्चन पूछेगा कि रेंज को दो टू फोल्ड करना है तो ट्रांसमिटेड पावर को 16 फोल्ड करना पड़ेगा, सेंसिटिविटी को 16 फोल्ड कम करना पड़ेगा, गेन को 4 फोल्ड ज़्यादा करना पड़ेगा, लेमडा को 4 फोल्ड कम करना पड़ेगा, फ्रीक्वेंसी को 4 फोल्ड ज़्यादा करना पड़ेगा, और डायमीटर पैराबोलिक डिश antenna को डबल करना पड़ेगा, तब जाके हमारा रेंज डबल होगा। ये बातें हमें समझ में ना होगा। अगर ये बातें आप समझ जाओगे तो काम खत्म। गेट में क्या पूछा है, गेट में देखो क्वेश्चन बता देता हूँ सर, ऐड नहीं कर पाया हूँ, कल ऐड करके ले आऊँगा तो बता दूंगा इसे। पीटी दे दिया है, जीटी दे दिया है, लेमडा दे दिया है, एरिया दे दिया है, रेंज दे दिया है, एस का वैल्यू पूछा है, निकाल लोगे। क्या क्या दिया है, पीटी दे दिया है, क्या दिया है, पीटी ट्रांसमिटेड पावर गेट में, गेन दे दिया है, फ्रीक्वेंसी दे दिया है तो लेमडा आ जाएगा, एरिया दे दिया है, रेंज दे दिया है, और आपसे क्या पूछा है बाबू, रिसीव पावर पूछा है, या रिसीव पावर दे दिया है और रेंज पूछा है, तो आसानी से तुम निकाल सकते हो ये फॉर्मूला लगा के। फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आया था गेट में। अब अगला गेट में जब रडार का क्वेश्चन मैं सोच रहा हूं तो इससे आएगा, और वो भी क्या पूछेगा, लेमडा वाला पूछेगा, मुझे जितना पता है लेमडा का पूछेगा या तो डायमीटर का पूछेगा। एक नंबर का क्वेश्चन आएगा कि फ्रीक्वेंसी को कितना टाइम्स करें कि रेंज हमारा डबल हो जाए, लेमडा को कितना टाइम्स करें कि रेंज डबल हो जाए, या डायमीटर को कितना टाइम्स करें कि रेंज डबल हो जाए। ये गेट में क्वेश्चन आना है तो आना है, आएगा जरूर, आज नहीं तो कल। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे हमारा रडार खत्म हो गया। देखिए रडार का ये फॉर्मूला तो बता ही दिया हूँ, फिर से लिखने की जरूरत नहीं है।
अब हमारे पास antenna होता है, तो antenna में भी हमें कौन सा पढ़ना है, डाइपोल antenna पढ़ना है। ऐसे दुनिया में बहुत सारे antenna है, horn antenna, helical antenna, dipole antenna, loop antenna, और क्या है हमारा पीसीबी में बनता है, बहुत सारे antenna है, बहुत सारे माइक्रो चिप से बनता है, माइक्रो स्ट्रिप से बनता है, वो भी antenna एक तरह का। तो बहुत सारा antenna हमें पढ़ना है बाबू, antenna हमें बहुत सारा है, लेकिन हमारा बेसिक ऑफ antenna बोला है, यानी सबसे पहले कौन सा antenna हम लोग पढ़ते हैं, डाइपोल antenna पढ़ते हैं। तो डाइपोल antenna का हम आपको ब्रीफ नहीं बताने जा रहे क्योंकि हम यहाँ पर डिटेल में तो पढ़ा नहीं रहे तो उतना भी अब जाएंगे तो इसको अगर समझाने लगे कि antenna कैसे काम करता है तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो हम आपको उतना ही बता रहे हैं जिससे आपका गेट का एग्जाम निकल जाए और अच्छे से निकल जाए। उस केस में क्या करना है, कुछ नहीं, दो वायर लेते हैं। ये क्या होता है, एक वायर होता है, और ये भी क्या होता है, एक वायर होता है। हम लोग ये antenna प्रैक्टिकली देखे हैं लैब में। तो ये हमारा एक वायर होता है, दिख रहा है, ये वायर है, और ये भी हमारा एक वायर होता है। और यहाँ पे हम लोग फीडिंग लगाते हैं, उस वायर को जाके कनेक्ट कर देते हैं कनेक्टर से। ये वायर होता है ना, इसको कनेक्टर से कनेक्ट कर देते हैं और ये हमारा डाइपोल antenna बन जाता है। अब इस डाइपोल antenna को हमें वर्क कराना है। क्या कराना है, वर्क। तो अगर हमने यहां से फीडिंग दिया, इसके बीचों बीच से जहां सेंटर फीडिंग दिया, सेंटर फीडिंग देते हैं उसे डाइपोल antenna बोलते हैं। और अगर मैंने एक केवल फीडिंग दिया, बेस फीडिंग दिया, तो उसे हम लोग मोनोपोल antenna बोलते हैं। तो आपको क्वेश्चन में पता करना है कि डाइपोल antenna है कि मोनोपोल antenna है। आपको क्वेश्चन में पता करना आसान हो जाएगा। अगर कहीं पे सेंटर फीडिंग लिखा है तो आप डाइपोल antenna लेके चलना, अगर बेस फीडिंग लिखा है तो मोनोपोल antenna लेके चलना। ऐसे 99% श्योर हूं कि आपको क्वेश्चन में क्या लिख के दिया रहेगा, डाइपोल antenna. लेकिन कभी रेडिएशन रेजिस्टेंस पूछ दिया, इन दैट के हिसाब से बेस फीडिंग लिख देगा या आपको क्या लिख देगा, सेंटर फीडिंग लिख देगा। सेंटर फीडिंग बोलेगा dipole antenna is centre feeding and antenna is base feeding, तो आपको ध्यान में रखना है कि बेस फीडिंग है तो मोनोपोल, मतलब बेस से फीड कर रहे हैं तो मोनोपोल हो जाएगा, और सेंटर से फीड कर रहे हैं तो डाइपोल हो जाएगा। अब इस डाइपोल का एक लेंथ होता है, क्या होता है, लेंथ होता है। उस लेंथ के ऊपर सारी दुनिया चलती है इसकी। क्या, इसका लेंथ मान लो एल होता है, और इसके लेंथ को देख के हम लोग बताते हैं कि ये antenna कौन से कैटेगरी में है। डाइपोल में भी तीन कैटेगरी होती है। एक होती है बहुत ही छोटी, जिसको बोला जाता है इन्फिनाइटेसिमल डाइपोल antenna. एक होता है इन बिटवीन, जिसका नाम बोला जाता है स्मॉल या शॉर्ट डाइपोल antenna. एक होता है ठीक ठाक, उसे क्या बोला जाता है, लार्ज डाइपोल antenna, यानी बहुत छोटा, इन बिटवीन मतलब स्मॉल, और उससे बड़ा मतलब लार्ज। तो तीन रेंज में इसको बांटा गया।
सर तीन रेंज में बांटने का कारण क्या था? क्योंकि इसमें करंट डिस्ट्रीब्यूशन अलग अलग माना गया और उसके कारण इसका रेडिएशन रेजिस्टेंस, डायरेक्टिविटी सब अलग अलग आने लगा। ठीक है, तो इसीलिए इसको तीन रेंज में बांटा गया। तो पहला रेंज क्या लिया गया? इन्फिनाइटेसिमल, दूसरा हमारा स्मॉल और तीसरा लार्ज। तीन डाइपोल antenna के तीन पार्ट हमें पढ़ने हैं। कौन कौन से? तो three types of dipole antenna होते हैं। Three types of dipole antenna होते हैं। कौन कौन से डाइपोल antenna होते हैं सर? अब इसमें सर क्या पूछेगा कि आप इसको बता रहे हो? पहला कि आप antenna पहचानना सीख जाओगे कि डाइपोल antenna कौन कौन सा है। दूसरा, दूसरा इसमें यह पहचानना सीख जाओगे कि करंट डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा। तो गेट में अभी तक करंट डिस्ट्रीब्यूशन से क्वेश्चन नहीं आया है, अब कब पूछेगा पता नहीं, लेकिन पूछेगा जरूर। तो वो क्वेश्चन पूछेगा, इसीलिए ये पॉइंट्स पढ़ा रहा हूं आपको, ताकि आप पहला चीज क्या समझ जाएं कि कौन सा डाइपोल antenna है, तो रेडिएशन रेजिस्टेंस का फॉर्मूला लगाना सीख जाएंगे। दूसरा आप करंट डिस्ट्रीब्यूशन लगाना सीख जाएंगे। ऐसे इसमें बहुत कुछ पढ़ना होता है, इसका इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना होता है, मैग्नेटिक फील्ड निकालना होता है, फार फील्ड, नियर फील्ड, बहुत कुछ पढ़ना होता है इसमें, लेकिन वो सब जाके एमटेक में पढ़ना होता है या बीटेक के सेमेस्टर में पढ़ना होता है, उतना हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि गेट में बेसिक ऑफ antenna लिखा है तो हम बेसिक ही पढ़ के जाएंगे, छोटे छोटे पॉइंट्स देख के जाएंगे। ठीक है, तो टाइप्स ऑफ डाइपोल antenna क्या है? पहला हमारा हर्जियन डाइपोल antenna. क्या होता है? हर्जियन डाइपोल antenna. हर्ज होता है ना जी सर, हर्ज को बहुत छोटा यूनिट बोला जाता है, किलो हर्ज मेगा हर्ज के बीच में हर्ज बहुत छोटा यूनिट होता है, इसीलिए इसका नाम क्या हो जाता है? हर्जियन या इन्फिनाइटेसिमल। इन्फिनाइटेसिमल मतलब जितना तुम सोच रहे हो ना उससे भी छोटा, तो इन्फिनाइटेसिमल डाइपोल antenna हो जाता है, इन्फिनाइटली स्मॉल। इन्फिनाइटेसिमल मतलब इन्फिनाइटली स्मॉल। दूसरा डाइपोल antenna, तो इसका लेंथ जो होता है उसको किसमें देखा जाता है? डीएल से देखा जाता है उसका लेंथ। तो डीएल से लेंथ देखा जाता है तो उसका लेंथ डीएल हो गया जी सर। और वो लेंथ क्या होना चाहिए? लेंथ जो होना चाहिए वो डाइपोल antenna का लेमडा बाई फिफ्टी से छोटा होना चाहिए। यानी मान लो एक डाइपोल antenna दे दिया और तुमको पता करना है कि वो डाइपोल antenna कैसा है, तो उसके लेंथ को लेमडा से कंपेयर कर लेना। अगर लेंथ को लेमडा से कंपेयर कर लोगे और पता चल जाएगा कि कैसा लेंथ है, तो तुम तुरंत बता दोगे कि हाँ ये ऐसी बात है। इसका लेंथ जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए? लेमडा बाई फिफ्टी से छोटा होना चाहिए। अगर लेंथ लेमडा बाई फिफ्टी से छोटा है तो हम बोल सकते हैं कि वो हर्जियन डाइपोल antenna या इन्फिनाइटेसिमल डाइपोल antenna होगा। दूसरा हमारा होता है स्मॉल डाइपोल antenna, या क्या बोला जाता है उसको? Short dipole antenna. Short dipole antenna. तो स्मॉल और शॉर्ट डाइपोल antenna क्या होता है सर?
स्मॉल या शॉर्ट डायपोल antenna क्या होता है? इसमें भी लेंथ देखा जाता है, यानी एक डायपोल antenna है और उसके लेंथ से हम कंपेयर करेंगे कि वो स्मॉल है कि शॉर्ट लार्ज है कि इन्फिनाइटेसिमली स्मॉल है। तो इसका लेंथ जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए? वो होना चाहिए हमारा लेमडा बाई फिफ्टी से ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन लेमडा बाई टेन से कम होना चाहिए। अगर लेमडा बाई फिफ्टी से ज़्यादा और लेमडा बाई टेन से कम हो गया उसका लेंथ, तो उसे हम लोग शॉर्ट डायपोल antenna बोलेंगे। और तीसरा हमारा डायपोल antenna होता है large dipole antenna. Large dipole antenna. Large dipole antenna क्या होता है सर? इसमें हमारा जो लेंथ होना चाहिए इस डायपोल antenna का, वो लेंथ हमारा लेमडा बाई टेन से ज़्यादा होना चाहिए। क्या होना चाहिए? लेमडा बाई टेन से ज़्यादा होना चाहिए। तो लेमडा बाई टेन से हम ज़्यादा ले लेंगे। अब मैं बोलूँ आपसे कि लेमडा बाई फिफ्टी टू है, क्या है? लेमडा बाई फिफ्टी टू है, तो क्या बोलोगे सर? लेमडा बाई फिफ्टी टू है तो ये कम है लेमडा बाई फिफ्टी से, ये आ जाएगा। मैं बोलूँ लेमडा बाई फोर्टी नाइन है, क्या है? लेमडा बाई फोर्टी नाइन, तो क्या करोगे? लेमडा बाई फिफ्टी से ज़्यादा है lambda by forty nine, lambda by forty nine lambda by forty fifty से ज़्यादा है तो स्मॉल हो जाएगा। ठीक है, ठीक है। लेकिन ऐसे बाउंड्री नहीं लिया जाता है भाई कि कोई फोर्टी नाइन आ जाएगा, कोई फिफ्टी टू आ जाएगा, कोई फिफ्टी फोर आ जाएगा, कोई फोर्टी सिक्स आ जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं आएगा। फिफ्टी के आसपास वाला वैल्यू नहीं होगा बाबू। या तो लेमडा बाई ट्वेंटी होगा, या तो लेमडा बाई हंड्रेड होगा, या तो लेमडा बाई सेवेंटी होगा, या तो लेमडा बाई नाइन्टी होगा। तो लेमडा बाई नाइन्टी इस रेंज में, लेमडा बाई ट्वेंटी इस रेंज में, लेमडा बाई फाइव इस रेंज में, लेमडा बाई एट इस रेंज में, लेमडा बाई सिक्सटीन इस रेंज में, लेमडा बाई वन ट्वेंटी इस रेंज में। तो आपको लेंथ को हमेशा लेमडा के रिस्पेक्ट में कंपेयर करके देखना पड़ेगा। फिफ्टी के आसपास नहीं आएगा। अगर फिफ्टी आ गया ना लेमडा बाई फिफ्टी, हम बता नहीं पाएंगे। हम इन्फिनाइटेसिमल भी ले सकते हैं, स्मॉल भी ले सकते हैं, क्योंकि बाउंड्री है वो, हम नहीं बता सकते लेमडा बाई फिफ्टी वाला कहाँ पे आएगा। लेमडा बाई टेन आ गया तो हम नहीं बता सकते हैं कि हमारा स्मॉल होगा कि लार्ज होगा, नहीं बता सकते। हम स्मॉल भी ले सकते हैं और लार्ज भी ले सकते हैं, वो हमारे वहां पे क्वेश्चन के रिक्वायरमेंट पे समझ में आएगा कि क्या लेना है। समझ गए? ये बातें आपको ध्यान में रख के चलनी पड़ेगी कि आप लेमडा बाई कौन से रेंज में आप कैसे डिवाइड करो। हाँ, लेमडा बाई एट्टी आ गया फर्स्ट वाले में, लेमडा बाई ट्वेंटी आ गया इस रेंज में, लेमडा बाई फिफ्टीन आ गया इस रेंज में, लेमडा बाई थर्टी आ गया इस रेंज में, समझ गए? लेमडा बाई टू आ गया इस रेंज में, टू लेमडा आ गया इस रेंज में, लेमडा बाई फाइव आ गया इस रेंज में, इसके रेंज का डिवाइड होता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट।
क्या देखेंगे बाबू? नेक्स्ट हम लोग आगे देखेंगे कि हमारा ये आ गया, जी सर। उसके बाद से हम लोग देखेंगे कि करंट डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा। इसका करंट डिस्ट्रीब्यूशन जानना जरूरी है। तो करंट डिस्ट्रीब्यूशन देखने के लिए हम फिर से डायपोल में जाएंगे और डायपोल में जाएंगे और यहाँ पे हम लोग बातें करेंगे। जी सर। तो हम लोग सबसे पहले करंट डिस्ट्रीब्यूशन किसका देखेंगे? इन्फिनाइटेसिमली स्मॉल का। बाद में मैं अच्छे से ड्रॉ करके दिखा दिया हूँ, अभी हम मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ, अगला पीपीटी में ड्रॉ करके दिखा दिया हूँ, अभी मैं समझाने की कोशिश करूंगा। याद रहेगा, अगर समझ जाओगे तो ज़्यादा दिन तक याद रहता है, नहीं समझे रहो तो कितना दिन तक याद रहेगा पता नहीं। तो इसका लेंथ क्या है सर? इसका लेंथ डीएल है, छोटा है। जो तुम इससे करंट दोगे, क्या दोगे? करंट आईटी। ये करंट दे रहे हो, फीड कर रहे हो या वोल्टेज फीड कर रहे होगे, तो जो तुम यहां से करंट दे रहे होगे वो करंट ऐसा कुछ होगा टाइम के साथ। जी सर, ऐसा कुछ टाइम के साथ या लेंथ के साथ होगा। जी सर। अब मैं पूछूं कि अगर मैं पूछूं ये पूरा वेव कितने लेंथ में बनेगा? सर लेमडा लेंथ में बनेगा। और मैं पूछूं कि ये जो लेंथ है ये लेमडा बाई फिफ्टी से छोटा है। जी सर। तो लेंथ अगर लेमडा बाई फिफ्टी से छोटा है तो आप ही बताइए ये लेमडा बाई फिफ्टी दिखेगा कैसे यहाँ पे? मैं पूछूंगा इस लेमडा के रेंज में इसको पचास टुकड़ा इस रेंज को कर दूं तो इसमें कैसा दिखेगा लेमडा बाई फिफ्टी? बोलोगे बहुत छोटा दिखेगा सर। इस लेमडा के रेंज में पचासवां टुकड़ा कैसा दिखेगा? बहुत छोटा दिखेगा सर। बहुत छोटा दिखेगा यानी कैसा दिखेगा? तो एकदम ही छोटा दिखेगा, यानी पॉइंट साइज दिखेगा सर। ये हमारा इतना साइज का दिखेगा, बहुत छोटा। और उसके रेस्पेक्ट में अगर देखा जाए तो करंट कैसा दिखेगा सर? तो पॉइंट पे दिखेगा। तो एक पॉइंट पे करंट कैसा होता है सर? कांस्टेंट होता है सर। एक पॉइंट पे करंट कांस्टेंट होता है, इसीलिए यहाँ पे करंट क्या होगा? कांस्टेंट डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो इसीलिए यहाँ पे करंट का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा? पूरे ट्रांसमिशन लाइन में कांस्टेंट, यानी यहाँ इस पूरे ट्रांसमिशन लाइन में जो करंट फ्लो करेगा वो कांस्टेंट फ्लो करेगा। कैसा फ्लो करेगा? कांस्टेंट फ्लो करेगा इस antenna में। और यहां पे क्या है सर? ओपन सर्किट है, ठीक है। यहां पर भी क्या है सर? ओपन सर्किट है, ठीक है। जब ओपन सर्किट है तो यहां पे करंट जीरो हो जाएगा सर, और ओपन सर्किट है तो यहां पे करंट जीरो हो जाएगा सर। यानी पूरे ट्रांसमिशन लाइन में कांस्टेंट रहेगा और ओपन सर्किट आ गया तो जीरो हो गया। यहां पे भी ओपन सर्किट आ गया तो करंट जीरो हो जाएगा। यानी करंट का डिस्ट्रीब्यूशन पूरे length of the transmission line में कांस्टेंट और उसके बाद से जीरो। मान लो ये मेरा डिस्टेंस z है तो z is equal to zero पे constant, D L by two पे भी constant, minus D L by two पे भी कांस्टेंट, उसके बाद जीरो हो जाएगा सर, उसके बाद जीरो हो जाएगा सर। लो भैया समझ में आएगा, उसके बाद जीरो आ गया।
देखिए हर्जियन डायपोल का क्या हो गया हमारा कांस्टेंट, कांस्टेंट हो गया। इसे क्या बोलेंगे हमारा, इसका लेंथ पे पूरे कांस्टेंट आएगा, माइनस डी एल बाई टू से लेकर प्लस डी एल बाई टू तक क्या आएगा, कांस्टेंट आई नॉट जी सर, डिस्टेंस के साथ। अब मैं इसका एवरेज लेंथ, एवरेज आपका पूछूं करंट कितना होगा, तो आप बोलोगे सर इसका एवरेज करंट होगा आई नॉट। ठीक है सर, इसका एवरेज करंट आई नॉट आ गया, क्या आ गया, आई नॉट आ गया। एवरेज करंट क्या हो जाएगा इसका, आई नॉट हो जाएगा, क्योंकि कांस्टेंट का एवरेज करंट क्या होता है, आई नॉट होता है। अब दूसरा केस में पूछूंगा कि अगर मेरा स्मॉल डायपोल antenna हो गया तब क्या करोगे सर, कौन सा antenna, स्मॉल डायपोल antenna, उस केस में क्या करोगे सर, उस केस में भी सर कर लेंगे कुछ ना कुछ। स्मॉल डायपोल antenna मतलब माइनस एल बाई टू और ये लेंथ हो जाएगा एल बाई टू, ये लेंथ हो जाएगा एल। अब हमें देखना है तो स्मॉल डायपोल antenna में मान लो लेंथ कितना है, उस केस में लेंथ मान लो लेमडा बाई टेन से छोटा है, इसका दस टुकड़ा करेंगे तो कैसा दिखेगा सर, अगर मैं लेमडा को दस टुकड़ा करूं तो कैसा दिखेगा सर, सर दस टुकड़ा करेंगे तो सर ऐसा लेंथ दिखेगा, कैसा दिखेगा, ऐसा लेंथ दिखेगा सर, ऐसा लेंथ दिखेगा सर। इसका दस टुकड़ा एक छोटा सा टुकड़ा दिखेगा, तो यानी ये छोटा सा टुकड़ा दिखेगा, यानी हमारा एक लीनियर ग्राफ दिखेगा सर। कैसा ग्राफ दिखेगा, लीनियर, तो हमारा ये लीनियर ग्राफ होगा, यानी इस स्मॉल लेंथ में हमारा ग्राफ क्या होगा, लीनियर, हमारा करंट क्या होगा, लीनियर, तो यहाँ पे लीनियर करंट मिलेगा। क्यों, क्योंकि लेमडा बाई टेन इसमें लीनियर दिखेगा, छोटा सा टुकड़ा दिखेगा, और टुकड़ा पे क्या दिखेगा हमें, करंट लीनियरली वेरी दिखेगा। जब लीनियरली वेरी दिखेगा तो यहाँ से करंट क्या होगा, जीरो, और जीरो से लीनियरली वेरी करके मैक्सिमम होगा, और मैक्सिमम से लीनियरली वेरी करके जीरो हो जाएगा सर वापस, मैक्सिमम से लीनियरली वेरी करके जीरो हो जाएगा वापस, तो लो जीरो हो गया, जीरो से मैक्सिमम, मैक्सिमम से जीरो, आ गया आपका लीनियर वेरिएबल। तो ये करंट आ गया डिस्ट्रीब्यूशन किसमें, लीनियर antenna में, सॉरी शॉर्ट डायपोल antenna में। तो शॉर्ट डायपोल antenna या स्मॉल डायपोल antenna में लीनियरली वेरी करता है, क्योंकि जीरो है, जीरो से मैक्सिमम होगा, फिर मैक्सिमम से जीरो होगा, क्योंकि यहाँ पे ओपन सर्किट है तो जीरो होना है, और यहाँ पर भी ओपन सर्किट है तो जीरो होना है। तो जीरो से जीरो होना है तो पहले जीरो से इंक्रीज करेगा, इंक्रीज से डिक्रीज करेगा, लीनियरली वेरिएबल हो गया।
तो लीनियर वेरिएबल में कैसा बनता है हमारा ग्राफ? हमारा ट्रायंगुलर बनता है। तो देखो ये हमारा स्मॉल डाइपोल antenna का हो गया, लीनियर वेरिएबल में हमारा ट्रायंगुलर बनता है। और ट्रायंगल का जानते हो आप लोग एवरेज वैल्यू क्या होता है? आई नॉट बाई टू होता है। तो इसका average value I naught by two होगा। इसका हम इक्वेशन लिख सकते हैं। जी सर, इक्वेशन क्या होगा सर? तो इक्वेशन हो जाएगा हमारा, क्या हो जाएगा equation? I naught one plus two Z L by L, I naught one minus two Z L by L, minus L by two से लेकर जीरो तक ये फॉर्मूला हो जाएगा, और जीरो से एल तक ये इक्वेशन हो जाएगा। तो ये इक्वेशन आ गया किसका? शॉर्ट डाइपोल antenna का। तो शॉर्ट डाइपोल antenna का ये करंट का इक्वेशन आ गया। अब कहोगे सर इक्वेशन कैसे पता करेंगे कि ये सही है गलत है? आसानी से पता कर लोगे। माइनस एल बाई टू रख दो, कितना लेंथ रख दो? माइनस एल बाई टू, और एल बाई टू रख दो तो आसानी से आ जाएगा। एल बाई टू रख दो और माइनस एल बाई टू रख दो। तो मैं माइनस एल बाई टू रखता हूँ, माइनस एल बाई टू रखूंगा तो क्या होगा हमारा? माइनस एल बाई टू रखूंगा तो ये रखा मैंने, तो क्या आएगा सोच के बताओ। उस केस में क्या आएगा हमारा? तो उस केस में हमारा यहाँ पर रखो minus L by two, minus L by two रखेंगे तो z is equal to minus L by two और टू बाई एल क्या हो जाएगा? माइनस वन हो जाएगा। वन माइनस वन क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर वैल्यू कितना हो जाएगा? जीरो। अगर तुम z का वैल्यू जीरो रखो तो जीरो रखोगे तो क्या हो जाएगा? ये जीरो हो जाएगा, तो ये वन माइनस जीरो वन हो जाएगा, तो आई नॉट आ जाएगा। अगर तुम एल बाई टू रखो, एल बाई टू रखोगे तो क्या हो जाएगा? एल बाई टू और two by L cancel out होकर वन हो जाएगा, वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, यानी यहाँ पे हमारा करंट जीरो हो गया। अगर जेड का वैल्यू जीरो रख दो, जीरो रखोगे तो क्या हो जाएगा? ये हमारा पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, वन माइनस जीरो वन हो जाएगा, यानी हमारा आई नॉट हो जाएगा, आई नॉट हो गया। तो ये लाइन का इक्वेशन से तुमने निकाल लिया, आसानी से समझ लिया। तो ये हमारा लीनियर फार्मूला होता है, किसका? हमारा शॉर्ट डाइपोल और स्मॉल डाइपोल antenna का। फिर हमारा कौन सा antenna आता है बाबू? फिर हमारा antenna आता है large dipole antenna. Large dipole antenna का क्या होता है कि सर उसमें हमारा लेंथ जो होता है लार्ज डाइपोल antenna, देखो तो लार्ज डाइपोल antenna जैसे ऐसे होता है, क्या हमारा लेंथ हो जाए लेमडा बाई टू, हमारा लेंथ हो जाए लेमडा बाई फोर। जब लेंथ लेमडा बाई टू होगा तो उसे हाफ वेव डाइपोल antenna बोलेंगे, जब लेंथ लेमडा बाई फोर हो जाएगा उसे quarter wave length of dipole antenna बोलेंगे। यानी यानी लेंथ क्या होगा? Lambda by two, lambda by four, lambda by eight, lambda by three, lambda by two, lambda by three, ऐसा टर्म्स में होगा। तो यानी बड़े बड़े लेमडा के आसपास वैल्यू आ रहा है, जब लेमडा के आसपास वैल्यू आता है तो हम लोग उसे लार्ज डाइपोल antenna ले लेते हैं। तो लार्ज डाइपोल antenna में क्या होगा? कुछ नहीं, बस समझ जाओगे, आसानी से समझ जाओगे। ये हमारा antenna है जी सर, और ये, लेकिन ये क्या है इस बार, लार्ज है। जी सर, लार्ज है मतलब मैं क्या मान लूँ, क्वार्टर वेवलेंथ का मान लेता हूँ। मान लो मेरा लेंथ क्या है, quarter wavelength, lambda by four है। जी सर, अब यहाँ पे तुम ग्राफ बना दो और इसमें लेमडा बाई फोर खोजो कितना होगा, आसानी से जवाब दे पाओगे। ये हमारा हो गया लेमडा, ये हमारा लेमडा हो गया। इसमें मैं पूछूँ लेमडा बाई फोर कैसा दिखेगा सर, लेमडा बाई फोर ऐसा दिखेगा sir, lambda by four, lambda by two ऐसा दिखेगा सर, लेमडा बाई टू। यानी इस केस में कैसा वेव बनेगा, साइनोसोडल वेव बनेगा। कैसा बनेगा, साइनोसोडल। यानी अगर मैं पूछूँ यहाँ से कि ये हमारा लेंथ लेमडा बाई फोर है, जी सर लेमडा बाई फोर है तो ऐसा कुछ पीक बनेगा, लेमडा बाई टू है तो ऐसा कुछ पीक बनेगा। तो देखा आपने करंट डिस्ट्रीब्यूशन कैसा आ गया, साइनोसोडल आ गया। छोटा वाला पीक आएगा तो लेमडा बाई फोर, पूरा पूरा हाफ वेव आ जाएगा तो लेमडा बाई टू। तो आप देखो यहाँ से आप बता सकते हो। तो यानी इसमें करंट डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है, इसमें करंट डिस्ट्रीब्यूशन हमारा साइनोसोडल होता है। तो आपसे क्वेश्चन गेट में पूछ लेगा, क्या पूछेगा, what is the current distribution in Hertzian dipole antenna, क्या आंसर दोगे, constant. What is the current distribution in small dipole antenna, that means triangular. What is the current distribution in, uh, large dipole antenna, that means sinusoidal. बस यही आपसे क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा पूछेगा, बहुत ही खुश होगा तो इतना ही पूछेगा आपसे। और आपको मैंने बहुत डिटेल में बता दिया, तो याद रहेगा कि कब कैसा क्यों आता है, तो थोड़ा आसान होता है याद करना। तो देखो यहाँ पे हमारा हर्जियन डाइपोल antenna का कांस्टेंट होता है, स्मॉल डाइपोल antenna का लीनियर होता है, और लार्ज डाइपोल antenna का साइनोसोडल होता है। कैसा होता है, साइनोसोडल, साइनोसोडल antenna. ये हमारा साइनोसोडल हो गया। ये साइनोसोडल का ग्राफ होता है, इससे हम लोग आगे मैथमेटिक्स करके एमटेक में इलेक्ट्रिक फील्ड से डायरेक्टिविटी, रेडिएशन रेजिस्टेंस ये सब निकालते हैं। यहाँ से हमारा डेरिवेशन स्टार्ट होता है antenna में, एमटेक में। तो इसीलिए आपसे बेसिक वाला सवाल जरूर पूछ लेगा, what is the current distribution of small dipole antenna, what is the current distribution of short dipole antenna, what is the current distribution of large dipole antenna, what is the current distribution of Hertzian dipole antenna, what is the current distribution of, आपको क्या पूछ लेगा, हर इन्फिनाइटेसिमली स्मॉल डाइपोल antenna, या लेंथ दे देगा और लेंथ को लेमडा से कंपेयर करके फिर आपको बताना पड़ेगा कि कैसा करंट डिस्ट्रीब्यूशन होगा।
ज़्यादा खूब खुश होगा तो लेंथ दे देगा, फ्रीक्वेंसी दे देगा। अब फ्रीक्वेंसी का तुम क्या करोगे, लेमडा निकालोगे, लेंथ पता ही है, एल बाई लेमडा करके तुम लेंथ को लेमडा से कंपेयर कर लोगे, और जैसे ही लेंथ को लेमडा से कंपेयर कर लोगे तो तुम्हें पता चल जाएगा क्या कि करंट डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा। अगर लेमडा बाई फिफ्टी से छोटा है लेंथ तो बोलोगे सर कांस्टेंट करंट डिस्ट्रीब्यूशन होगा। अगर लेमडा बाई फिफ्टी और लेमडा बाई टेन के बीच में है तो sir linear current distribution, triangular current distribution होगा। और अगर लेमडा बाई टेन से ज़्यादा है तो साइनसोइडल करंट डिस्ट्रीब्यूशन होगा। ऐसा क्वेश्चन आपसे बना के आएगा और ये आएगा जरूर, याद रखना, ये आएगा जरूर, आ जाए, दो साल बाद आए, चार साल बाद आए, आएगा जरूर, याद रखना, क्वेश्चन आना ही है। ये हम बोलते हैं वो सही बोलते हैं, याद रखना, क्वेश्चन आना है तो आना है। क्यों? क्योंकि मैं जानता हूं यहां से एमटेक में आपका पूरा मैथमेटिक्स स्टार्ट होता है। पूरा मैथमेटिक्स एमटेक में जब हम antenna पढ़ते हैं तो उसके बारे में पूरा डेरिवेशन करते हैं हम लोग, इसीलिए वो पूछेगा जरूर, क्योंकि वो जानना चाहेगा कि तुम बेसिक जानते हो कि नहीं, तुम बीटेक बीटेक में बेसिक पढ़े हो कि नहीं। बीटेक में तो बहुत डिटेल में पढ़ते हैं, लेकिन बेसिक पढ़े हो कि नहीं ये जानना चाहेगा तुमसे, तो बेसिक के लिए पूछेगा। अब जैसे ये रीजन है, इस रीजन को समझाने के लिए मुझे कम से कम दो घंटा चाहिए। अब दो घंटा मैं बैठ के इस पर डिस्कस करूं तो बैठ के पता चलेगा पागल ही हो जाओगे। तो इसमें हम आपको ये बता सकते हैं, एक च्युइंगम कंसेप्ट से मैंने ये कंसेप्ट सीखा है। क्या सीखा है च्युइंगम कंसेप्ट से, आपको समझा देता हूं, याद रहेगा, बहुत अच्छा याद रहता है। क्या होता है, जब हम च्युइंगम एक लिए, उसे चबाने के बाद से अब उसको दीवार में चिपका दिए। कहाँ चिपका दिए? दीवार में। और दीवार में चिपकाने के बाद से च्युइंगम की कहानी सुन रहे हैं। तो जो च्युइंगम है वो क्या है आपका? फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड है। और जो आपका दीवार है वो antenna है, ऐसा सोचिएगा। तो antenna क्या है? दीवार। और आप दीवार जो भी वॉल होगा, दीवार, और आपका जो च्युइंगम है वो क्या है? वो आपका वेव है या इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड है। तो जब चिपकाए रहोगे दीवार से तो आपका क्या होगा, दीवार से जब चिपकाओगे च्युइंगम को तो च्युइंगम चिपका रहेगा जी सर, तो उसे हम लोग बोलते हैं नियर फील्ड। जैसे जैसे उस च्युइंगम को आप दीवार से निकालोगे, अभी कुछ देर तक चिपका ही रहेगा। जब तुम उसे दीवार से निकालना चाहोगे तो कुछ देर तक क्या रहेगा, वो चिपका ही रहेगा। तो जब तक चिपका रहा पूरा दीवार से च्युइंगम, उसे नियर फील्ड बोलते हैं। यानी जब तक electric field magnetic field attach रहा दीवार antenna से, उसे हम लोग नियर फील्ड बोलते हैं। तो तुमने च्युइंगम दीवार से चिपका दिया, उसे धीरे धीरे निकालना स्टार्ट किया, तो अभी तुम्हारा रीजन चल रहा है जब वो पूरा चिपका ही है। फिर एक ऐसा रीजन आएगा जब वो चिपका भी होगा और बाहर भी निकल रहा होगा। फिर एक ऐसा रीजन आएगा जब वो पूरा बाहर आ जाएगा। तो तीन रीजन होंगे, एक क्या दीवार से पूरा चिपका रहेगा, एक क्या दीवार से बाहर आ रहा है और चिपका हुआ है, एक क्या पूरा दीवार से बाहर आ गया। वही कंसेप्ट यहाँ पे है।
कि तुमने जब दीवार से पूरा चिपका हुआ है उसे नियर फील्ड रीजन बोलते हैं, दीवार से चिपका हुआ है और बाहर आ रहा है उसे फ्रेस्नेल्स रीजन बोलते हैं, और जब दीवार से पूरा बाहर आ जाता है उसे हम लोग फार फील्ड बोलते हैं। ठीक है जी सर। दीवार से जब चिपका हुआ है तो वो पूरा antenna के साथ अटैच है, पूरी antenna के साथ प्रॉपर्टी फॉलो करेगा, यानी electric field magnetic field antenna के साथ जुड़ा हुआ है। और जब जुड़ा हुआ है इसका मतलब वो क्या है, वो हमारा अभी रेजोनेटिंग स्टेट में है, वो अभी स्टोरिंग स्टेट में है, एनर्जी स्टोर हो रहा है, उसके फॉर्म में एनर्जी बन रहा है, पनप रहा है एनर्जी, antenna से एनर्जी पनप रहा है, निकल रहा है। तो antenna से जब अटैच है तो वो क्या है, स्टोरिंग नेचर का है। और antenna से जब धीरे धीरे निकलने लगेगा वेव तो वो कैसा नेचर का हो जाएगा, फिर वो हमारा नेचर हो जाएगा कि वो अब, अब क्या हुआ है, भागने की कोशिश भी कर रहा है और उससे अटैच भी है, यानी एनर्जी स्टोर भी कर रहा है और रेडिएट करने की भी कोशिश कर रहा है। और जब antenna से पूरा डिसअटैच हो जाएगा तो डिसअटैच हो जाएगा तो क्या हो गया, पूरा रेडिएटिंग नेचर का हो गया। अब वो रेडिएट करेगा, दूसरे antenna के पास जाएगा, वो सिग्नल बन चुका है वो। तो जब अटैच था उसके एनर्जी के फॉर्म में बन रहा था, अटैच और निकल रहा था, एनर्जी का फॉर्म भी बन रहा था और रेडिएट होने की भी कोशिश कर रहा था। और जब पूरा निकल गया तो पूरा रेडिएट होना स्टार्ट कर दिया। इसी तीन रीजन को हम लोग क्या बोलते हैं, नियर फील्ड, फ्रेस्नेल्स रीजन और far field. Near field R one distance तक होता है, यानी यहाँ तक अटैच रहता है, और फार फील्ड आर टू डिस्टेंस के बाद आता है। तो यानी आर वन से आर टू के बीच में क्या होता है, अटैच भी है और निकल भी रहा है, तो उसे फ्रेस्नेल्स रीजन बोलते हैं। तो हमारा नियर फील्ड क्या होता है, आर वन से छोटा। हमारा फार फील्ड क्या होता है बाबू, आर वन से छोटा हमारा नियर फील्ड होता है। और आर वन से आर टू के बीच को फ्रेस्नेल्स रीजन बोलते हैं, और आर टू से बड़ा हो जाएगा तो फार फील्ड बोलते हैं। अब हमारे लिए दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्या कि आर वन का वो क्या वैल्यू होगा और आर टू का क्या वैल्यू होगा। तो आपसे पूछा जाएगा आर वन का वैल्यू क्या होगा, आप यहाँ से आप देख सकते हो कि सर ये मेरा आर वन का वैल्यू है। एल क्या है, length of the dipole antenna है। लेमडा क्या है, फ्रीक्वेंसी के इससे डिपेंड करेगा, तो point six three L cube by lambda होता है, point six three L cube by lambda होता है। ठीक है, थैंक यू। तो point six three L cube by lambda हो गया। और हमारा जब हमारा बाहर निकल जाएगा तो क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा तो वो हमारा हो जाएगा, बहुत दिनों से पढ़ा रहा हूँ ना बाबू ऑफलाइन, ऑनलाइन आज दो साल चार साल से स्टार्ट हो रहा है, मैं चौदह साल बारह चौदह साल हो गए पढ़ाते हुए।
समझाना पड़ता है सामने, कैसे समझाओगे? वहां पे तो सीरियस बंदे पढ़ने आते हैं, तो देखना पड़ता है हमें। तो two L square by lambda होता है, क्या होता है? Two L square by lambda. अगर पैराबोलिक डिश antenna दे देगा तो two D square by lambda हो जाएगा। डिश antenna दे दिया तो डायमीटर ले लेंगे एल के जगह पे, और अगर मेरा डायपोल antenna दे दिया तो लेंथ ले लेंगे। ये फार्मूला आपको याद रखना पड़ेगा। ये हमारा नियर फील्ड का क्या होता है, तो point six three L cube by lambda का अंडर रूट, और फार फील्ड का क्या होता है, two L square by lambda होता है। ये बातें हमें याद रखना। और डिस्टेंस जहाँ पे रेडिएशन फील्ड और इंडक्टिव फील्ड, मतलब रेडिएशन फील्ड मतलब जो रेडिएट हो रहा है, और इंडक्टिव फील्ड मतलब जो स्टोर हो रहा है, तो वो डिस्टेंस जहाँ पे हमारा क्या हो जाए, जहाँ पे हमारा स्टोर और क्या रेडिएशन बराबर हो जाए, डिस्टेंस एट विच जहाँ पे हमारा क्या हो जाए, radiation field and inductive field are equal, equal हो जाए, आर इक्वल। जिस डिस्टेंस पे ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, रेडिएशन फील्ड और इंडक्टिव फील्ड, उस डिस्टेंस का क्या वैल्यू होता है, वन बाई बीटा होता है, वन बाई बीटा होता है, यानी आर इज इक्वल टू क्या होता है, वन बाई बीटा। बीटा क्या होता है sir, two pi by lambda होता है, यानी लेमडा बाई टू पाई हो जाएगा। तो ये हमारा वैल्यू होता है। या ऐसे याद रख सकते हो, B R is equal to one. तो आर क्या है, डिस्टेंस है, जहां पे इंडक्टिव फील्ड और रेडिएटिंग फील्ड बराबर है, उसी को हम लोग ये डिस्टेंस को बोलते हैं। अब ये पॉइंट समझने के लिए आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना पड़ेगा। आपको इलेक्ट्रिक फील्ड में देखना पड़ेगा कौन सा इंडक्टिव फील्ड है, कौन सा रेडिएटिंग फील्ड है, फिर दोनों फील्ड को बराबर करना पड़ेगा, तब जाके ये समझ में आएगा कि ये कैसे डिराइव हुआ। तो उसके लिए आपको पहले फील्ड निकालना यानी डेढ़ घंटा, फिर उसको निकाल के उसको बराबर करना, फिर एक घंटा, समझना है पावर वावर को तो एक घंटा, फिर जाके ढाई घंटे बाद ये समझ में आएगा कि ये कैसे आया। ये हम लोग दो क्लास में समझे थे कि ये क्या होता है, जब हमारा टीचर समझा दिया था एमटेक में। लेकिन ये क्वेश्चन पूछता है भैया, पीएसयू में बहुत आता है, इसीलिए मैं आपको बता दिया कि स्टोरिंग नेचर और रेडिएटिंग नेचर जब बराबर हो जाएंगे उस डिस्टेंस को क्या बोलेंगे, two lambda by two pi होगा। बस लेमडा कैसे निकाल लोगे, तो B P by F lambda आ जाएगा, टू पाई जानते ही हो, डिवाइड कर दोगे तो आपको डिस्टेंस आ जाएगा। क्वेश्चन बनवाऊंगा, हाँ बनवाऊंगा मैं इससे, नहीं बनवाऊंगा तो काम होगा नहीं होगा। अब, अब इसको थोड़ा सा कुछ देर बाद पढ़ते हैं, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं।
चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन, इसी से पहला क्वेश्चन पूछा है। एट फीट का है, मतलब कितने मीटर का है, टू पॉइंट फाइव फोर मीटर का। पैराबोलिक डिश antenna है, कितना फ्रीक्वेंसी है, फोर गीगाहर्ट्ज है। मिनिमम डिस्टेंस पूछ रहा है जहां पे हमारा फार फील्ड का, यानी R should be greater than equal to R two होता है, और आर टू क्या होता है, two D square by lambda होता है। यानी आर मिनिमम क्या हो जाएगा सर, आर मिनिमम हो जाएगा two D square by lambda. Distance diameter कितना है सर, टू पॉइंट फोर मीटर है, और लेमडा कितना है sir, C naught by F है। लेमडा हमारा सी नॉट बाई एफ हो जाएगा या बी पी बाई एफ हो जाएगा। तो lambda is equal to B P by F. B P नहीं दिया है तो आप सी नॉट ले लो, तो सी नॉट बाई एफ हो जाएगा। सी का value three into ten to power eight, F का वैल्यू आपको पता होगा कितना, फोर गीगा हर्ट्ज, तो four into ten to power nine, तो ये आ जाएगा आपका कितना, आपका three by four, three by forty आ जाएगा। तो लेमडा आ गया थ्री बाई फोर्टी। अब इसको मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हो, तो two into two point four into forty into point eight, two point four को डिवाइड करोगे तो देख लो कितना आ रहा है बाबू, आठ चौका बत्तीस, बत्तीस दूनी का चौंसठ, चौंसठ इंटू टू पॉइंट फोर कर दो तो sixty four into two point four, one fifty three point six metre, one fifty three point six metre, एक सौ पचास मीटर दे दो, एक सौ पचास मीटर। आसान से समझ में आ गया जी सर। तो आपको बस इसमें ध्यान देना था, अगर आप अच्छे से समझ जाओगे तो काम खत्म हो जाएगा, नहीं तो टफ तो टफ है ही। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है, एक antenna एक्साइटेड विथ है, फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है क्या जी sir, sinusoidal current frequency one megahertz, induction field और radiation field are equal at a distance D. तो क्या बोला है, इक्वल है कौन, इंडक्शन फील्ड और कौन, रेडिएशन फील्ड, डी डिस्टेंस पे। तो पूछ रहा है the value of D will be, तो डी का वैल्यू पूछ रहा है, तो डी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, one by beta, D is equal to one by beta हो जाएगा। तो हमारा D is equal to one by beta आ गया। Beta is equal to lambda by two pi हो जाएगा, और lambda is equal to V P by F होता है। वीपी नहीं दिया तो सी नॉट ले लो और सी नॉट बाई एफ कर दोगे। सी नॉट कितना हो गया, three into ten to power eight, और एफ कितना है, ten to power six, three hundred metre हो जाएगा। Three hundred metre divide by two pi, two pi को सिक्स मान लो लगभग, तो ये पचास मीटर के आसपास आ जाएगा, पचास मीटर के आसपास सिक्स मान लो, तो आंसर क्या हो जाएगा, बी, पचास मीटर आंसर हो गया। अप्रोक्सीमेटली पूछा होगा, देखो।
नियरली पूछा है, आसान सा क्वेश्चन आता है। अब एक नंबर का क्वेश्चन है, आराम से बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है भाई? In a certain material medium the propagating electromagnetic wave attain 60% the velocity of light, यानी वीपी जो है वो क्या है, 60% है सी नॉट के। जी sir. And the distance at which electromagnetic wave F दिया हुआ है कितना, 10 megahertz, will have same magnitude, क्या बोला है, same magnitude of induction as well as radiation field. तो इंडक्शन और रेडिएशन फील्ड हमारा बराबर है। जी सर। तो यहाँ से लेमडा निकाल लेंगे वीपी बाई एफ करके। वीपी कितना है, 0.6 into three into ten to power eight, and F कितना है हमारा, एफ है ten to power seven, ten megahertz है, थर्टी इंटू थ्री तो छः थ्री का अठारह, एटीन आ जाएगा लेमडा। कितना मीटर आ गया, 18 मीटर। और डी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन बाई बीटा, यानी lambda by two pi. One by beta मैं बार बार क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि टू पाई बाई लेमडा था कि लेमडा बाई टू पाई था भूल जाओगे, लेकिन वन बाई बीटा जल्दी भूलोगे नहीं, इसीलिए वन बाई बीटा बार बार लिख रहा हूँ। अब 18 और divide by two pi, nine by pi हो जाएगा, लगभग 3 के आसपास आ जाएगा। 3 के आसपास यानी कौन सा हो जाएगा, 2.9 मीटर, 2.9 मीटर। आसान सा क्वेश्चन था। अब क्या देखेंगे बाबू, अब हम लोग देखेंगे कि अब क्या देगा। अब यहाँ से हम लोग का क्वेश्चन स्टार्ट हो गया एक तरह से। सोचो कि मान लो ये इलेक्ट्रिक फील्ड का इक्वेशन दे दिया और ये मैग्नेटिक फील्ड का इक्वेशन दे दिया, और आपका ईटा जो होता है वो क्या होता है, electric field upon magnetic field होता है। तो आप electric field upon magnetic field करोगे तो ईटा के बराबर होगा। देखो I naught D L four pi R cut जाएगा, साइन थीटा साइन थीटा कट जाएगा, जे बीटा जे बीटा कट जाएगा, ई का पावर जे बीटा कट जाएगा, ए थीटा ए फाई हमारा तक डायरेक्शन है, तो हमारा इसका रेशियो क्या आएगा, ईटा के बराबर आएगा। तो पहला क्वेश्चन आपको इलेक्ट्रिक फील्ड दे देगा, मैग्नेटिक फील्ड पूछेगा, तो आप electric field upon magnetic field लगा के क्या निकाल लोगे, ईटा निकाल लोगे किसी भी दुनिया में। बस याद रखना कि वो फार फील्ड होना चाहिए। फार फील्ड मतलब रेडिएटिंग नेचर होना चाहिए। रेडिएटिंग नेचर होगा तभी वो हमारा टीईएम मोड होगा। अगर antenna से अटैच है तो टीईएम मोड नहीं होगा, यानी नियर फील्ड में नहीं होगा, फ्रेस्नेल्स रीजन में नहीं होगा। कब होगा वो? वो जब हमारा फार फील्ड हो जाएगा तभी होगा। तो फार फील्ड में हमारा E by eta, E by H क्या होता है, ईटा होता है। ये इक्वेशन नहीं याद रखना, मेरे से आप दो दिन बाद पूछोगे ये इक्वेशन याद नहीं रहेगा ना, मैं कभी याद करूंगा ना मैं कभी याद करूंगा। तो कहोगे सर ये क्यों पढ़ा रहे हो, ये इक्वेशन क्यों देती है? ये इक्वेशन देके आपसे कहेगा कि भैया अब बताओ कि डायरेक्टिविटी क्या होगा, अब बताओ कि पी रेड क्या होगा, अब बताओ कि यू थीटा फाई क्या होगा, अब बताओ कि रेडिएशन रेजिस्टेंस क्या होगा, ये आपसे पूछेगा।
आपसे ये पूछेगा। तो आपको ये निकालना सिखा रहा हूं कि आपका रेडिएशन रेजिस्टेंस कैसे निकालोगे, टोटल पावर कैसे निकालोगे, पावर डेंसिटी कैसे निकालोगे, पावर इंटेंसिटी कैसे निकालोगे, और साथ साथ आप रेडिएशन रेजिस्टेंस कैसे निकालोगे, डायरेक्टिव गेन कैसे निकालोगे, डायरेक्टिविटी कैसे निकालोगे, ये क्वेश्चन आपसे बना के पूछेगा। ठीक है, हाँ जी बाबू, सच्चाई है। चलिए देखते हैं आगे। तो ये हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड का इक्वेशन दिया हुआ है। अब इससे हम लोग डाटा निकालेंगे। डाटा निकालेंगे तो सबसे पहले मैं पूछूंगा इसका पी रेड निकालो। क्या निकालो? P red. तो पी रेड से पहले मैं पूछूंगा इसका ई नॉट कितना है, तो बोलोगे सर इसका E naught I naught D L, D L मतलब लेंथ हो गया किसका, इन्फिनाइटेसिमल डाइपोल antenna का, फोर पाई आर, आर क्या हो गया, डिस्टेंस हो गया, इनटू साइन थीटा। कहोगे सर ये तो देखा देखा इक्वेशन लग रहा है, पहला इक्वेशन कल antenna में यही लिया था। क्या लिया था मैंने, hundred by R into sine theta, याद करो hundred by R into sine theta, GATE में पूछ चुका है, फिर पूछेगा, याद रखना, फिर पूछेगा, फिर आएगा क्वेश्चन, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएगा, इंटू ईटा इंटू बीटा, ये हमारा क्या हो गया सर, ये एम्पलीट्यूड हो गया, ये वाला पार्ट फेज देता है, ये डायरेक्शन देता है, यानी ये हमारा एम्पलीट्यूड हो गया सर। उसी तरह मैं पूछूं आपसे एच नॉट क्या होगा, तो एच नॉट भी बता दोगे, I naught D L upon four pi R into sine theta into eta into beta, eta नहीं आएगा, अब बीटा आएगा केवल। जी सर। अब बीटा का वैल्यू क्या होता है, टू पाई बाई लेमडा होता है, रख दो तो पाई पाई कट जाएगा, थोड़ा हमारा पाई से झंझट छूट जाएगा, पाई से छुटकारा मिलेगा, ठीक है। <laughs> तो हम ईटा का बीटा का वैल्यू रख देंगे तो क्या हो जाएगा, टू पाई बाई लेमडा रख सकते हैं। जी सर, रख लेंगे अभी। तो सबसे पहले हम लोग क्या निकालेंगे, पी रेड निकालेंगे। क्या होगा पी रेड? पी रेड होता है E R M S square upon eta into क्या होता है, ए पी कैप। या दूसरा भी फॉर्मूला होता है, क्या होता है, E naught into H naught divide by two A P cap. तो हम पी राइट का formula E naught into H naught divide by two A P cap लगा देंगे। तो यहाँ से हम लोग पी राइट निकालेंगे। पी राइट क्या हो जाएगा सर, तो पी राइट हो जाएगा E naught into H naught, यानी आई नॉट डी एल का बाई are का होल स्क्वायर हो जाएगा। जी sir, E naught into H naught करोगे तो आई नॉट डी एल का होल स्क्वायर हो जाएगा और साइन स्क्वायर भी हो जाएगा। जी सर, और साथ में हमारा क्या हो जाएगा, ईटा भी हो जाएगा एंड बीटा स्क्वायर भी हो जाएगा, साथ में टू पाई भी हो जाएगा। तो बीटा बाई फोर पाई का होल स्क्वायर कर देता हूँ, थोड़ा कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। जी सर, और डिवाइड बाई टू कर देता हूँ।
अब बीटा बाई फोर पाई क्या होता है सर? तो sir beta by four pi हमारा होता है, क्या होता है बीटा बाई फोर पाई? तो बीटा हमारा होता है टू पाई बाई लेमडा और फोर पाई से डिवाइड कर दोगे तो हो जाएगा हमारा two pi by lambda divide by four pi, तो हो जाएगा lambda by two, तो वन बाई टू लेमडा हो जाएगा। जी सर, तो वन बाई टू लेमडा रख देंगे तो क्या आ जाएगा हमें, I naught D L by lambda का, डी एल बाई आर का whole square and sine square theta and lambda by two का whole square divide by two आ जाएगा, इंटू ईटा आ जाएगा। जी सर आ गया। जी सर थोड़ा देखने में अच्छा लग रहा है। ईटा का वैल्यू भी 120 पाई रख सकते हो, तो ईटा का वैल्यू 120 पाई रख दो, ईटा का वैल्यू 120 पाई रख दो। अब काट कूट के आंसर ला दो, फिर वेक्टर में नहीं निकाल दे। काट कूट के आंसर लाओगे तो क्या बनेगा, यहाँ से दो, दो दूनी का चार और चार आठ तीस, तीस पंद्रह आ जाएगा, फिफ्टीन पाई आ जाएगा। जी सर आगे देखते हैं हम लोग क्या हो जाएगा, lambda two one by two lambda होगा, सॉरी। अब इसको सॉल्व करते हैं, क्या मिलेगा हमें, हम्म, तीस चार हो जाएगा, चार तीन तीस, अब बीस कितना हो जाएगा हम लोग को, ये वैल्यू हो जाएगा तीस के आसपास, तो ये आ जाएगा P rad is equal to I naught square D L by lambda का whole square, D L by lambda का whole square sine square theta और वन बाई आर बच रहा है तो R square into fifteen pi हो जाएगा, one by R square into sine square theta और इंटू फिफ्टीन पाई हो जाएगा। अब ये पी राइड आ गया, किस डायरेक्शन में आएगा सर, तो ए आर कैप में ये प्रोपेगेट कर रहा है तो ए आर कैप आ जाएगा। You theta phi निकाल सकते हो क्या सर, तो हाँ सर you theta phi निकाल सकते हैं, R square into P rad कर देंगे। जी sir R square into P rad करोगे तो क्या मिलेगा, I naught square D L by lambda का whole square into fifteen pi into sine square theta. Ji sir तो इसको तुम कांस्टेंट मान लो, आगे हम कल यूज करेंगे। क्या होता है ये, के साइन स्क्वायर थीटा होता है। जी सर तो के साइन स्क्वायर थीटा आ गया, यानी constant into sine square theta. क्यों, करंट कांस्टेंट होगा, लेंथ कांस्टेंट होगा, लेमडा कांस्टेंट होगा, एक खास फ्रीक्वेंसी पे सब कांस्टेंट होंगे, सब दिया होगा तो एक कांस्टेंट वैल्यू होगा, केवल थीटा के हिसाब से you theta phi very करेगा। तो you theta phi क्या आता है डाइपोल antenna का, के साइन स्क्वायर थीटा आता है। अब जैसे ही you theta phi ये आ गया तो अब तुम क्या निकाल लोगे you theta phi से, अब तुम निकाल सकते हो you theta phi का मैक्सिमम वैल्यू।
जी सर, चाहे यू थीटा फाई से अभी डब्लू नॉट निकाल सकते हो। तो डब्लू नॉट कितना हो जाएगा बाबू? डब्लू नॉट बाद में निकालेंगे, पहले यू थीटा फाई से आप डायरेक्टिव गेन निकाल लो, तो डब्लू नॉट की जरूरत पड़ेगी, सॉरी। चलो तो डब्लू नॉट क्या हो जाएगा हम लोग को? डब्लू नॉट हो जाएगा U theta phi into sine theta into D theta D phi होता है, कल ही क्लास में बताया था। तो यू थीटा फाई क्या हो जाएगा? के साइन स्क्वायर थीटा, जी सर, और क्या हो जाएगा? Sine theta into D theta into D phi हो जाएगा। अब थीटा कहाँ से कहाँ तक होगा सर? जीरो से पाई के बीच में होगा। फाई कहाँ से कहाँ तक के बीच में होगा? जीरो से टू पाई के बीच में होगा, जी सर। यानी यहाँ पे क्या आ जाएगा? के, और क्या आ जाएगा हम लोग को? साइन क्यूब थीटा हो जाएगा, और साथ में डी फाई का इंटीग्रेशन टू पाई हो जाएगा, तो टू पाई, और साइन क्यूब थीटा का इंटीग्रेशन होता है फोर टू बाई थ्री, हाँ फोर बाई थ्री हो जाएगा, क्या हो जाएगा? फोर बाई थ्री। तो आप इसका वैल्यू का इंटीग्रेशन कर लेना, फोर बाई थ्री आ जाएगा, यानी eight pi by eight pi by three into K होता है। तो ये डब्लू नॉट निकालने को आपको गेट में क्वेश्चन दिया था, ई इलेक्ट्रिक फील्ड दे दिया था, तो आपको पी राइट निकालना था, पी राइट से यू थीटा फाई निकालना था, यू थीटा फाई से आपको डब्लू नॉट निकालना था। ये गेट में क्वेश्चन दिया था दो हज़ार सत्रह अठारह के बीच में। अब उसके बाद से आप पी राइट निकाल लिए, तो अब क्या निकाल लोगे आप? डायरेक्टिविटी, डायरेक्टिव गेन निकाल लोगे। क्या हो जाएगा directive gain? Four U theta phi और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा? डब्लू नॉट। तो four pi U theta phi का वैल्यू कितना है सर? तो यू थीटा फाई का वैल्यू है के साइन स्क्वायर थीटा, जी सर, और divide by W naught eight pi by three into K. तो ये कितना हो जाएगा सर? ये वैल्यू हो जाएगा के के कैंसिल हो जाएगा, थ्री बाई टू आ जाएगा, तो three by two sine square theta होगा। तो directive gain of dipole antenna क्या होता है? Three by two sine square theta होता है। तो आपको डाटा बहुत चीज मिला। पहला डाटा क्या मिला? यू थीटा फाई क्या होता है? के साइन स्क्वायर थीटा होता है। डायरेक्टिव गेन कितना होता है? Three by two sine square theta होता है। ये काम का चीज़ है, बहुत काम आएगा आपको। अब डायरेक्टिविटी क्या होगा सर? तो डायरेक्टिविटी होगा सर हमारा थीटा का वैल्यू वन पाई बाई टू रख दो, पाई बाई टू रख दोगे तो डायरेक्टिविटी आ जाएगा थ्री बाई टू आ जाएगा, यानी वन पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो यानी डायरेक्टिविटी कितना होता है सर? तो आप बोलोगे सर डायरेक्टिविटी हमारा डी मैक्स होता है, और डी का मैक्सिमम वैल्यू कितना होगा सर? सर थ्री बाई टू हो जाएगा, यानी हमारा डायरेक्टिविटी कितना होता है डाइपोल antenna का? वन पॉइंट फाइव होता है। कौन सा डाइपोल antenna? Hertzian dipole antenna का, हर्जियन डाइपोल antenna का।
जी सर, हर्जियन डायपोल antenna का आपने डायरेक्टिविटी निकाल लिया। अब डायरेक्टिविटी निकाल लिया तो अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछेगा, रेडिएशन रेजिस्टेंस की बात आएगी। रेडिएशन रेजिस्टेंस क्या होता है? वो रेजिस्टेंस जिससे हम कंपेयर कर सकते हैं रेडिएटेड पावर को। रेडिएशन रेजिस्टेंस एक्चुअली में एग्जिस्ट नहीं करता है, लेकिन अगर मुझे पता करना है कि यह antenna कितना पावर रेडिएट करेगा तो वो हम रेडिएशन रेजिस्टेंस से बता देंगे। जैसे कि इसका रेडिएशन रेजिस्टेंस फिक्स है, मान लो 30 ओम है, इसमें जितना करंट फीड करेंगे उतना ये पावर रेडिएट करेगा। यानी antenna का एक चीज़ फिक्स होता है, वो क्या फिक्स होता है सर? रेडिएशन रेजिस्टेंस। वो एक्चुअली में होता है कि नहीं होता है? नहीं होता है। वो एक हाइपोथेटिकल चीज़ होता है जिसको हम लोग किससे चेक करते हैं? रेडिएटेड पावर से निकालते हैं। ये मान के निकालते हैं कि हमारा मान लो, मान लो पावर दिया हुआ है तो जो रेडिएटेड पावर है वो कितना है सर? तो सर रेडिएटेड पावर जो है वो आपका है डब्लू नॉट है, और डब्लू नॉट कितना है sir? Eight pi by three into K, तो एट पाई बाई थ्री और के का वैल्यू पुट कर दो। जी सर पुट कर देते हैं, थोड़ा अच्छा समझ में आएगा। तो eight pi by three into K हो गया। जी सर, के कितना है सर? तो के हमारा है I naught square D L by lambda का whole square into fifteen pi, I naught square D L by lambda का होल स्क्वायर इंटू फिफ्टीन पाई। जी सर, ये कट जाएगा शायद, तो ये कितना कटेगा? फाइव पाई से। जी सर, तो हमारा आ जाएगा आठ पाँच चालीस, फोर्टी पाई स्क्वायर, यानी हमारा आ गया forty pi square D L by lambda का होल स्क्वायर और इंटू आई नॉट स्क्वायर। जी सर, तो क्या होगा, कोई खास antenna होगा, मान लो तुम्हारे पास एक antenna है और उस antenna का लेंथ क्या है? फिक्स होगा। जो तुम्हारे पास antenna तुम्हें गिवन होगा उसका लेंथ फिक्स होगा। जिस फ्रीक्वेंसी पे काम कर रहे होगे वो भी फिक्स होगा, एक खास फ्रीक्वेंसी पे ही काम कर रहे होगे तो आपका लेंथ फिक्स होगा। एक खास फ्रीक्वेंसी पे काम कर रहे हो तो लेमडा भी फिक्स है, और 40 पाई स्क्वायर तो फिक्स ही है। यानी एक antenna तुमको दे दिया जाए और बोला जाए 5 गीगाहर्ट्ज पे काम कराना है, यानी उस antenna का क्या फिक्स है? ये पूरा वैल्यू फिक्स है। तो यानी तुम्हारा उस antenna का पावर किसके पे डिपेंड करने लगेगा? टोटली तुम्हारा उस antenna का पावर टोटली करंट पे डिपेंड करने लगेगा। तो तुम्हारा करंट कितना दे रहे हो उस पे डिपेंड करने लगेगा ये। तो जो जितना करंट दोगे उसके हिसाब से तुम्हारा पावर रेडिएट होगा। तो रेडिएट जो पावर हो रहा है वो किस पे डिपेंड करता है? करंट पे। एक खास antenna का लेंथ, उस पे फ्रीक्वेंसी और 40 पाई स्क्वायर तक कांस्टेंट होता है। तो यानी उस खास antenna को हम एक रेडिएशन रेजिस्टेंस से रिप्लेस कर देते हैं। यानी जब भी हमको पावर निकालना होगा तो करंट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें पावर आ जाएगा। I S I square I R M S square into R कर देंगे। अब I R M S हमको क्वेश्चन में दिया होगा, रेजिस्टेंस उस antenna का पता ही है, स्क्वायर करके ऐड कर देंगे, आ जाएगा आंसर।
समझ गए? यहाँ से देखो, यानी डब्ल्यू नॉट को तुम क्या लिख सकते हो, दूसरा कुछ भी लिख सकते हो, I R M S square into R R. ये आर आर किसी खास antenna के लिए फिक्स होता है, हाइपोथेटिकल होता है लेकिन फिक्स होता है, एक्चुअली में एग्जिस्ट नहीं करता है, ये फिजिकल क्वांटिटी नहीं है, ये थियोरेटिकल क्वांटिटी है। इसको तुम फिक्स मान सकते हो, इसको तुम ये नहीं कर सकते कि एक्चुअली में दिखेगा तुम्हें, नहीं दिखेगा ये, ये तुम्हें बस एक वैल्यू है, ये इसका कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है। I R M S value क्या हो जाएगा, साइनोसोडल इनपुट देते हैं तो I naught square by two into R R हो जाएगा। अब इन दोनों को इक्वेट कर दोगे, इक्वेट कर दोगे तो आर आर का वैल्यू क्या आ जाएगा, आर आर का वैल्यू आ जाएगा two W naught upon I naught square. Ji sir, I naught square से डिवाइड कर दोगे तो eighty pi square D L by lambda का होल स्क्वायर हो जाएगा। जी सर, यानी इस antenna का रेडिएशन रेजिस्टेंस इतना आ गया। अब कितना आ गया, मान लो एक्स आ गया। अब करंट तुमको दिया रहेगा तो तुम आर एम एस वैल्यू निकाल लोगे और उस रेजिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर दोगे, तुरंत चुटकी में बता दोगे उसका रेडिएटेड पावर कितना, अगर तुम उसका रेडिएशन रेजिस्टेंस जानते हो तो। इसीलिए रेडिएशन रेजिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और कितना आता है रेडिएशन रेजिस्टेंस, ये रेडिएशन रेजिस्टेंस आता है eighty pi square D L by lambda का होल स्क्वायर आता है। आप कहोगे क्या ये सारे डायपोल antenna का ये फॉर्मूला होता है? नहीं, हमने किस डायपोल antenna का इलेक्ट्रिक फील्ड माना था सर? तो हमने सर हर्जियन डायपोल antenna का इलेक्ट्रिक फील्ड माना था। कौन सा? Hertzian dipole antenna, infinitesimally small dipole antenna का इलेक्ट्रिक फील्ड माना था। यानी जो ये रेडिएशन रेजिस्टेंस आया वो किसका है? इन्फिनाइटेसिमली स्मॉल डायपोल antenna का आया है। लेकिन हमारे कुछ इंडियन ऑथर लोग, कुछ हमारे आई ई एस सी वाले दुनिया के लोग, आई ई एस का जो एग्जाम लेते हैं, उनको पता ही नहीं चलता कि भैया ये इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो किसी खास के लिए है। तो ये डायपोल antenna, हर एक डायपोल antenna में क्या फॉर्मूला लगा देते हैं, eighty pi square D L by lambda का होल स्क्वायर, हर antenna में, चाहे वो लार्ज antenna हो, चाहे वो स्मॉल antenna हो, चाहे वो कोई भी antenna हो, हर्जियन डायपोल antenna हो, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है। यानी ई एस सी में आप रेडिएशन रेजिस्टेंस का एक ही फॉर्मूला याद रखोगे, क्या? 80 pi square D L by lambda का होल स्क्वायर। उसके अलावा आपको कुछ दुनिया में याद करने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि उसके अलावा आपसे कुछ पूछेगा नहीं ई एस सी में। लेकिन गेट में, गेट तो बहुत इंटेलिजेंट होता है भाई, तो गेट तो आपसे पूछेगा, तो क्या दे देगा, लेंथ दे देगा। और क्या, अभी बफरिंग होने लगा क्या? चलिए बफरिंग हो गया था क्या कुछ देर में, अब सही आ रहा है। चलिए, तो यानी आपसे रेडिएशन रेजिस्टेंस का फॉर्मूला पूछेगा तो आप क्या करोगे, ईएससी में पूछा तो एक ही फॉर्मूला लगाना है, 80 pi square D L by lambda का होल स्क्वायर। और गेट में पूछेगा तो आपको अलग अलग फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, जो आप मैं आपको सिखा रहा हूँ। तो गेट में आपको क्या करना पड़ेगा, रेडिएशन रेजिस्टेंस का अलग अलग फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हम लोग बाबू।
क्या करते हैं, देखते हैं आगे। चलिए तो यहाँ से हम लोग देखना स्टार्ट करते हैं। तो क्या है यहाँ पे पहला पॉइंट आपने देखा, के साइन स्क्वायर थीटा होता है। हाँ, तो यानी डायरेक्टिव गेन क्या आ गया, यू थीटा फाई क्या आ गया, के साइन स्क्वायर थीटा आ गया। आप लोग को बताना भूल गया हूँ थोड़ा सा। यू थीटा फाई है, अब यू थीटा फाई हो सकता है कि केवल फंक्शन ऑफ थीटा आ जाए या फंक्शन ऑफ फाई आ जाए, जी सर। और हो सकता है कि यू थीटा फाई कांस्टेंट हो जाए, या हो सकता है कि यू थीटा फाई आपका क्या हो जाए, फंक्शन ऑफ क्या हो जाए, थीटा और फाई दोनों का हो जाए। तीन केसेस हो सकते हैं। यू थीटा फाई कांस्टेंट हो जाएगा, ऐसा कैसे हो सकता है sir? Isotropic antenna, isotropic antenna W naught power radiate करता है, जी सर। इसका यू थीटा फाई क्या होता है, यू नॉट थीटा फाई होता है सर। और यू नॉट थीटा फाई क्या होता है, W naught upon four pi होता है, जी सर। तो W naught upon four pi होता है, तो यानी कांस्टेंट होगा तो क्या होगा, यू थीटा फाई। तो अगर रेडिएशन पैटर्न कांस्टेंट हुआ यानी चारों डायरेक्शन में सेम होगा, क्योंकि वो डायरेक्शन पे डिपेंड ही नहीं करेगा। तो जब डायरेक्शन पे डिपेंड नहीं करेगा तो क्या बोलोगे उसे, ऑल डायरेक्शनल। रेडिएशन पैटर्न पे डिपेंड करेगा। डाटा सही आ रहा है ना सब कुछ, ठीक है। चलिए कल यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो आज यहीं तक पढ़ते हैं, कल हम लोग देखेंगे फिर बाबू। ये थोड़ा सा अभी डिस्टर्ब कर रहा है, सब सही है, ठीक। मुझे यहाँ पे दिक्कत दिख रही है इसीलिए बोल रहा हूँ, फिर रिकॉर्डेड लेक्चर बेकार हो जाएगा। बफर हो रहा है ना, ठीक है। कल हम लोग यहीं से स्टार्ट करते हैं, तो हम लोग देखेंगे ये बातें। तो कल हम लोग ओमनी डायरेक्शनल से स्टार्ट करेंगे। ये रेडिएशन रेजिस्टेंस बता दिया, और ये हमारा डायरेक्टिव गेन बता दिया, और ये डायरेक्टिविटी बता दिया, ठीक है। आज बफर होने लगा है पता नहीं क्यों। तो ये सारा डाटा हमने बता दिया बाबू। एक बार मैं अपने मोबाइल में देख लेता हूँ।
ठीक है, चलिए देखते हैं हम लोग। तो क्या देखेंगे यहाँ पे, ये हमारा देखो यहाँ पे जब चीजें कांस्टेंट होगी तो वो क्या होगा, चारों डायरेक्शन में ट्रांसमिट करेगा। किस डायरेक्शन में बाबू? चारों डायरेक्शन में ट्रांसमिट करेगा। जब चारों डायरेक्शन में ट्रांसमिट करेगा तो उसमें क्या बोलेंगे, हमारा जो यू थीटा फाई होगा, रेडिएशन पैटर्न होगा, वो कांस्टेंट होगा। ठीक है, तो जब चारों डायरेक्शन में ट्रांसमिट करेगा तो यानी हमारा क्या होगा, ऑल डायरेक्शनल antenna होगा। तो यू थीटा फाई अगर कांस्टेंट हुआ तो उसे हम लोग ऑल डायरेक्शनल antenna बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑल डायरेक्शनल antenna. चारों तरफ सेम होगा तो। दूसरा हमारा होता है क्या, थीटा और फाई का फंक्शन हो जाए। किसका फंक्शन हो जाए? थीटा और फाई का। इन दैट केस क्या हो जाएगा, अगर थीटा और फाई का फंक्शन हो जाएगा तो हम ये बोल सकते हैं कि हमारा क्या होगा, एक थीटा पे डायरेक्शन में, यानी टॉप टू बॉटम वेरी करेगा, फाई डायरेक्शन में वेरी नहीं करेगा। तो यानी फाई डायरेक्शन में क्या रहेगा बाबू, सेम रहेगा। फाई डायरेक्शन में सेम रहेगा रेडिएशन पैटर्न। किस डायरेक्शन में वेरी करेगा? टॉप टू बॉटम वेरी करेगा, लेकिन फाई डायरेक्शन में क्या रहा, सेम रहा, यानी चारों तरफ सेम रहा, इधर चारों तरफ सेम रहा, लेकिन इस तरफ सेम नहीं रहा। इस तरफ सेम नहीं रहा तो उसे क्या बोलेंगे हम लोग, ओमनी डायरेक्शनल बोलते हैं। ऑल डायरेक्शनल क्या होता है, चारों तरफ सेम रहेगा, ऐसे चारों तरफ, उसे हम लोग ओमनी डायरेक्शनल बोलते हैं। और केवल इस डायरेक्शन में सेम रहा तो ओमनी डायरेक्शनल बोलेंगे, इस डायरेक्शन में सेम रहा तो ओमनी डायरेक्शनल बोलेंगे, और अगर चारों तरफ सेम रहा तो ऑल डायरेक्शनल बोलेंगे। तो थीटा और फाई का फंक्शन होगा तो थीटा का फंक्शन होगा तो फाई डायरेक्शन में सेम रहेगा, फाई का फंक्शन होगा तो थीटा डायरेक्शन में सेम रहेगा। तो यानी इन दोनों डायरेक्शन में सेम रहेगा तो उसे क्या बोलेंगे हम लोग, उसे हम लोग बोलेंगे कि हमारा ओमनी डायरेक्शनल antenna है। तो केवल थीटा और केवल फाई का फंक्शन उसे ओमनी डायरेक्शनल बोला जाता है।
मतलब फाई के डायरेक्शन में कोई भी चेंजेस करोगे आपका ये वैल्यू चेंज नहीं होगा। फिर हमारा जो क्या होता है, एफ थीटा फाई होता है। एफ थीटा फाई क्या होता है, अगर सब पे डिपेंड करने लगेगा, थीटा और फाई दोनों पे डिपेंड करने लगेगा, उसे हम लोग डायरेक्शनल antenna बोलते हैं। एक खास डायरेक्शन में देने लगे उसे डायरेक्शनल antenna. तो यहाँ पे समझ जाओ, ये आपको याद रखना पड़ेगा। तो हमारा ओमनी डायरेक्शनल है कि ऑल डायरेक्शनल है कि डायरेक्शनल antenna है, वो पता करना है। तो ये देखिए हमारा केवल थीटा पर डिपेंड कर रहा है, इसीलिए ओमनी डायरेक्शनल होगा, या केवल फाई पे डिपेंड करता तो ओमनी डायरेक्शनल होता। फिर डीएल बाई लेमडा यानी इसका रेडिएशन रेजिस्टेंस होता है, ये इसका डायरेक्टिव गेन होता है। पूछेगा find the directive gain at theta is equal to 45 degree, in that case ये 45 डिग्री पे देख लोगे। और डायरेक्टिविटी थ्री बाई टू होता है, डायरेक्टिविटी कितना होता है, थ्री बाई टू। तो इतना हम लोगों ने देखा। तो कल हम लोग टेबल बना के आएंगे, कल मैं आपके लिए टेबल बना के लाऊंगा और उसमें आपको क्या करूंगा, रेडिएशन रेजिस्टेंस, डायरेक्टिविटी, ये सारी चीज़ें दिखाऊंगा। तो कल हम लोग क्या देखेंगे, रेडिएशन रेजिस्टेंस और फिर रेडिएशन पैटर्न देखेंगे। तो कल का टॉपिक यहाँ पे ख़त्म करेंगे, ठीक है। आज मैं भी थक गया हूँ, अब कल हम लोग रेडिएशन रेजिस्टेंस और रेडिएशन पैटर्न दो टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। थैंक यू, कल मिलते हैं हम लोग फिर। चलिए, ओके बाबू।